बोर्ड दिख रहा होगा लेकिन मैं नहीं दिख रहा, मेरी बाउंड्री दिख रही है क्योंकि एक्चुअली मैं बोर्ड के लाइट को छुपा रहा हूँ। यूट्यूब ने भेजा था बहुत पहले जब मेरे शायद 500 के सब्सक्राइबर होते हैं। लाइट रेयरर से डेंसर जा रही है तो आप देख सकते हैं
बात तो ये उससे चार गुना छोटा है।
वो चीज़ें जो है वो डिचक डिचक हो रही है ऐसे। स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहाँ पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आप लोगों को एक वादा किया गया था, प्रॉमिस किया गया था कि यहाँ पे हम लोग वन शॉट की सीरीज़ लेके आएंगे और नाइन्थ के वन शॉट्स डलना शुरू हो गए हैं, टेंथ में बाकी सब्जेक्ट्स के भी वन शॉट डलना शुरू हो गए हैं और ये हमारा टेंथ का पहला वन शॉट है इस सेशन का। और इस बार हम लोग वन शॉट नॉर्मल तरीके से नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सेटअप पड़ा हुआ है, एक बहुत अलग तरीके से वन शॉट्स को रिकॉर्ड करने वाले हैं। जैसे कि पता नहीं आप लोग मुझे जानते हैं कि नहीं, मेरा नाम है आशु घई और आ, मैं साइंस को बहुत डिफरेंट तरीके से अपने पेड बैचेज या ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ, जहाँ पे हम लोग हर चीज़ के, मतलब जिस भी चीज़ के हो सकते हैं उनके हम लोग साथ में डेमोन्स्ट्रेशन, जिनको आप लोग नॉर्मल भाषा में एक्सपेरिमेंट्स कहते हैं, वो करके भी दिखाते हैं ताकि चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से दिमाग में बैठ जाएं। एक छोट, क्योंकि ये पहला वन शॉट है हमारे इस सीरीज़ का जहाँ पे मैं एक्सपेरिमेंट्स के साथ वन शॉट रिकॉर्ड करने वाला हूँ और शायद यूट्यूब पे अभी तक ये किसी ने भी नहीं किया है। वन शॉट <laughs> एक एक सर हुआ करते हैं, अभी भी ज़िंदा है ऑब्वियसली बात है, बट उन्होंने पढ़ाना छोड़ दिया है, सर वॉल्टर लुइन जी, एमआईटी के प्रोफेसर रह चुके हैं वो वो ये काम किया करते थे। तो मैंने उनसे इंस्पायर, मैं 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 हमेशा से ये बोलता आया हूँ कि जब किसी भी चीज़ को पढ़ो और अगर उसको साथ साथ देखो भी, विजुलाइज भी करो, चाहे एक्सपेरिमेंट के थ्रू चाहे किसी और के थ्रू, तो वो ज़्यादा समय तक याद रहती हैं। तो यहाँ पे आप एक सेटअप देख सकते हैं, यहाँ पे दो कैमरा जो है वो लगे हुए हैं, एक इधर लगा हुआ है और एक आपके सामने ही है। और ये सेटअप लगभग हर एक वन शॉट में होगा। जैसे कि लाइट चैप्टर है, उसके बाद ह्यूमन आई में भी हम कुछ एक्सपेरिमेंट्स देखेंगे, इलेक्ट्रिसिटी में भी बहुत सारे हैं और magnetic effect of electric current में भी। ऐसे ही केमिस्ट्री के भी वन शॉट्स आएंगे, थोड़ा सा आ, उसमें भी हम लोग एक्सपेरिमेंट साथ साथ देखेंगे, यानी कि बहुत यूनिक तरीके से हम लोग इन वन शॉट्स को रिकॉर्ड करने वाले हैं। मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये लाइट चैप्टर है तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, हर एक टॉपिक को पढ़ा के, मतलब कि जैसे कि फॉर एन एग्जांपल हम लोग रिफ्लेक्शन सीख रहे हैं तो रिफ्लेक्शन क्या है उसको देखेंगे भी, ठीक है ना, साथ साथ, ठीक है, लेज़र लाइट की मदद से। और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, एक एक करके सब इस्तेमाल इस वन शॉट के अंदर होने वाली हैं, ठीक है जी। शुरू करते हैं। हो सकता है डेमोन्स्ट्रेशन की वजह से ये लेक्चर थोड़ा सा आधा घंटा ज़्यादा चल जाए बाकी वन शॉट्स के मुकाबले, लेकिन मैं यकीन मानिए ये वन शॉट पूरा देखने के बाद आपको लाइट चैप्टर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और ये वन शॉट्स इस तरीके से डिज़ाइन किए जाएंगे कि आप इन्हें आज देखें, आप इन्हें 20 साल बाद भी देखें, 20 साल तो खैर बहुत ज़्यादा हो गया, 10 साल बाद भी देखें, तो ये आपको फ्रॉम स्टार्ट टू एंड पूरा लाइट चैप्टर, जिसमें दो हिस्से हैं, रिफ्लेक्शन और Refraction, पूरा क्लियर कर देंगे। ठीक है जी। और इसके बाद हम लोग यहाँ पे सेशंस लेके आएंगे जहाँ पे हम लोग इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स भी आपको करवाएंगे। ठीक है जी। तो चलो शुरू करते हैं। ओहो, चलिए, तो सबसे पहली बात तो करते हैं कि लाइट जो है हमारे पास उसके बहुत सारे फिनोमिना होते हैं। लाइट क्या, ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। लाइट एक ऐसी फॉर्म ऑफ एनर्जी है जिसकी वजह से हम देख सकते हैं। आप मुझे अपनी मोबाइल स्क्रीन पे, लैपटॉप पे या अगर टीवी की स्क्रीन पे देख रहे हैं तो लाइट की वजह से है। इस कमरे में अभी एक दो तीन लाइटें जल रही हैं। अगर मैं सारी लाइटें बंद कर दूं तो आपको मैं नज़र नहीं आऊँगा, या इस थोड़ी बहुत जो भी और एक्सटर्नल लाइट के सोर्सेज होंगे तो, तो लाइट एक ऐसी एनर्जी है जो हमें चीज़ें देखने में हेल्प करती है। अब लाइट के पांच फिनोमिना होते हैं अगर हम समझें तो, मेजर पांच फिनोमिना, <clears throat> जिसमें से दो फिनोमिना हम लोगों को इस चैप्टर के अंदर पढ़ने हैं, reflection and Refraction. फिर ट्वेल्थ में दोबारा से एक चैप्टर आएगा, चैप्टर का नाम होगा ray optics and wave optics. वहां पे आपको अगेन रिफ्लेक्शन और Refraction तो पढ़ने हैं, लेकिन तीन फिनोमिना और होंगे, polarisation, diffraction and interference. Although छोटे छोटे और भी फिनोमिना होते हैं लाइट के, like total internal reflections and all, but majorly ये पांच फिनोमिना है जो लाइट परफॉर्म करती है, जिसमें से दो फिनोमिना हम लोगों को पढ़ने हैं और जिसमें से हम शुरुआत कर रहे हैं आज, ऑब्वियस सी बात है, रिफ्लेक्शन की। आप ऐसा कह सकते हो कि इस पूरे चैप्टर का रिफ्लेक्शन कहीं ना कहीं सिक्सटी परसेंट हिस्सा है। मैं नंबर ऑफ लेक्चर वाइज बात कर रहा हूँ, नंबर ऑफ आवर्स की बात कर रहा हूँ, number of duration in minutes की बात कर रहा हूँ, और जो Refraction वाला हिस्सा है वो फोर्टी मिनट्स का है। वैसे तो दोनों बराबर हैं, बट क्योंकि हम लोग रिफ्लेक्शन पढ़ने के बाद Refraction काफ़ी ज़्यादा जल्दी ख़त्म कर लेंगे, रीज़न क्योंकि बहुत सारी चीज़ें Refraction में रिफ्लेक्शन से मिलती जुलती होंगी, तो काफ़ी चीज़ें जो है वो उसके बाद कवर हो जाएंगी, साथ साथ मज़ा आएगा। ठीक है, चलो आप शुरुआत करते हैं। सबसे पहले what do you mean by reflection. Reflection क्या होता है? जैसे कि आपसे अगर मैं एक सवाल पूछूं, अगर आप एक बॉल को दीवार पे मारोगे तो क्या होगा? तो आंसर है बॉल टकरा के वापस आपके पास आ जाएगी। साउंड भी ऐसा ही करती है और लाइट भी ऐसा ही करती है। साउंड के बारे में आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है, साउंड जाती है तो टकरा के वापस आ जाती है। I hope आपको दिख रहा हो, इस कमरे में वैसे तक अभी तक तो हम इसको जूम रखते थे, बट अगर आपको इस बोर्ड के साइड में दिख रहा हो तो ये स्टायरोफॉर्म यानी कि एक्वेस्टिक भी कहते हैं इसको, ये साउंड को एब्जॉर्ब करने के लिए है ताकि इस कमरे में आवाज़ गूंजे ना, है ना। बात को समझ में आ रही है बिल्कुल, क्योंकि अगर यहाँ पे नहीं लगी होगी तो दीवार पे मेरे साउंड जाकर टकराएगी और मल्टीपल टाइम्स इस माइक के अंदर आएगी, आपको सुनने में मज़ा नहीं आएगा। इसलिए यहाँ पे ये पूरे कमरे में लगा हुआ है, ये पूरे कमरे में लगा हुआ है। अच्छा ठीक है, ओके। बट लाइट भी कुछ ऐसे ही रिफ्लेक्शन करती है। लाइट का किसी शाइनी सरफेस पे जाके टकराना, लाइट एक शाइनी सरफेस पे जाके टकराती है, पॉलिश सरफेस पे जाके टकराती है, लाइक ये मिरर, अभी हम इसके ऊपर देखते हैं, बट लाइक ये मिरर आप देख सकते हैं, आपके ऊपर लाइट भी आ रही होगी, एक मिरर है और ये एक शाइनी सरफेस है, है ना। लेकिन वहीं पे अगर मेरे मोबाइल फ़ोन की बात करें तो इसका जो बैक है वो शाइनी नहीं है, ये ब्लैक कलर का है, या मेरी टी शर्ट जो है वो ब्लैक कलर की है, वो उतनी शाइनी नहीं है। तो क्या मेरी टी शर्ट रिफ्लेक्शन नहीं करती? इसके ऊपर बात हम करेंगे। बट रिफ्लेक्शन का मतलब अगर हम लोग समझें तो let us suppose ये मेरे पास एक पॉलिश्ड सरफेस है, ये मेरे पास एक पॉलिश्ड सरफेस है। पॉलिश्ड सरफेस का कई बच्चे मतलब समझते हैं कि ये सिर्फ एक मिरर हो सकता है, ऐसा नहीं है। पॉलिश सरफेस का मतलब एक मिरर के अलावा भी बहुत कुछ हो सकता है, लाइक एक टाइल हो सकती है, एक बहुत अच्छा लेट्स से कोई शाइनी पेपर हो सकता है जो कि हम लोग गिफ्ट्स पे चढ़ाते हैं ना, वो सब भी मिरर का काम कर सकते हैं। ठीक है, अब ये एक पॉलिश्ड सरफेस है। अब इस पॉलिश सरफेस पे क्या हुआ, यहाँ से एक लाइट आई, यहाँ से एक लाइट आई, ये लाइट आई। अब ये जो लाइट आई, जैसे ये इस पॉलिश सरफेस पे गिरी, बिल्कुल वैसे ही ये बाउंस बैक हो गई। तो यहीं से वापस ये लाइट चली गई। तो लाइट का टकरा के बाउंस बैक हो जाना, अगर मैं ऐसे गिरता तो ऐसे आ जाती है, अभी हम पढ़ेंगे भी, ऐसे गिरता ऐसे, लाइक अ बॉल। अगर मैं एक बॉल को दीवार पे सीधा मारूंगा तो वो सीधा आएगी, ऊपर से मारूंगा तो जैसे ऊपर से मारूंगा तो नीचे जाएगी, नीचे से मारूंगा तो ऊपर चली जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही हमारी लाइट भी करती है। आओ अब हम मिरर की मदद से और एक लेज़र, क्योंकि देखो बेटा लाइट के एक्सपेरिमेंट्स हैं, लेज़र की मदद से करना होगा, सॉरी लाइट के एक्सपेरिमेंट्स हैं, लेज़र की मदद से करना होगा। उसके लिए हमें कमरे में बार बार अंधेरा क्रिएट करना होगा। यहाँ पे एक स्विच है, जैसे मैं ये स्विच बंद करूँगा और लाइट इस कमरे की बंद हो जाएगी। लाइट जैसी बंद होगी हम लेज़र लाइट का पाथ देखना जो है वो शुरू कर देंगे। ठीक है जी, तो जल्दी से आओ एक बार समझते हैं कि जो रिफ्लेक्शन है वो इस मिरर की वजह से कैसे दिखता है। तो सबसे पहली बात तो आई होप आपको ये जो लेज़र का पाथ है वो दिख रहा हो। ये लेज़र का पाथ अंधेरे में ही दिखता है, इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे लाइटें जो हैं वो बंद कर दी हैं ताकि हम इस पाथ को देख सकें। अब सबसे पहली चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे कि रिफ्लेक्शन होता कैसे है। आपको नहीं दिख रहा लेकिन मेरे हाथ में वही प्लेन मिरर है जो कि अभी यहाँ पे पड़ा हुआ था। तो अभी अगर इस प्लेन मिरर पे मैं लाइट रे को मारता हूँ, पहली बात तो लेज़र का पाथ आई होप आप सभी को दिख रहा हो।
और ये इसलिए दिखेगा क्योंकि मैंने लाइट बंद कर दिया। अगर मैं लाइट जला दूंगा तो बाकी सारी लाइट इतनी डोमिनेंट हो जाएंगी कि ये नहीं दिखेगा। अब हम सबसे पहले देख रहे हैं कि जो रिफ्लेक्शन होता है वो होता कैसे है, है ना। तो ये हमारे पास लेज़र लाइट है और ये मेरे पास मिरर है। अब जैसे ही मैंने इस लेज़र लाइट को इस मिरर पे मारा तो आप देख सकते हैं कि लाइट ने रिफ्लेक्शन कर दिया, लाइट जो है वो बाउंस बैक हो गई, लाइट ने जो है वो रिफ्लेक्शन कर दिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट हो गई है इस मिरर से, है ना। काफ़ी अच्छे तरीके से आई होप आपको रिफ्लेक्शन जो है यहाँ पे दिख रहा होगा। तो this is basically reflection of light. मैंने इसके ऊपर लाइट मारी और लाइट टकरा के चले गई। अब हर लाइट इतनी डोमिनेंट नहीं होती है, इसलिए आपको दिखती नहीं है, बट एक्चुअली यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आप देख सकते हैं रिफ्लेक्शन हो रहा है। इंसिडेंट रे आ गई और ये रिफ्लेक्टेड रे चली गई, ठीक है जी। हाँ जी, तो आई होप आप समझ गए कि जो रिफ्लेक्शन है वो कैसा होता है, लाइट टकरा के चली जाती है। अब क्या ऐसा कहना ठीक होगा कि जो रिफ्लेक्शन है वो अलग-अलग ऑब्जेक्ट से बिल्कुल अलग-अलग तरीके से होती है? इसका मतलब क्या हुआ, आओ ज़रा समझें। रिफ्लेक्शन जो है वो कई सरफेस अच्छा करते हैं, यानी अगर मैं ऐसे लिखूं कि polished surfaces are good reflectors, ये बहुत अच्छा रिफ्लेक्शन करते हैं, लेकिन वहीं पे dull surfaces are not good reflectors, या हम कह सकते हैं कि ये बैड रिफ्लेक्टर्स भी होते हैं। अब इसको समझने के लिए हम लेज़र लाइट को एक बार एक पॉलिश सरफेस पे मारेंगे और एक बार एक, जैसे कि एक बार मैं मिरर पे तो हम देख ही चुके हैं, फिर भी एक बार मिरर पे मारते हैं आओ, और एक बार हम इसको मेरे मोबाइल के ब्लैक ब्लैक कवर पे मारेंगे ताकि हम ये देख सकें कि एक्चुअली में हो क्या रहा है। अगर मैं अपने मोबाइल को ब्लैक पे लेज़र मारता हूँ तो क्या ब्लैक उतना अच्छा रिफ्लेक्शन करता है, क्या मेरी टी शर्ट एक अच्छा रिफ्लेक्शन करेगी, है ना, या एज़ कंपेयर टू मेरी टी शर्ट क्या ये छोटा सा मिरर एक अच्छा रिफ्लेक्शन करेगा। तो इसको हम एक बार ही देखते हैं कि अलग-अलग सब्सटेंसेस कैसे रिफ्लेक्शन करते हैं। आओ ज़रा इसको देखें, ठीक है। कुछ सब्सटेंस अच्छे रिफ्लेक्शन करते हैं और कुछ बुरे। मिरर के साथ तो आप देख ही सकते हो कि काफ़ी अच्छा रिफ्लेक्शन जो है वो हो रहा है, लेकिन अगर मैं इस मिरर को उल्टा कर दूं, अब मैंने इस मिरर को उल्टा कर दिया है, अगर मैं अब इसके ऊपर लाइट मारूंगा तो आप देख सकते हो कि अब यहाँ पे रिफ्लेक्शन ना के बराबर हो रहा है। ऑल्दो ऊपर की जो छत है उस पर थोड़ी बहुत लाइट है, बट ना के बराबर रिफ्लेक्शन है। लेकिन वहीं पे अगर आपको मैं एक और चीज़ दिखाऊं, ये मेरे पास मेरे हाथ में स्टाइलस है, अगर मैं स्टाइलस के ऊपर लाइट मारूं तो शायद आपको इसमें से कुछ अमाउंट ऑफ रिफ्लेक्शन दिख रहा हो, कुछ कुछ अमाउंट ऑफ रिफ्लेक्शन दिख रहा हो, तो यानी मेरा स्टाइलस कुछ कुछ रिफ्लेक्शन कर रहा है। वहीं पे यहाँ मेरे पास ये यूट्यूब वाला बटन पड़ा हुआ है, अगर मैं इस यूट्यूब वाले बटन पे रेड वाले हिस्से पे मारूं तो ना के बराबर रिफ्लेक्शन है, लेकिन इसके पीछे वाला हिस्सा वाइट है, वाइट वाले हिस्से पे मारूं तो आई होप आपको रिफ्लेक्शन जो हो वो दिख रहा हो। ऑल्दो ये मिरर के मुकाबले काफ़ी कम है बट रिफ्लेक्शन है।
इसका मतलब ये है कि कुछ सब्सटेंस अच्छा रिफ्लेक्शन करते हैं और कुछ सब्सटेंस बुरा। सबसे अच्छा मिरर क्यों कर रहा है? क्योंकि मिरर एक पॉलिश्ड सरफेस होता है और इसका रिफ्लेक्शन काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है ना। ठीक है, तो आई होप आपने ये देखा कि कैसे अलग-अलग सब्सटेंसेस बहुत अच्छा रिफ्लेक्शन कर रहे हैं और कुछ ऐसे हैं जो अच्छा रिफ्लेक्शन नहीं कर रहे हैं। लेकिन रिफ्लेक्शन हर कोई कर रहा है। अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को देख पा रहे हो तो या तो वो अपने खुद की लाइट निकाल रहा है, आओ उसको पढ़ते हैं, या फिर वो रिफ्लेक्शन कर रहा होगा। क्यों? आओ ज़रा समझें। हमारे पास दो प्रकार के ऑब्जेक्ट्स होते हैं। हमारे पास लाइट चैप्टर में ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है? तो लाइट चैप्टर में ऑब्जेक्ट का मतलब होता है ऐसी कोई भी चीज़, ऐसी कोई भी चीज़ जो लाइट रे निकाल रही हो उसको हम ऑब्जेक्ट कहेंगे। अब आपको अपने कमरे के अंदर, जिस कमरे में भी आप बैठे हो, देखो आपको जो जो दिख रहा है हमारे इस चैप्टर के हिसाब से वो ऑब्जेक्ट है। बट हो सकता है उसके पास अपनी खुद की लाइट हो या हो सकता है उसके पास अपनी खुद की लाइट ना हो। तो anything which emit light rays is said to be object in optics. Optics का मतलब होता है स्टडी ऑफ लाइट। जब भी हम पढ़ाई कर रहे होते हैं लाइट की, उस केस में हमारे लिए ऑब्जेक्ट कौन होता है? जो भी लाइट रे निकाल रहा होता है। अब ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कौन सा होता है? ऑब्जेक्ट, ये आपने नर्सरी क्लास में पढ़ा हुआ है, object which have their own light, ऐसे ऑब्जेक्ट जिनके पास उनकी खुद की लाइट होती है। आप डायग्राम में देख सकते हैं, जैसे कि एक बल्ब है ना भाई, एक बल्ब जब जल रहा होता है तो उसके पास खुद की लाइट होती है। जैसे कि एक सन या स्टार, स्टार्स के पास, सन भी एक स्टार है, स्टार्स के पास अपनी खुद की लाइट होती है। जैसे कि फायर या फिर बर्निंग कैंडल। अब बर्निंग कैंडल में जो फ्लेम वाला हिस्सा है उसके पास तो खुद की लाइट है, लेकिन नीचे वाली कैंडल के पास खुद की लाइट नहीं है, ध्यान रखना। वहीं पे नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कौन से होते हैं भाई? तो objects which do not have, which do not have their own light, जिनके पास अपनी खुद की लाइट नहीं होगी। ऑब्वियसली बात है, अगर उनके पास खुद की लाइट नहीं होगी तो वो दिखते कैसे हैं? बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो आंसर है reflection of light से। कैसे आप जरा समझाऊंगा, बट जहाँ पे आप ये देख सकते हैं कुछ डायग्राम्स में भी बना हुआ है, जैसे कि बुक, बुक एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, इसके पास खुद की लाइट नहीं होती है। जैसे कि अपना मून, मून जो है, अपना मून तो ऐसे बोल रहा हूँ जैसे मेरा है, अपना मून मतलब मून जो है वो भी एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। और वहीं पे आप देख सकते हैं पैसा, मनी, करेंसी, कॉइन, नोट, ये सब भी बेटा क्या है, इनके पास खुद की चमक नहीं है। ठीक है बच्चों, तो क्योंकि ये नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स होते हैं, तो ऐसे ऑब्जेक्ट जिनके पास खुद की लाइट है वो हमें कैसे दिखते हैं? अब आपको ये बोर्ड कैसे दिख रहा है? क्योंकि इसकी खुद की लाइट है और ये निकल रहा है। लेकिन मैं आपको मैं कैसे दिख रहा हूँ? अच्छा क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर मैं इस कमरे की सारी लाइटें बंद कर दूँ तो क्या आपको मैं दिखूंगा? आंसर है नहीं, मैं नहीं दिखूंगा। बोलो। लेकिन क्या आपको ये बोर्ड दिखता रहेगा? आंसर है हाँ, क्योंकि ये बोर्ड के पास खुद की लाइट है।
थोड़ी बहुत इस बोर्ड की लाइट मुझ पे गिरेगी तो आपको मेरी बाउंड्री नजर आएगी, लेकिन चेहरा नजर नहीं आएगा। करके दिखाऊं, आओ जरा चेक करवाता हूं। देखो मैंने इस कमरे की यहाँ पे एक लाइट बंद कर, अभी मैंने एक ही लाइट बंद, अब मैंने इस कमरे की एक लाइट बंद कर दी है ना। अब मैं अगर यहाँ पे बाकी दोनों लाइट भी बंद कर दूं, ये मैंने दूसरी लाइट बंद कर दी और ये मैंने तीसरी लाइट बंद कर दी। अब आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है? तो आंसर है, देखो बड़ी कमाल की चीज़, अरे वाह। अब आपको ये तो दिख रहा होगा कि बोर्ड, बोर्ड दिख रहा होगा, लेकिन मैं नहीं दिख रहा, मेरी बाउंड्री दिख रही है, क्योंकि एक्चुअली मैं बोर्ड की लाइट को छुपा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि बोर्ड एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, बोर्ड एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, ध्यान रखिएगा। और बोर्ड से लाइट निकलती रहेगी तो वो दिखता ही रहेगा, क्योंकि वो तो एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। लेकिन मैं एक कौन सा ऑब्जेक्ट हूँ? मैं एक मैं लाइट जला रहा हूँ जब तक, ठीक है ना, मैं एक कौन सा ऑब्जेक्ट हूँ? अब देखो मैंने एक लाइट जलाई तो मैं आपको एक तरफ से दिखने लगा, क्योंकि मैंने यहाँ की लाइट जला दी है, समझ गए, मैंने यहाँ की लाइट जला दी है। वहीं पे अगर मैं आपको बाकी लाइटें भी जला दूँ, देखो अब अगर मैं बाकी लाइटें भी जला दूं तो अब मैं आपको बिल्कुल पहले की तरह दिखने लग जाऊंगा, क्योंकि अब ऊपर की लाइट भी जल गई है, साइड की लाइट भी जल गई, तो हर तरफ से लाइट जो है वो आ रही है। ऑल्दो वैसे एक लाइट आगे और भी है, बट वो हमने बंद कर रखे क्योंकि यहाँ सेटअप है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है अभी। द पॉइंट इज़ कि मैं एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हूँ, तो मैं आपको नज़र कैसे आ रहा हूँ? तो मैं दूसरे ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स की लाइट को रिफ्लेक्ट करके आप तक पहुंचा रहा हूं। तो यहाँ पे हम एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख सकते हैं एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट के बारे में कि we can see non luminous objects, we can see non luminous objects by reflection of light, by reflection of light. अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि मैं आपको नज़र कैसे आ रहा हूँ, क्योंकि ऊपर से लाइट मेरे चेहरे पे गिर के टकरा के आप तक यानी कैमरे तक आ रही है, साइड से लाइट ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से निकल के टकरा के आप तक आ रही है। तो हमें नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कैसे दिखते हैं? वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट या दूसरे ऑब्जेक्ट से निकली हुई लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं तब वो दिखते हैं, अदरवाइज वो नहीं दिखते। तो ये बात आपको समझनी होगी। लेकिन हाँ, ऑब्वियस सी बात है, जितने भी हमारे पास ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स हैं उनसे तो खुद की लाइट निकलती है, हम उन्हें देख लेते हैं। अब जैसे कि ये है, ये मेरे पास एक यूट्यूब ने भेजा था बहुत पहले, जब मेरे शायद 500 के सब्सक्राइबर हुए थे। अभी फ़िलहाल ये एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है अभी फ़िलहाल, लेकिन आपको ये फिर भी दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि इसमें से लाइट निकल के आप तक आ रही है। यहाँ से लाइट आई, टकराई और आप पे आ गई। लेकिन अब मैं अगर इसको जलाऊं, ये देखो है ना, अब आपको मैं जलाऊं, अब ये एक कौन सा ऑब्जेक्ट हो गया? ये हो गया ल्यूमिनस। अब इसके पास से खुद की लाइट हो गई। अब अगर मैं ऊपर की लाइट बंद भी कर दूंगा, मैं बार बार नहीं करूंगा, बट अगर बंद भी कर दूंगा तो भी आपको नजर आ जाएगा। अभी नहीं आएगा, अभी मैंने इसको बंद कर दिया, ये आपको नजर नहीं आएगा अगर मैं इस कमरे की सारी लाइटें बंद कर दूंगा, लेकिन ऐसे कर दूंगा तो आ जाएगा। बात समझ में आई? तो इस प्रकार से हम ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स को समझते हैं। मैं इन बेसिक टर्म्स पे ज़्यादा देर इसलिए लगा रहा हूँ बच्चों ताकि आप हर चीज़ को डेप्थ में, आपको बोल रहा हूँ ना, ये कहने को वन शॉट है लेकिन ऐसा वन शॉट आपको कहीं नहीं मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं laws of reflection की। Laws of reflection क्या होता है, ठीक है जी। Laws of reflection के बारे में बात करते हैं और इसको भी हम यहाँ पे देखेंगे कि ये एक्चुअली में सही भी है या नहीं है। तो सबसे पहली बात तो laws of reflection क्या है। ये हमारे पास एक पॉलिश्ड सरफेस है, हर बार की तरह ये हमारे पास एक पॉलिश सरफेस है। अभी के लिए आप इसे अगर इमेजिन करना चाहते हो तो आप इसे एक मिरर मान सकते हो, जैसे कि अभी हमने मिरर से रिफ्लेक्शन किया था, आप इसे अभी एक ये वाला मिरर ही मान सकते हो कि यहाँ पे मिरर पड़ा हुआ है, ठीक है जी। ये एक पॉलिश्ड सरफेस है। अब इस पॉलिश्ड सरफेस के ऊपर अगर लाइट गिरी, पहली बात तो जो लाइट रे गिरती है, जो लाइट रे गिरती है उसको कहा जाता है इंसिडेंट रे, है ना। ये हमने नाइन्थ में भी सीखा हुआ है। जो लाइट रे गिरती है उसको हम लोग कह देते हैं इंसिडेंट रे। अच्छा, अब ये जहां पे गिरती है इस पॉइंट को बोल देते हैं हम लोग पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। जहां पे लाइट रे गिरती है इसे कह दिया जाता है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। और लाइट रे टकरा के रिफ्लेक्शन करेगी, ये तो हम जानते ही हैं। लाइट रे टकरा के रिफ्लेक्शन करेगी, ये तो हम जानते ही हैं। तो जो लाइट टकरा के चली जाती है इसका नाम दिया जाता है रिफ्लेक्टेड रे, है ना, पता ही होगा। इसका नाम दिया जाता है रिफ्लेक्टेड रे। और जिस पॉइंट पे टकराते हैं, अगर मैं उस पॉइंट पे एक 90 डिग्री की line with respect to the surface बना दूं तो उसको नॉर्मल रे कहते हैं। ये पता ही होगा। इस लाइन को हम लोग कौन सी रे कहेंगे? नॉर्मल रे, या सिर्फ नॉर्मल भी कह सकते हैं। अच्छा, अब I hope ये पता होगा कि जो इंसिडेंट रे है और नॉर्मल रे है उसके बीच के एंगल को हम एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं, है ना भाई। तो एंगल आई को कहा जाता है एंगल ऑफ इंसिडेंस, और वहीं पे इस वाले एंगल को हम एंगल आर कहते हैं। एंगल आर होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ये तो पता ही होगा भाई सबको, मुझे लगता है, ठीक है जी। अब laws of reflection में, यानी जब भी रिफ्लेक्शन होगा तो दो कानून फॉलो होंगे। अ, ऐसा नहीं है कि इसमें पहला या दूसरा कानून है, कानून है बस। और इसमें हम अभी के लिए फर्स्ट कानून कह रहे हैं कि the angle of incidence is always equals to angle of reflection. यानी बड़ी कमाल की बात है कि एंगल आई और एंगल आर हमेशा बराबर रहते हैं। इसको अभी हम देखने भी वाले हैं बच्चों, ध्यान रखिएगा। लेकिन एंगल आई हमेशा बराबर रहता है एंगल आर के।
एंगल आई हमेशा बराबर रहता है एंगल आर के, समझ गए? यानी angle of incidence is always equal to angle of reflection. यानी अगर मैं एंगल आई को बढ़ाऊंगा, मान लो मैंने एंगल आई रखा 10 डिग्री, तो एंगल आर भी होगा 10, इसको करूंगा 20 तो 20, 30 तो 30, 40 तो 40, जैसे जैसे एंगल आई बढ़ाऊंगा आर भी बढ़ेगा। एंड सेकंड लॉ कहता है कि जो इंसिडेंट रे है, जो रिफ्लेक्टेड रे है और जो नॉर्मल रे है, all lie on the same plane. यानी कि ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे और ये नॉर्मल, ये तीनों के तीनों एक ही प्लेन पे लाई करते हैं। एक प्लेन का मतलब क्या है कि मान लो ये बोर्ड एक मिरर है, मान लो यहाँ पे मैंने ऐसे करके मिरर रखा हुआ है, ठीक है जी। अब यहाँ पे आई इंसिडेंट रे, मान लो ये मेरा हाथ जो है वो मिरर है, मैं सब एक हाथ से पकड़ नहीं पाऊंगा, तो ये इंसिडेंट रे हो गई, ये इंसिडेंट रे हो गई और ये हो गई रिफ्लेक्टेड रे, है ना। तो मान लो ये मेरा हाथ मिरर है, तो इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे, यानी ये एक ही प्लेन में लाए करने वाले हैं और नॉर्मल तो यही होगा। अब अगर मैं ये मिरर है, इंसिडेंट रे ऐसे मारूं तो रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जाएगी, यानी ये सेम प्लेन में लाई करेंगे। Incident ray, reflected ray and normal all lie on the same plane. अब अगर मैं यहाँ पे मिरर है, अभी मैं उसको देखेंगे भी, बट अगर मैं एंगल इंसिडेंट रे के प्लेन को चेंज करूंगा, अगर मैं इंसिडेंट रे यहाँ से मारूंगा तो रिफ्लेक्टेड रे यहाँ से चली जाएगी, इंसिडेंट रे यहाँ से मारूंगा तो रिफ्लेक्टेड रे यहाँ चली जाएगी, तो ये तीनों के तीनों रे सेम प्लेन पे लाई करती है। आओ एक बारी हम लोग लेज़र और मिरर की मदद से ये दोनों के दोनों लॉ जो है लाइट बंद करके समझ लेते हैं, ठीक है। ये लेज़र से निकलने वाली लाइट मेरे लिए इंसिडेंट रे और मिरर पे मैं लाइट को रिफ्लेक्ट कराऊंगा। तो पहले मैं क्या करूंगा, धीरे धीरे एंगल आई को बढ़ाऊंगा। ध्यान से देखना, इसको हम एग्जैक्ट तरीके से भी कर सकते हैं, बट अभी हम रफली कर रहे हैं। अगर मैं धीरे धीरे एंगल आई को बढ़ाऊं, एंगल आई को बढ़ाऊं, एंगल आई को बढ़ाऊं, एंगल आई को बढ़ाऊं, तो आप देख सकते हैं कि एंगल आर भी बढ़ रहा है, एंगल आर भी बढ़ रहा है, एंगल आर भी बढ़ रहा है, एंगल आर भी बढ़ रहा है। तो एंगल आई के बढ़ने से एंगल आर बढ़ रहा है, यानी कि laws of reflection सही है। एंगल आई बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, तो एंगल आर भी बढ़ रहा है, एंगल आई बढ़ रहा है तो एंगल आर भी बढ़ रहा है, एंगल आई बढ़ रहा है तो एंगल आर भी बढ़ रहा है, है ना। और सेकंड लॉ क्या कहता था कि incident ray, reflected ray and normal all lie on the same plane. आओ देखो, एंगल आई बढ़ने पे एंगल आर तो बढ़ रहा है, ये तो बात सही है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अपने इंसिडेंट रे के प्लेन को चेंज कर रहा हूँ, अपने इंसिडेंट रे के प्लेन को चेंज कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो कि हमारा रिफ्लेक्टेड रे का प्लेन भी चेंज हो रहा है। मैं अपने इंसिडेंट रे के प्लेन को चेंज कर रहा हूँ तो हमारा रिफ्लेक्टेड रे का प्लेन भी जो है वो चेंज हो रहा है। और ज़रूरी नहीं है कि मैं अपने इंसिडेंट रे के प्लेन चेंज करूँ। अब देखो, मैं अपने इंसिडेंट रे के प्लेन को मैं रखूंगा, लेकिन नॉर्मल के अरे वाह भाई वाह बेटा, सॉरी भावना में बह गया। अगर मैं अपने इंसिडेंट रे के प्लेन को चेंज करूं तो तो रिफ्लेक्टेड रे का प्लेन चेंज हो ही रहा है, लेकिन अगर मैं अपने नॉर्मल का, अगर मैं मिरर को हिलाऊंगा तो मेरे नॉर्मल का प्लेन चेंज होगा, तो नॉर्मल का प्लेन अगर चेंज होगा तो भी मेरी रिफ्लेक्टेड रे का प्लेन चेंज होगा। और इसी प्रिंसिपल का इस्तेमाल करके क्लब्स में वो चीज़ें जो है वो डिच्चे डिच्चे हो रही है, ऐसे ऐसे करते हैं बच्चों, है ना। तो बिल्कुल इंसिडेंट रे का प्लेन चेंज कर लो या फिर नॉर्मल का प्लेन चेंज कर लो, बिकॉज सबको एक ही प्लेन में रहना है, all lie on the same plane, ठीक है ना। ठीक है, अब मैं इसमें बीच बीच में कट्स मार दूंगा यार, ताकि हम, अ, जो लाइट बंद करने का और खोलने का जो समय है वो बार बार आपको, अ, इरिटेट ना करे। हम्म, अगर ये लाइव लेक्चर होता तो अलग बात थी, बट क्योंकि ये रिकॉर्डेड है तो वो जो लाइट बंद करने और खोलने का समय है वो हम एडिट कर देंगे, क्योंकि अभी मैं इस फिलहाल इस कमरे में अकेला ही हूँ, ठीक है ना। चलिए, बात समझ में आती है। तो आई होप आप लोगों ने इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल रे, अ, तीनों सेम प्लेन पे लाई करती हैं, और एंगल आई और एंगल आर जो है ये, अ, बराबर रहते हैं, ये समझ लिया एक छोटे से डेमोन्स्ट्रेशन। अब आप ये देखो, ये इतने छोटे डेमोन्स्ट्रेशन हैं कि इनको समझना इतना ज़्यादा आसान है कि कोई भी कर सकता है। क्या कोई भी टीचर है लेज़र नहीं खरीद सकता? खरीद सकता है। क्या छोटा सा ये मिरर नहीं खरीद सकता? खरीद सकता है, सबके घरों में ही होता है। तो मतलब ये बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं यार, जिससे चीज़ें थोड़ा सा विजुअलाइज हो जाती हैं और लंबे समय तक याद रहती हैं। चलिए अब बात करते हैं इमेजेस की। अब इमेजेस क्या होता है ये तो हम सब शायद जानते ही हैं। इमेज का मतलब होता है कोई चीज़ जो वहाँ पे है नहीं, बस हमें नज़र आ रही है, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट की ऑप्टिकल अपीयरेंस, यानी कि एक ऐसी चीज़ जो हमें ऑप्टिकली वहाँ पे अपीयर हो रही है, वो हमें वहाँ पे दिख रही है, बट वो वहाँ पे है नहीं, इसको हम लोग क्या कह देते हैं, इमेज। अब इमेज जो है वो रिफ्लेक्शन से भी बन सकती है और Refraction से भी बन सकती है। ये ऑब्वियस सी बात है कि हम इस चैप्टर में अभी फ़िलहाल रिफ्लेक्शन की बात कर रहे हैं, लेकिन हमें दोनों की ही करनी है। तो इमेज जो है वो रिफ्लेक्शन से भी फॉर्म हो सकती है और Refraction से भी फॉर्म हो सकती है। अब इमेज दो प्रकार की होती है, एक होती है रियल इमेज और एक होती है वर्चुअल इमेज। देखो अभी मैं आपको रियल और वर्चुअल इमेज की एक परिभाषा दूंगा, लेकिन आगे आने वाले लगभग लगभग 45 मिनट्स के अंदर मैं आपको रियल और वर्चुअल इमेज की एक्चुअल डेफिनेशन भी समझाऊंगा। यहाँ लिखी दोनों भी हैं लेकिन हम पढ़ेंगे एक ही, ठीक है। तो रियल इमेज की अभी 45 मिनट तक एक डेफिनेशन चलेगी, ऐसी इमेज जिसको हम स्क्रीन पे बना सकते हैं, जिसको हम स्क्रीन पे ऑब्टेन कर सकते हैं, उसको हम लोग रियल इमेज कहते हैं। जैसे आप सब लोग सिनेमा हॉल में गए होंगे, मूवी देखने गए होंगे, जब आप मूवी देखने गए हो तो पीछे एक प्रोजेक्टर होता है और वो स्क्रीन पे एक, अ, इमेज को बनाता है और स्क्रीन पे हमें इमेज दिखती है, है ना। तो वो कौन सी इमेज होती है, कौन सी मूवी देखने गए थे, मन में बता दो, बारबी, ओपनहाइमर, कौन सी? चलो सबसे पहले तो कमेंट सेक्शन में बताओ आप बारबी वाले बंदे हो या ओपनहाइमर वाले बंदे हो। बट आई होप आपने अगर ओपनहाइमर देखी है तो आप समझ गए होंगे <laughs> कि उसको देखने के लिए बहुत सारी फिजिक्स इन्वॉल्व है।
हाँ, बहुत सारी फिजिक्स इन्वॉल्व है, यस, बट कोई बात नहीं, वो थोड़ा सा इतिहास है, एल्बर्ट आइंस्टाइन जी हैं, बहुत महान महान लोग उस वीडियो के अंदर है, मूवी के अंदर है, बट ठीक है, बारबी भी ऐसी कोई बुरी बात नहीं है, किसी के भी साइड आप हो सकते हैं, ये इसमें कोई ऑफेंसिव वाली बात नहीं है। बट हाँ, ओपनहाइमर देखने से थोड़ी सी आपकी नॉलेज बढ़ती है, बारबी देखने से बस मज़ा आता है, ठीक है ना। और दोनों ही ज़रूरी हैं, मज़े भी ज़रूरी हैं और नॉलेज भी ज़रूरी है, तो मैं तो कहूँगा दोनों ही देखाओ अगर जा सकते हो तो। बट द पॉइंट इज़, वो पॉइंट नहीं है, सॉरी, मतलब देख के आओ ना आओ, sorry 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 sorry. तो बात यह है कि अगर आप कभी थिएटर में गए हो, थिएटर छोड़ो, स्कूल में कभी आपके प्रोजेक्टर ऑन किया हो, तो सामने स्क्रीन पे, पर्दे पे इमेज बन जाती है। तो ऐसी इमेज जिनको हम पर्दों पे बना सकते हैं, स्क्रीन पे बना सकते हैं, उनको अभी हम रियल बोलेंगे। 45 मिनट बाद उसको हम कुछ और नाम से बुलाएंगे। और वर्चुअल इमेज कौन सी इमेज है? ऐसी इमेज जिसको हम पर्दे पे नहीं लेके आ सकते। जैसे एक प्लेन मिरर में बनी हुई इमेज को आप अगर रिफ्लेक्ट करो तो वो पर्दे पे नहीं आएगी। जैसे कि ये मेरी शक्ल यहाँ पे बन रही है, अभी मैं अपने आप को देख पा रहा हूँ, अरे वाह कितना हैंडसम, अभी मैं अपने आप को देख पा रहा हूँ। तो मैं अगर इसी इमेज को रिफ्लेक्ट करके अभी दीवार पे भी, तो ये यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर दीवार पे जा रही होगी, लेकिन मेरी शक्ल क्या दीवार पे बनेगी? तो आंसर नहीं बनेगी, क्योंकि जो प्लेन मिरर इमेज फॉर्म करता है वो इमेज कौन सी होती है? वर्चुअल। बात करेंगे अभी के लिए यही डेफिनेशन है, ऐसी इमेज जिसको हम, ये देखो एक और भी लिखी हुई लेकिन इसको पढ़ना मत, अब ये पढ़ो, जिसको हम स्क्रीन पे बना सकते हैं वो कौन सी इमेज है हमारे लिए? रियल इमेज है। लेकिन अगर एक इमेज को हम स्क्रीन पे बना नहीं सकते, can not be obtained on a screen, ऐसी इमेज को हम लोग कौन सी इमेज कह देंगे अभी के लिए? वर्चुअल इमेज। ठीक है जी, ठीक है जी। एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे image, image formed by projector, projector जो इमेज फॉर्म करता है वो इमेज स्क्रीन पे नहीं आ सक, ओ स्क्रीन पे आ जाती है, इसलिए वो कौन सी इमेज है? रियल। और यहाँ पे अगर मैं एग्जांपल दूं तो image formed by plane mirror, plane mirror जो इमेज बनाता है वो हम स्क्रीन पे कभी लेके नहीं आ सकते, तो ये इमेज कौन सी इमेज हो जाएगी? वर्चुअल। ठीक है, वैसे दो प्रकार की इमेज और होती है, इरेक्ट और इन्वर्टेड, जो कि नाम से पता लग रहा है तो लिखवाने की जरूरत नहीं। इरेक्ट मतलब सीधी इमेज और इन्वर्टेड मतलब उल्टी। ऐसी दो प्रकार की और भी होती हैं, डिमिनिश्ड मतलब छोटी इमेज और मैग्नीफाइड मतलब ऐसी इमेज जो बड़ी है साइज में। ठीक है जी, अब मिरर क्या होता है, ये बड़ा ही प्यारा सवाल है। ठीक है जी, मैं आपसे एक सवाल अभी पूछता हूँ, क्या ये एक मिरर है? तो आंसर है यस, ये एक मिरर है। अरे वाह क्या बात है, क्या ये एक मिरर है? तो आंसर है हाँ ये मिरर है। क्या जिसको अभी हम एक लाखवीं बार देख रहे हैं, क्या ये मिरर है? तो आंसर है हाँ ये भी मिरर है। क्या ये जो आप छोटू सा देख रहे हो, क्या ये भी एक मिरर है? तो आंसर है हाँ ये भी एक मिरर है। बट द पॉइंट इज कि मिरर है क्या? जो मैंने अभी आपको ये तीन मिरर दिखाए, सच बोलूं तो ये तीनों अलग अलग प्रकार के मिरर हैं, अभी हम इनके ऊपर बात भी करेंगे। बट मिरर होता क्या है, अब जो मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ थोड़ा सा ध्यान से सुनना।
क्या ये जो बोर्ड आप देख रहे हो, क्या ये एक मिरर है? तो आंसर है यस। अगर आप ध्यान से देख रहे हो, अगर आपके पास, अगर आप इसको लैपटॉप पे देख रहे हो, क्योंकि शायद मोबाइल में ना दिखे, बट अगर मैं इस यूट्यूब वाली चीज़ को खड़ा कर दूं यहाँ पे ऐसे करके, तो शायद आपको इस स्क्रीन पे दिख रहा हो यहाँ पे कहीं पे, है ना। अगर लटा भी दूंगा तो भी दिख रहा है वैसे तो, क्योंकि हो क्या रहा है, इसकी लाइट इस पे जा रही है और टकरा के इस पे जा रही है, तो देखो शायद यहाँ पे आपको वाइट वाइट सा दिख रहा हो। ये रीज़न है कि मैंने इस टेबल के ऊपर ब्लैक चार्ट चिपकाया है, क्योंकि एक्चुअली में ये वाइट कलर का था, इसकी इमेज इस बोर्ड पे बन रही थी जो कि बहुत गंदा लग रहा था देखने में, है ना। अगर मैं यहाँ पे कोई वाइट चीज़ रख दूँ, मुझे ढूंढने दो इस कमरे में कोई वाइट चीज़, लेट अस सपोज ये मेरे पास तुक्के की बात है कि यहाँ पे गैल्वेनोमीटर पड़ा हुआ है, ठीक है। अब अगर मान लो मैं यहाँ पे गैल्वेनोमीटर रख देता हूँ, लेट से यहाँ पे मैं गैल्वेनोमीटर रख दूँ, तो देखो आपको ये गैल्वेनोमीटर दिखने लग गया क्योंकि ये वाइट रंग का है ना। अब ये पूरा जो ये ये जो टेबल है वाइट रंग की थी, तो ये तो पूरी यहाँ पे दिख रही थी, बहुत ही गंदा लग रहा था, इसलिए हमने क्या किया, इसके ब्लैक चार्ट चिपका दिया। तो क्या ये आपको इस बोर्ड, क्या आपको ये बोर्ड में दिख रहा है? हाँ, बट द पॉइंट, आप पॉइंट को समझना है, क्या इसका मतलब ये जो बोर्ड है, इसका मतलब ये जो बोर्ड है, क्या ये बोर्ड एक मिरर है? तो आंसर है नहीं। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, आंसर है हाँ, ये बोर्ड एक मिरर है। बट अगर मैं साइंस के बिहाफ से पूछूं तो यस, बट अगर मैं ऐसे ले मैन लिए पूछूं रोड पे चलते हुए कि इसे तो क्या ये मिरर है, तो आप बोलोगे नहीं ये मिरर पागल है, क्या मिरर है, शीशा है क्या? नहीं, हमारे लिए मिरर मतलब शीशा, लेकिन साइंस के लिए मिरर का मतलब ऐसी कोई भी चीज़ जो लाइट को बहुत अच्छे अमाउंट में रिफ्लेक्ट कर सके। तो ये भी एक मिरर है। मेरे मोबाइल की स्क्रीन अभी तो ये ऑन हो गई तो नहीं दिख रहा, लेकिन अभी ऑफ है, ये भी एक मिरर का काम करेगा क्योंकि मुझे इसमें अपनी शक्ल दिख रही है। आप मेरी बात को समझ पा रहे हो ना कि मिरर क्या है? मिरर एक ऐसा शाइनी पॉलिश्ड ऑब्जेक्ट है जो कि अपने ऊपर गिरने वाली ज़्यादातर लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है, ज़्यादातर लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है, उसको हम मिरर कहते हैं। अब मिरर कैसे बनता है? एक तरफ आप पॉलिश कर दो, एक तरफ मत करो, तो मिरर बन जाता है जनरली, है ना। ये बात ध्यान रखनी है। बट आई होप आपको पता हो कि मिरर दो प्रकार के होते हैं, प्लेन मिरर और spherical mirror. अगर मिरर बिल्कुल सीधा हो तो ये कौन सा मिरर होगा? Plane mirror. लेकिन अगर एक मिरर टेढ़ा हो, जैसे कि मैं अभी आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, दो प्रकार के मिरर हैं, कंचे से दिखाता हूँ कि ये फ्लैट नहीं है।
तो अगर हम देख के कैसे पता लगाएं कि कोई भी मिरर कन्वेक्स है या कनकेव है, अगर हमें उसकी मोटाई नहीं दिख रही, वैसे ये वाला मिरर जो है वो कनकेव है। तो अगर मैं यहाँ पे इस कंचे को रखता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये इसके सेंटर की तरफ आके ही रुकेगा। इसका मतलब है कि ये अंदर की तरफ कर्व है। अब जैसे ये concave mirror है, अब मैं इसको यहाँ पे छोड़ूंगा इस कंचे को तो ये नीचे गिर जाएगा, क्योंकि ये जो इसका पॉलिश सरफेस है वो बाहर निकला हुआ है और जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो अंदर गया हुआ है। लेकिन वहीं पे बिल्कुल उल्टा, ये हमारे पास convex mirror है। convex mirror में क्या, अगर मैं मार्बल को यहाँ छोड़ूंगा तो ये नीचे गिर जाएगा। क्यों? क्योंकि ये इधर से बाहर निकला हुआ है और पॉलिश सरफेस इसका अंदर है, तो ये हमेशा इसके सेंटर पे आके रुक जाएगा।
तो आपने देखा कि ये जो दो मिरर हमारे पास थे ये फ्लैट नहीं है, इन पे कंचा कैसे इधर उधर भाग रहा है। लेकिन वहीं पे ये जो मिरर हमारे पास है ये एक फ्लैट मिरर है, यानी कि प्लेन मिरर है। तो अगर कोई mirror, a mirror having a flat surface, एक मिरर का अगर एक फ्लैट सरफेस है तो वो एक प्लेन मिरर कहलाया जाएगा। हमारे सबके घरों में प्लेन मिरर लगा हुआ है, लेकिन अगर फ्लैट नहीं है, कर्व है, तो वो spherical mirror होगा। spherical mirror के बारे में बात करेंगे, लेकिन आओ पहले बात कर लेते हैं प्लेन मिरर की। प्लेन मिरर जो <laughs> इसी तो मैंने क्या लिखा है छोड़ दो अभी, लेकिन प्लेन मिरर जो इमेज बनाते हैं, देखो हम सबके घरों में अच्छी बात यह है कि प्लेन मिरर है, चाहे स्फेरिकल हो चाहे ना हो, प्लेन मिरर तो सबके घर में है। अभी बाहुबली का टाइम तो है नहीं कि आपको आपको अपनी शक्ल देखने के लिए पानी में देखना होगा। याद है उसमें एक सीन आया था, कितना प्यारा सीन था, ओ my God. पहली बात तो वो गाना कितना कमाल का है जहाँ पे बाहुबली अंकल, अब पता नहीं कौन से थे वो, वन वाले थे टू वाले थे, मैं बड़ा कंफ्यूज होता हूँ, लेकिन वो उस आंटी जी का, आंटी जी भी नहीं कहूँगा, सुंदर कन्या का बड़ा ही प्यारे तरीके से मेकअप करते हैं। उनको लगता है उनकी लड़ाई चल रही है, लेकिन वो ऐसे मेकअप कर देते हैं। देखा होगा आपने, लिपस्टिक लगा देते हैं, काजल लगा देते हैं। फिर बाद में जब वो सुंदर कन्या पानी में अपने आप को देखती हैं, तो क्योंकि उस वक्त शीशे तो थे नहीं, पानी में देखती हैं तो बड़े हैरान रह जाते हैं, कहती हैं मैं तो बड़ी सुंदर हूँ। तो पॉइंट इज़ कि आजकल ज़माना ऐसा थोड़ी ना है, सबके घर में प्लेन मिरर तो है ही। अब प्लेन मिरर जो इमेज फॉर्म करता है वो कैसी होती है, क्योंकि मुझे पता है आप सबके घर में ही प्लेन मिरर है तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। सबसे पहली बात, जब भी प्लेन मिरर इमेज बनाता है वो इरेक्ट होती है, सीधी बनती है, ऑब्वियस सी बात है, और वर्चुअल होती है, मैंने आपको ही बताया। दूसरी बात, जो इमेज होती है वो सेम डिस्टेंस पे बनती है, मतलब अगर आप मिरर से दूर जाओगे तो ऐसा लगेगा कि इमेज भी दूर जा रही है, है ना भाई। जितना दूर आप रहोगे मिरर से ऑब्जेक्ट रहेगा, उतनी ही दूर इमेज भी रहेगी, ये बात ध्यान रखना। इसके बाद थर्ड बात करें, image formed is always of same size, यानी जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है इमेज मैग्नीफाइड नहीं बनेगी, इमेज डिमिनिश्ड नहीं बनेगी, छोटी नहीं बनेगी, बड़ी नहीं बनेगी, इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज के एग्जैक्टली इक्वल होगा, एग्जैक्टली इक्वल होगा। और वहीं पे अगर बात करें, image formed by plane mirror is laterally inverted, यानी इमेज जो है वो लेटरली इन्वर्टेड रहेगी। इसका मतलब है कि हमें लेफ्ट वाला जो है वो राइट में दिखेगा और राइट वाला जो है वो लेफ्ट में दिखेगा। मान लो आप ए बी सी को मिरर में देखते हो तो पहली बात तो सी ऐसा दिख, ओहो, पहली बात तो सी आपको ऐसा दिखेगा, फिर बी आपको ऐसा दिखेगा और फिर ए आपको ऐसा दिखेगा। ऐसे अगर आप मान लो नोरा फतेही को शीशे में देखते हो, नोरा फतेही को असली वाली को नहीं देखना है शीशे में, उसके नाम को अगर शीशे में देखते हो तो वो ऐसा दिखेगा। मुझे आपको कोई भी एक नाम दिखाना था और मुझे ये नाम अच्छा लगता है तो मैंने आपको ये नाम दिखा दिया, ठीक है, कोई भी नाम हो। अब देखो आप ध्यान से, एन जो है वो पहली बात तो कोने पर चला गया और उल्टा हो गया है ना, ओ लेकिन सेम बना है, ओ लेकिन सेम बना है क्योंकि वो सिमेट्रिक होता है। आर जो है वो उल्टा हो गया और आई जो है वो भी उल्टा, सब उल्टे हो गए हैं, लगभग लगभग सभी उल्टे हो गए हैं सिवाय ओ के, क्योंकि सब सिमेट्रिक नहीं होते हैं। तो इस ऐसी इमेज जिसमें लेफ्ट वाला राइट दिखता है, राइट वाला लेफ्ट दिखता है, उसको हम लोग लेटरल इन्वर्टेड इमेज कहते हैं। और आप सबको पता होगा इसी कारणवश एम्बुलेंस में एम्बुलेंस उल्टा लिखा जाता है, ताकि आगे वाला ड्राइवर जब देखे साइड वाले शीशे में कि पीछे कौन आ रहा है तो वो समझ जाए कि यार पीछे एम्बुलेंस आ रही है। और बट ध्यान रखिए, मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा, गाड़ियों के साइड में प्लेन मिरर नहीं लगा होता है, उसमें कन्वेक्स लगा होता है, बट उसमें भी इमेज लेटरल इन्वर्टेड ही बनती है। ठीक है जी। तो ये हुआ कि जब भी प्लेन मिरर एक इमेज को फॉर्म करेगा तो वो इमेज कैसी होगी, यानी कि किस प्रकार होगी। बात समझ में आती है? मन में कोई सवाल? तो ये हमारी हुई प्लेन मिरर। ठीक है, ओके डन है। अगर आपको ये कंफ्यूजन हो रही है कि वर्चुअल इमेज तो समझ में आता है, अभी हम समझेंगे भी, लेकिन इमेज क्या उल्टी भी बनती है, तो हाँ, हम इस मिरर से अभी कनकेव में देखेंगे कि इमेज उल्टी भी बन सकती है, सीधी भी, सीधी तो बनती है, सभी देखते आ रहे हैं, लेकिन इमेज उल्टी भी फॉर्म हो सकती है। ठीक है ना, वो भी हम देखेंगे। बट अभी तक मन में कोई सवाल है तो पूछ, मतलब कमेंट सेक्शन पर डाल दीजिएगा, हम इसके ऊपर, क्योंकि यार मैं चाहता हूँ ये वन शॉट ऐसे वन शॉट हो जो भैया यूट्यूब पे आग लगा दे, मतलब कि, तो उस चीज़ के लिए आपको अगर कोई भी मन में सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में पूछना, आपके डाउट नहीं रहने चाहिए, अगले सेशन में उनको हम चाहे कंसिडर कर लेंगे। ठीक है जी, ओके, आगे बढ़े, चलो डन। चलो भाई, अब हम बात करेंगे यहाँ पे spherical mirrors की। प्लेन मिरर्स तो क्या है हम समझे कि जिनमें सरफेस फ्लैट है, लेकिन spherical mirrors क्या होते हैं? तो ऐसे मिरर्स जिनका ऑब्वियस सी बात है सरफेस फ्लैट नहीं होता है, उनको हम spherical mirrors कहते हैं। अब spherical mirrors जो हैं वो दो टाइप के होते हैं जो हमें पढ़ने हैं, मतलब एक होता है concave mirror और एक होता है convex mirror. आओ इसके बारे में बात कर लें। ये ये जो नाम है कनकेव और कन्वेक्स, ये कोई नए नाम नहीं है, मुझे पता है आप सबको ये नाम पहले से ही पता है, तो ये ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं होगा क्योंकि ये नाम पुराने नाम है। बट स्टिल अगर मैं बात करूँ कि concave mirror और convex mirror क्या है, उससे पहले spherical mirror वो है जिनका जो सरफेस है वो थोड़ा सा कर्व्ड होगा। spherical mirrors वो हैं जिनका सरफेस कर्व्ड होगा, प्लेन मिरर की तरह फ्लैट नहीं होगा। और दूसरी बात अभी मैं आपको बताऊंगा कि spherical mirrors बनते किससे हैं, तो आंसर है ये एक स्फेयर से बने होते हैं, यानी एक कांच का, ग्लास का ट्रांसपेरेंट स्फेयर इमेजिन करो, है ना, उनके दो हिस्सों को काट के एक तरफ पॉलिश करके ये बनते हैं, जिसके ऊपर अभी डिस्कशन होगा, अभी हम उसको समझेंगे। बट concave mirror कौन सा मिरर है? तो concave mirror की बहुत सारी परिभाषाएं हैं। समझने वाली बात करें तो अगर एक मिरर जो कि ऐसा हो जिस पे लाइट गिरे अंदर धसे हुए सरफेस पे, अब देखो जैसे कि ये एक मान लो ग्लास है, है ना। ये मान लो एक ग्लास का बना हुआ है। अब इसमें अगर मैं इस तरफ पॉलिश कर देता हूँ, इस तरफ पॉलिश कर देता हूँ, तो इधर तो लाइट नहीं गिर सकती, ये तो पॉलिश हो गया, लाइट तो इधर गिरेगी। तो जब अंदर धसे हुए सरफेस पे लाइट गिरती है, जब अंदर गए हुए सरफेस पे लाइट गिरती है, उसको हम लोग कह देते हैं concave mirror. क्या कह देते हैं? Concave mirror. अब आपसे अगर मैं पूछूं कि ये मिरर कौन सा है, तो अभी हम नहीं बता सकते क्योंकि हमें इसमें ये नहीं पता कि कहाँ पे लाइट गिर सकती है और कहाँ पे पॉलिश। अगर मैं इधर पॉलिश कर दूं तो आप समझ जाएंगे कि इधर वाले सरफेस पे लाइट गिर सकती है, तो ये मिरर भी कौन सा मिरर है? कनकेव। अब अगर मैं ऐसे बना दूं तो बच्चा कह देता है कन्वेक्स, बट अभी भी हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि शेड नहीं हो रखा है। अब अगर मैं इसमें इधर शेड कर दूं तो अभी भी जो लाइट है वो अंदर धसे हुए सरफेस पे गिर रही है, यहाँ पे लाइट गिरेगी क्योंकि यहाँ तो आपने पॉलिश कर दिया है, तो ये मिरर जो है वो concave mirror है। तो ऐसे मिरर जिनमें लाइट अंदर धसे हुए सरफेस पे गिरती है, चाहे वो कि लेफ्ट से आए, राइट से आए, ऊपर से आए, नीचे से, लेकिन अगर लाइट गिरेगी अंदर धसे हुए सरफेस पे, यानी कि कर्व्ड इनवर्ड वाले सरफेस पे, तो उसको हम लोग बोल देंगे concave mirror. और बिल्कुल इसका उल्टा है convex mirror. अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ये मिरर कौन सा है, तो अभी तो ये पहली बात मिरर ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक सरफेस पे कोई पॉलिशिंग नहीं हो रखी है। बट अगर मैं इसके इधर वाले सरफेस पे पॉलिश कर दूं तो इस बार जो लाइट गिरेगी वो बाहर निकले हुए सरफेस पे गिरेगी। इस बार जो लाइट गिरेगी वो बाहर निकले हुए सरफेस पे गिरेगी और ऐसे मिरर को हम लोग convex mirror कहेंगे, जिसमें लाइट बाहर निकले हुए सरफेस पे गिरेगी। ऐसे मिरर का नाम क्या पड़ेगा? Convex mirror, ठीक है ना। और वहीं पे अगर मैं आपसे पूछूं कि ये मिरर कौन सा है तो आप नहीं कह सकते। तो अगर मैं यहाँ पे शेड कर दूं तो इसमें भी बाहर निकले हुए सरफेस पे लाइट गिरेगी, तो ये मिरर कौन सा हो जाएगा? कन्वेक्स। और अगेन अगर मैं आपसे पूछूं कि ये मिरर कौन सा है, तो देखने में ऐसा लग रहा है अगर मैं इधर शेड कर दूंगा तो ये कनकेव बन जाएगा, लेकिन अगर मैं इधर शेड कर दूं तो बाहर निकले हुए सरफेस पे लाइट जो है वो गिरेगी और ऐसे मिरर को हम अगेन convex mirror कहेंगे। तो convex mirror शेप के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है कि कहाँ पे कौन से वाले सरफेस पे लाइट गिर रही है। अगर अंदर धसे हुए सरफेस पे लाइट गिर रही है तो कनकेव और बाहर पे लाइट गिर रही है तो कन्वेक्स। तो इसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो कर्व्ड आउटवर्ड्स होगा। अब एक कंचे की मदद से, यानी एक मार्बल और मिरर की मदद से आओ ज़रा समझते हैं इस वाले कैमरा से कि concave mirror और convex mirror कैसे हम लोग पता लगा सकते हैं देख के, ठीक है जी। हाँ जी, तो I hope आपने देखा कि concave mirror और convex mirror कैसे अंदर धसे हुए और कैसे बाहर निकले हुए होते हैं। ओके, डन है, चलो जी बहुत बढ़िया हो गया। अब अगर हम लोग बात करें कनकेव और convex mirror को लेके कुछ बेसिक टर्म्स को, ध्यान सुनना हमारा मकसद क्या है, अब हमारा एम क्या है। हमारा एम है कि हम लोगों को कनकेव और convex mirror से कुछ रे डायग्राम्स बनाने हैं, है ना। सबसे पहले हमें कुछ रूल्स बनाने होंगे, और रूल्स के बाद रे डायग्राम आएंगे। ये इस चैप्टर की सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हम पढ़ने जा रहे हैं। फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? न्यूमेरिकल्स, है ना, जिसमें फॉर्मूले आएंगे। अभी अभी तक कोई फॉर्मूला नहीं आया है, फॉर्मूले आएंगे और उसके ऊपर न्यूमेरिकल्स आएंगे वो, लेकिन फर्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है रे डायग्राम्स, यानी कि हम एक कनकेव और convex mirror में ऑब्जेक्ट को अलग अलग जगह पर रखेंगे और वो अलग अलग तरीके की इमेज जो है वो फॉर्म करेगा, ये हम पढ़ेंगे। बट पॉइंट क्या है सुनना, हमें इमेज फॉर्मेशन से पहले कुछ रूल्स बनाने होंगे और रूल्स से भी पहले हमें कुछ टर्म्स जो है वो सीखनी होंगी, कुछ टर्मोलॉजी सीखनी होगी जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो उसके लिए यहाँ पे सबसे पहले हम एक कांच का स्फेयर लेते हैं। मैंने आपको ये बताया कि जो कनकेव और convex mirror हैं वो एक्चुअली कांच के एक स्फेयर से बने होते हैं। कैसे, आओ ज़रा समझें। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ये मेरे पास एक स्फेयर है, ये बराबर कब होगा, लेट से ऐसे ये आ, मान लेते हैं अभी के लिए स्फेयर ही, ठीक है ना, और इसको मैं वाइट कलर कर देता हूँ, ठीक है, ओके। अब ये जो स्फेयर हमारे पास है, आप इसे एक कांच का, अभी फिलहाल आपको ये सर्कल दिख रहा होगा बट ऑब्वियस क्योंकि इसको बोर्ड पे बना रहे हैं, बट आप इसे कांच का गोला, एक कांच की बॉल, एक कांच का स्फेयर समझो, ठीक है ना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे अगर concave mirror बनाना है, अगर मुझे एक concave mirror बनाना है तो मैं क्या करूँगा, एक concave mirror के लिए या, या एक convex mirror के लिए मैंने यहाँ पे एक लाइन खींची। बहुत ध्यान से सुनना बच्चों ये कंसेप्ट, ठीक है। और ऐसे ही बिल्कुल मैंने यहाँ पे एक लाइन खींची, ठीक है जी, यहाँ पे एक लाइन खींची, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया इधर, इसको इधर कर लेते हैं, एक second, I guess this is fine, yes, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे दो लाइन बनाई, ठीक है ना। इस ये जो लाइन है मेरे पास, इस लाइन को भी मैं ऑरेंज कर देता हूँ। अब हुआ क्या, एक्चुअली ये मैंने लाइन नहीं बनाई है, हो क्या रहा है समझना। ये मेरे पास एक कांच का गोला है, मैंने क्या किया, इसको इधर से काट दिया, ये मैंने काट दिया, काट के अलग कर दिया। ऐसे मैंने इस कांच के गोले को भी यहाँ से काट के अलग कर दिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे आने वाली है वो क्या, मैंने इसमें यहाँ से ऐसे करके शेड कर दिया, तो ये कौन सा मिरर बना, जल्दी से। अच्छा मैंने यार, मैं आपको बताऊं, हम लोग वन शॉट में जो कमेंट सेक्शन है उसका एक बढ़िया सा डेकोरम बना के चलेंगे। तो जो भी मैं सवाल आपसे पूछूंगा अभी आने वाले आगे के वन शॉट में, आपको सबको टाइम स्टैम्प के साथ आंसर देना है। और इससे एक कमेंट सेक्शन बढ़िया रहता है, दिखता अच्छा है, समझ में आता है कि यार ये एक अच्छा, आप कार्बन्स कंपाउंड का वन शॉट दो, कितना मज़ेदार कमेंट्स है वहाँ पे, हर क्वेश्चन का आंसर आपने बहुत प्यार से दिए। तो टाइम स्टैम्प के हिसाब से क्या टाइम हो रहा है आपके अभी वीडियो में, क्योंकि यहाँ पे कट्स लगे हैं तो मैं एग्जैक्ट टाइम अभी देख के नहीं बता सकता, लेकिन क्या टाइम हो रहा है उस टाइम स्टैम्प को देख के आपको आंसर देना है। क्या ये जो मैंने मिरर बनाया है फर्स्ट मिरर, और यहाँ पे अगर मैं इसको इधर से शेड करूँ तो ये जो मिरर मुझे मिला है इसको मैं नाम दे रहा हूँ अगेन ए बी ही। तो आपको बताना है, इसको मैं फर्स्ट बोलूँगा, इसको मैं सेकंड। तो आपको बताना है कमेंट सेक्शन पे कि जो फर्स्ट मिरर है वो कौन सा मिरर है और जो सेकंड मिरर है वो कौन सा मिरर है। जल्दी से कमेंट सेक्शन पे इसका आंसर टाइप करके लिख दो, ठीक है। आई होप आपने लिख दिया हो। तो ये जो फर्स्ट वाला मिरर है आप देख सकते हैं कि ये convex mirror है क्योंकि मैंने इसके अंदर शेड किया है और बाहर निकले हुए सरफेस पे लाइट गिर सकती है। वहीं पे मैंने इसमें बाहर वाले सरफेस पे शेड किया है और अंदर वाले सरफेस पे लाइट गिर सकती है, जिसकी वजह से ये मेरे पास बन गया है एक convex mirror और ये मेरे पास बन गया है एक concave mirror. ठीक है जी, सबसे पहली बात तो ये है। अब कुछ बेसिक डेफिनेशंस हमें पढ़नी होंगी। क्या क्या, सबसे पहले जो जो मैं बोल रहा हूँ वो आगे आपको लिखा हुआ मिलने वाला है, ठीक है, तो अभी उस पर ध्यान नहीं देंगे। सबसे पहली चीज आती है aperture. What do you mean by aperture? Aperture क्या होता है? एपर्चर का मतलब होता है मिरर के रिस्पेक्ट से उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस की लंबाई। जैसे ए से लेके बी तक ये लंबाई है जहां पे मिरर जो है वो रिफ्लेक्शन कर सकता है। तो ये ए से लेके बी का जो डिस्टेंस है, this is known as aperture. ये ए से लेके बी का डिस्टेंस को हम एपर्चर कहते हैं। एपर्चर जितना ज़्यादा होगा मिरर उतना बड़ा होगा और उतना ज़्यादा लाइट को वो रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है ना। तो एपर्चर क्या है? लेंथ ऑफ द मिरर, जिसको यहाँ पे डायग्राम वाइज ए से लेके बी हम कह सकते हैं, ठीक है। फिर आता है बड़ा ही इंपॉर्टेंट एक वर्ड जिसको हम कहते हैं बच्चों पोल। अब पोल क्या होता है? हमारे मिरर के जो सेंटर का पार्ट होता है, हमारे मिरर के जो सेंटर का पार्ट होता है इसको हम लोग पोल कहते हैं। The central part of the mirror, यानी the centre of the mirror is called pole, है ना। मिरर के सेंटर को हम लोग पोल कह देते हैं। फिर आता है एक बड़ा ही प्यारा शब्द जिसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, जिसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब ये सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है? आ, मैंने जिस स्फेयर से अपने मिरर्स को कट किया है, मैंने जिस स्फेयर से अपने मिरर्स को काट के अलग किया है, उसका एक सेंटर होगा क्योंकि वो एक स्फेयर है, उस सेंटर को बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है जी। फिर आती है हमारे पास एक इमेजिनरी लाइन। ये एक इमेजिनरी लाइन है जो कि पास हो रही है हमारे पोल और हमारे सेंटर ऑफ कर्वेचर से। ये एक इमेजिनरी लाइन है जो पास होती है हमारे पोल और हमारे सेंटर ऑफ कर्वेचर से। इस इमेजिनरी लाइन का नाम क्या है? तो आंसर है प्रिंसिपल एक्सिस। मैं शॉर्ट में लिख देता हूं।
इस लाइन का नाम है प्रिंसिपल एक्सिस। एक ऐसी इमेजिनरी लाइन जो हमारे मिरर के पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती हुई जाएगी। ये एक ही लाइन होगी, आप इमेजिन कर सकते हैं, पोल एक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल से जाने वाली एक ही इमेजिनरी लाइन होगी जिसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल एक्सिस। बात समझ में आती है? ठीक है जी। इसके बाद हमारे पास कुछ और डेफिनेशन आएंगी, सबको मैं दोबारा से भी रिवाइज करवाऊंगा, लेकिन पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में आप देख सकते हैं एक डिस्टेंस है जिसे कहा जाता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में एक डिस्टेंस है जिसको रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। बिल्कुल यहाँ पे भी ऐसा होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच में एक डिस्टेंस है जिसे रेडियस ऑफ कर्वेचर कहा जाता है। तो हमने अभी तक क्या-क्या परिभाषाएं पढ़ ली। सबसे पहली बात एपर्चर, लंबाई of the mirror is called aperture. Second pole, centre of the mirror is called pole. Third हमने पढ़ा centre of curvature. Centre of the sphere जिससे हमने हमारे मिरर्स को काटा है उसको बोलते हैं सी, यानी centre of curvature. Radius of curvature, pole और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच का डिस्टेंस रेडियस ऑफ कर्वेचर, जिसको कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। एंड एक ऐसी इमेजिनरी लाइन जो पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है, उस इमेजिनरी लाइन को हम लोग बोलते हैं, अ, प्रिंसिपल एक्सिस। इतना समझ में आता है? ओके है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब समझें, क्या ये बात कहनी सही होगी कि इस पूरे डायग्राम से, एजम्पशन से हमारा जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो convex mirror के लिए उसके पीछे लाई करता है और हमारा centre of curvature concave mirror के लिए उसके आगे लाई करता है। और ये इतनी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जो कि आगे आने वाले, अ, लगभग, अ, जब तक हम रिफ्लेक्शन पढ़ रहे हैं तब तक काम आएगी आपके, है ना। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि centre of curvature for convex is behind the mirror, whereas centre of curvature for concave mirror is in front of the mirror. तो ये कुछ परिभाषाएं हैं। ये जो डायग्राम मैंने बनाया इतनी मेहनत से, बड़ा प्यारा डायग्राम, उस डायग्राम की इज्जत रखते हुए मैं ये चाहूँगा कि आप वीडियो को यहीं पे ही पॉज कर लें और इसको आप अच्छे से नोट डाउन करें, बनाएं कहीं पे कंपास से, स्केल से, बढ़िया तरीके से प्यारा डायग्राम, क्योंकि ये जीवन भर काम आने वाला डायग्राम है। ठीक है, अब ये डायग्राम मैं बना बनाया भी लेके आ सकता था, लेकिन स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ बनाने से समझ में आता है कौन सी चीज़ कहाँ पे है। अब यहाँ पे पोल की परिभाषा भी लिखी हुई है, सेंटर ऑफ कर्वेचर की भी लिखी हुई है, एक बार ही पढ़ लीजिए क्या लिखा हुआ है। हम लोग पढ़ चुके हैं इसको, अंग्रेजी लिखी हुई है बस, ठीक है, पढ़ लिया, ओके डन। इसके बाद आता है रेडियस ऑफ कर्वेचर, जिसको हमने बोला कि हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, आर से। सेंटर ऑफ कर्वेचर को हम सी से और पोल को हम लोग पी से। इसके बाद एपर्चर आता है, उसके बाद प्रिंसिपल एक्सिस। तो ये परिभाषाएं हमने यहाँ पे पीछे देख ली हैं। अब एक बड़ी ही इम्पोर्ट, इंपॉर्टेंट चीज बचती है जिसको हम लोग बोलते हैं फोकस। क्या कहते हैं भाई? फोकस।
फोकस क्या चीज़ होती है भाई? फोकस इतनी इंपॉर्टेंट टर्म है, फोकस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म है, इसलिए इसको हमें अलग से डायग्राम बना के पढ़ना होगा, ठीक है। फोकस को हम पहली बात तो प्रिंसिपल फोकस भी कहते हैं और इसको हम कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट करने वाले हैं। और फोकस को समझने के बाद ही हम फोकल लेंथ समझ पाएंगे, जिसको हम स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करने वाले हैं। अब फोकस क्या है, आओ जरा इसको यहाँ पे एक डायग्राम से समझते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात तो अब से हम लोग डायग्राम बनाना शुरू हो रहे हैं, तो अब से हम जो भी डायग्राम बनाएंगे वो आपको स्केल और पेंसिल से बनाना होगा। अब से जो भी डायग्राम हम लोग यहाँ पे बनाने वाले हैं वो आपको स्केल और पेंसिल से बनाना होगा। पहले मैं यहाँ पे फोकस की परिभाषा या फोकस क्या है फॉर concave mirror ये बात करने वाला हूँ। concave mirror के लिए फोकस क्या है इसके बारे में बात करेंगे। डायग्राम क्या बनाना है बहुत ध्यान से सुनना, एक ही बारी में सुन लेना, आगे आधे घंटे तक यही काम आने वाला है आपके। अब सुनो, सबसे पहले बात तो हमें एक प्रिंसिपल एक्सिस बना लेनी है कितने भी लेंथ की। उसके बाद क्योंकि मैं concave mirror बना रहा हूँ तो इधर एक पॉइंट मार्क करना है जिसको सी नाम दे देना है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि centre of curvature for concave is in front. इसके बाद अब आपको जो बोलने जा रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनिएगा, कंपास को खोल लेना है सिक्स सेंटीमीटर्स का। वाई सिक्स, क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस बताता है पंद्रह सोलह साल का कि concave mirror या कोई भी मिरर कनकेव कन्वेक्स सिक्स सेंटीमीटर पे सबसे अच्छे डायग्राम्स आपको बना के देता है। अगर मैं चार सेंटीमीटर करूंगा, अभी आप देखेंगे तो वो बहुत छोटा हो जाएगा, आप करके भी देख सकते हैं। और वहीं पे अगर मैं आठ सेंटीमीटर करूंगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं छः सेंटीमीटर एक परफेक्ट मेजरमेंट है जो मैंने आज तक देखा है। ऐसा कोई रूल नहीं है कि छः सेंटीमीटर ही करना है, बट सारे डायग्राम्स, ठीक है ना, आपको अच्छे, कई डायग्राम चार पे अच्छे बनते हैं, कहीं आठ पे, लेकिन छः पे सारे डायग्राम अच्छे बनते हैं, ये ध्यान रखिएगा। छः सेंटीमीटर का आपको कंपास खोलना है, यहाँ पे निडल रखनी है और यहाँ पे एक आर्क लगा देनी है, ठीक है जी। इसके बाद यहाँ पे शेड कर देना है, तो ये आपका बन गया concave mirror. यहाँ पे नाम दे देना है पोल, क्या दे देना है, पोल, ठीक है। अब हम बात, ये आपको हर बार करना है, मैं हर बार बताऊंगा नहीं कैसे करना, मैंने आपको बता दिया एक बार, ठीक है। अब आपको फोकस के बारे में जानना है। फोकस क्या है? अगर मैं एक concave mirror पे बहुत सारी पैरेलल लाइट रेज मारता हूं, अगर मैं एक concave mirror पे बहुत सारी पैरेलल लाइट गिरता हूं, तो हमने क्या ऑब्जर्व किया, हमने क्या देखा कि ये सारी की सारी जो पैरेलल लाइट हैं वो एक पॉइंट पे आके मिल जाती हैं प्रिंसिपल एक्सिस पे। हमने क्या देखा कि ये सारी लाइट रेज रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट पे आके मिल जाती हैं, इसको भी हम देखेंगे भी, लेकिन सारी पैरेलल लाइट रेज एक पॉइंट पे आके मिल जाती हैं एक concave mirror में।
सारी पैरेलल जाने वाली लाइट रेज एक पॉइंट पे आके मिल जाती हैं एक प्रिंसिपल एक्सिस पे, और उस पॉइंट को नाम दिया गया फोकस। उस पॉइंट को नाम दिया गया बच्चों फोकस या फिर प्रिंसिपल फोकस, क्योंकि ये प्रिंसिपल एक्सिस पे है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि what do you mean by focus, तो आप कहोगे कनकेव के लिए फोकस एक ऐसा पॉइंट है जहां पे सारी पैरेलल लाइंस आफ्टर रिफ्लेक्शन हमें मिलती हुई नज़र आती हैं या मिलती हैं, एक्चुअली नज़र क्या आती हैं, मिलती हैं, उसे कहते हैं हम लोग फोकस। ठीक है जी, तो ये हुआ हमारा फोकस। और दूसरी बात, फोकस से लेके जो पोल है उसके बीच के डिस्टेंस को हम लोग कह देते हैं फोकल लेंथ। फोकस से लेके पोल के बीच के डिस्टेंस को हम लोग कह देते हैं फोकल लेंथ। और क्या देखा गया है, ये देखा गया है कि ये जो आ, आपको याद है ना, आर आर क्या था, रेडियस ऑफ कर्वेचर, जो कि पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच का डिस्टेंस था। और क्या देखा गया है कि ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो अप्रॉक्सीमेटली बराबर होता है फोकल लेंथ के डबल के। हम अभी तो इसको एग्जैक्टली इक्वल ही कह रहे हैं क्योंकि अभी हम बहुत छोटे हैं, लेकिन जब हम बड़े होंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होता है, एग्जैक्टली नहीं। छोड़ देते हैं इस स्टेटमेंट को क्योंकि अभी हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम इस पूरे चैप्टर में आर को टू एफ के बराबर ही रखने वाले हैं, बट ये लगभग लगभग बराबर होता है। बट पॉइंट क्या है, पॉइंट ये है कि अगर आपने यहाँ से लेके यहाँ तक छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर की आर्क लगाई थी ना, अगर छः सेंटीमीटर लगाया था तो ये हमारा तीन सेंटीमीटर हो जाएगा, ये हमारा थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि फोकस जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा है या रेडियस ऑफ कर्वेचर फोकस का डबल है। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आप फोकस बना रहे हो, ये अगर आपने छः पे बनाया है तो ये आपका तीन पे ही बनना चाहिए, चाहे आप इसे पहले ही मार्क कर लो, पैरेलल लाइन से मिलाने से पहले ही आपको फोकस मार्क करना जो कि तीन पे होगा। समझ में आई? ये हमने कौन से मिरर के लिए काम किया, कनकेव। अब concave mirror सारी लाइट को एक जगह पे इकट्ठा करता है, इसलिए इसका नाम कन्वर्जिंग मिरर भी होता है। I hope आपको पता हो, नाइन्थ क्लास से ही, सेवन्थ एट्थ में ही पढ़ा था वैसे तो ये, इसको कन्वर्जिंग मिरर भी कहते हैं। वहीं पे हमारे पास आता है convex mirror. अब convex mirror का नाम डाइवर्जिंग मिरर भी होता है क्योंकि ये लाइट को फैला देता है, यानी कि डाइवर्ज जो है वो कर देता है। आओ जरा समझें कि convex mirror यहाँ पे क्या है। अगेन डायग्राम एक बार बताऊंगा, कन्वेक्स का भी समझ जाना। सबसे पहले आपको ड्रॉ करनी है एक प्रिंसिपल एक्सिस, उसके बाद इस बार आपको इधर मार्क करना है क्योंकि आपको पता है कन्वेक्स का सी उसके पीछे होता है। यस और नो? यस। उसके बाद कंपास, वही भाई मैं तो कह रहा हूँ कंपास छः सेंटीमीटर का खोलो, उस पर वेल्डिंग करवा लो।
क्योंकि सारे के सारे रे डायग्राम 6 सेंटीमीटर पे सबसे ज़्यादा अच्छे बनते हैं। ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, दोबारा से बोल रहा हूँ, है ना, ये बात ध्यान रखना। 6 सेंटीमीटर की यहाँ पे आपको आर्क लगानी है और यहाँ पे आपको शेड कर देना है, तो इससे आपको निडल यहाँ रखनी है, आर्क लगानी है, इससे आपको जो मिरर मिलेगा वो convex mirror होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे भी ऐसा ही होता है, मैं इसके ऊपर बहुत सारी क्या मारूंगा, पैरेलल लाइट रेज, बहुत सारी मतलब 3-4, ठीक है ना। अब ये पैरेलल लाइट रेज, पहली बात तो convex mirror एक डाइवर्जिंग मिरर होता है, यानी कि ये लाइट को फैलाता है, इसलिए इसका नाम डाइवर्जिंग मिरर भी है, क्योंकि जब इस पर लाइट गिरती है तो ये लाइट को फैला देता है। फैला देता है मतलब सारी लाइट रे आ, कुछ, पहली बात तो इसका फोकस भी एग्जैक्टली बीच में ही होने वाला है 6 पे, तो सारी लाइट रे ऐसा लगता है कि यहाँ जाएगी या यहाँ से आई है, बट वो एक्चुअली में ऐसे फैल जाती है, ये स्ट्रेट लाइन में बनेगा। तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो आपको लगेगा लाइट रे वहाँ से आ रही है, बट एक्चुअली वो वहाँ से आई नहीं है, तो रिफ्लेक्ट हो गई है। बिल्कुल ऐसे यहाँ पे आपको लगेगा कि यहाँ से आ रही है, बट ये तो रिफ्लेक्ट हो गई है। आपको लगेगा कि यहाँ से आ रही है, बट ये तो रिफ्लेक्ट हो गई है। आपको लगेगा कि यहाँ से आ रही है, बट ये तो रिफ्लेक्ट हो गई है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मैं किसी भी concave mirror पे एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट जो है वो मारता हूँ, तो ये parallel beam of light actually में कनकेव पे तो एक जगह पे मिलती है, बट कन्वेक्स में ऐसा अपीयर होता है, ऑल्दो वो फैल जाती है। पॉइंट वही है यहाँ पे भी कि यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस तो आर है और यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस एफ है, और यहाँ पे भी वही नियम लागू होता है कि जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो लगभग लगभग बराबर है फोकल लेंथ के डबल के, बट एग्जैक्टली बराबर नहीं है, ठीक है जी। तो यहाँ पे अगर मैं concave mirror की परिभाषा दूंगा फोकस की, तो मैं बोलूँगा कनकेव में अ पॉइंट जहाँ पे लाइट मिलती हैं, पैरेलल लाइट रे मिलती हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन, और यहाँ पे मिलती हुई अपीयर होती हैं। इसीलिए फोकस की परिभाषा में क्या लिखा हुआ है, पॉइंट प्रिंसिपल एक्सिस पे जहाँ पे पैरेलल लाइट रे जो कि इन्फानाइट से आ रहे हैं, मतलब कहीं से भी आ रही हैं, वो या तो कन्वर्ज होंगी या ऐसा अपीयर होगा, ये शब्द बहुत कीमती है, ऐसा अपीयर होगा कि वो कन्वर्ज हो रही हैं। और फोकस और पोल के बीच का डिस्टेंस फोकल लेंथ कहलाया जाता है। यहाँ पे एक नोट का पॉइंट भी लिखा हुआ है कि focal length is equal to half of its radius, but सच बोलूँ तो अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है ये, बट अभी आपकी किताबों में नहीं लिखा होगा क्योंकि अभी आप छोटे हो। Not exactly equal but approximately equal होता है, बट ठीक है, पॉइंट ये नहीं। अब हम ये पहली बात तो ये भी देखने वाले हैं कि कैसे पैरेलल लाइट रे, लेकिन एक ही बार देखेंगे सारे मिरर की चीज़ों को, बट पैरेलल लाइट रे कैसे एक जगह पे आके मिलती हैं, ठीक है जी, एक फोकस पे आके मिलती हैं, क्योंकि उसको हम रूल्स की मदद से देखने वाले हैं, उसको समझने के लिए पहले रूल्स पढ़ने होंगे। मैं एक सीक्वेंस दोबारा क्लियर कर दूं आपके लिए। हम अब रूल्स पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन रूल्स पढ़ने के लिए आपको मिरर बनाना आना चाहिए। प्रिंसिपल एक्सिस, सी छः सेंटीमीटर की आर्क, तीन पे फोकस। दोनों में ये करना है, बस कन्वेक्स में उल्टा करना है। इधर सी छः सेंटीमीटर की आर्क, बीच में फोकस। और इन रूल्स के मदद से ही, रूल्स बनाने के बाद ही आप इमेज फॉर्मेशन कर पाओगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है अब, जहां पे हम लोग रूल्स बनाना शुरू करने वाले हैं। ठीक है जी, rules for spherical mirror to form image. अगर हमें इमेज बनानी है तो पहले रूल्स, मैंने यहाँ पर टाइम बचाने के लिए ये काम पहले से करके रखा हुआ है, बट आपको तो हर बार करना पड़ेगा। प्रिंसिपल एक्सिस 6 सेंटीमीटर पे सी की आर्क लगानी है, 3 सेंटीमीटर पे फोकस और ये पोल, ऐसा हर बार करना है। अब कनकेव और convex mirror में हमारे पास कितने कितने रूल हैं, तो आंसर है रूल नंबर वन आता है यहाँ पे, फिर रूल नंबर टू आता है हमारे पास, फिर रूल नंबर थ्री आता है और रूल नंबर फोर आता है। यानी कि कुल मिला के चार रूल्स हैं। और सेम यही चार रूल्स फिर हमारे पास कन्वेक्स में भी हैं। ठीक है ना, सेम चार रूल। रूल नंबर वन, अच्छा मैं कैसे पढ़ाऊंगा आपको, दोनों के रूल साथ साथ कराऊंगा, ठीक है ना। रूल नंबर टू, यानी अगर मैं पहले कनकेव का रूल नंबर वन पढ़ रहा हूं तो फिर कन्वेक्स का रूल नंबर वन पढ़ूंगा, इससे आपको थोड़ा सा और क्लैरिफिकेशन भी मिल जाएगा। और रूल नंबर फोर, और इन चारों रूल्स में से कोई भी दो रूल लगा के हम आगे इमेज फॉर्मेशन करने वाले हैं। तो ये रूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाले हैं। ठीक है जी, चलिए सबसे पहले बात करते हैं रूल नंबर वन की। अब रूल नंबर वन क्या कहता है, ये कहता है कि अगर एक लाइट पैरेलल जा रही है, अगर एक लाइट पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वो टकराने के बाद फोकस से पास हो जाएगी। अगर एक लाइट रे टकरान पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, तो टकराने के बाद फोकस से पास हो जाएगी, है ना। तो जो कि हमने पढ़ा भी अभी। और यही रूल अगर मैं कन्वेक्स में बनाऊं कि अगर एक लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रही है तो ऐसा अपीयर होगा कि वो फोकस से पास हो रही है, अदरवाइज वो ऐसे चली जाएगी। ठीक है, आप मेरे मेजरमेंट्स पे मत जाना, मैंने तो इसको बड़ा मुश्किल से यहाँ पे बनाया है, आपको तो 6 सेंटीमीटर और 3 पे ही काम करना है, ठीक है ना। तो ये हमारे पास रूल है कि अगर एक लाइट रे पैरेलल जा रही होगी तो ऐसा अपीयर होगा कि वो फोकस से पास हो रही है, बट वो स्ट्रेट चली जाएगी। ये स्केल से एक ही लाइन है, ध्यान रखिएगा। Rule number one. Rule number two क्या कहता है? रूल नंबर टू एक्चुअली में रूल नंबर वन का उल्टा है कि अगर एक लाइट रे फोकस से पास होती है, अगर एक लाइट रे फोकस से पास होती है तो टकराने के बाद पैरेलल हो जाएगी। अगर एक लाइट रे फोकस से पास होती है तो टकराने के बाद वो पैरेलल हो जाएगी। ठीक है जी, ये बात ध्यान रखिएगा।
और इसी में ही अगर मैं अगला रूल बनाऊं कि अगर एक लाइट रे फोकस के तरफ जाती है, फोकस के तरफ जाती है, एरो पे ध्यान दें, अगर एक लाइट रे फोकस के तरफ जाती है तो टकराने के बाद पैरेलल हो जाएगी। अगर एक लाइट रे फोकस की तरफ जा रही है तो टकराने के बाद पैरेलल हो जाएगी। तो यहाँ पे ऐसा कुछ ये रूल बनेगा। इसके बाद रूल नंबर थ्री जो कि सबसे ज़्यादा इजी और मतलब इजी ही है मैं तो कहूँगा, यूज़ बहुत कम होगा, एक एक आध जगह पे यूज़ होगा, बट इजी बहुत है ये रूल, है ना। और ये सारे रूल हम देखने भी वाले हैं। अगर एक लाइट रे सी से पास होती है, अगर एक लाइट रे सी से पास होती है, यानी कि अगर एक light ray centre of curvature से पास होती है तो वहीं से वापस भी चली जाएगी। अगर एक light ray centre of curvature से पास होती है तो वहीं से ये लाइट रे वापस चली जाएगी, गई और सेम पाथ से टकरा के वापस आ गई। बिल्कुल यही रूल, ये रूल तो उसमें भी बिल्कुल सेम है कि अगर एक light ray centre of curvature की तरफ जा रही है, क्योंकि इसका तो पीछे है, तो टकरा के वहीं से वापस हो जाएगी। ठीक है जी, टकरा के वहीं से वापस। इसमें भी यही हुआ कि light ray centre of curvature से एक्चुअली में गई और वापस, क्योंकि इसका तो सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर है ना, लेकिन यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जाएगी और टकरा के वहीं से वापस हो जाएगी। कूल है, ओके, ठीक है। एंड रूल नंबर फोर, इसके लिए आपको डी की ज़रूरत पड़ेगी। अभी तो मैं रफली बना रहा हूँ, आप लोग इसे डी से बनाएंगे कि अगर एक लाइट रे पोल पे गिरती है, अगर एक लाइट रे पोल पे गिरती है तो एक एंगल आई बनाएगी, आपको डी से ये एंगल नापना होगा और उतना ही एंगल बना के डी से आपको एंगल नापना होगा और उतना ही एंगल बना के ये लाइट रे वापस चली जाएगी। एंगल आई बनाया, नापा, मान लो ये आया तीस degree, thirty one degree, thirty seven degree, thirty eight point five degree, जितना भी आया उतना ही एंगल नीचे की तरफ बना के लाइट रे जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो जितने एंगल पे गिरेगी एंगल आई होगा उतना ही एंगल आर बना के वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। और बिल्कुल एग्जैक्टली सेम रूल बनता है यहाँ पे भी। कैसे? अगर एक लाइट रे देखो पोल पे गिरी, अगेन सम एंगल आई बना के, तो एग्जैक्टली उतना ही एंगल आर, एग्जैक्टली उतना ही एंगल आर बना के लाइट रे जो है वो चली जाएगी। डी से नापना होगा ये एंगल, ठीक है जी। तो ये हमारे पास चार रूल्स हुए और इन चार रूल्स को हम यूज करके इमेज फॉर्मेशन करेंगे। हमने अभी ये चार रूल्स पढ़े हैं, इन चार रूल्स को पहले मैं आपको दिखाऊंगा। इसके लिए हमें बिल्कुल यहाँ पे टेबल पे पास से कैमरे से देखना होगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो वाला कैमरा तो आपको नहीं दिखाएगा। और हम इन चार में से मोस्ट ऑफ द रूल्स को देख के पहले विजुअलाइज करते हैं कि ये रूल्स एक्चुअली में दिखते भी हैं कि नहीं, और उसके बाद हम बात करेंगे कि इमेज फॉर्मेशन कैसे होगी। तो सबसे पहले हम इन चार रूल्स को देखेंगे और उसके बाद हम इमेज फॉर्मेशन, और जैसे हम इन रूल्स को देख लें, पहले आप पहले देखते हैं, लाइट बंद करते हैं, फिर इसको आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, आई होप आपने समझे रूल्स को देखा और हमने इसके ऊपर काम किया। अब थोड़ा सा और विजुलाइज हुए। अब हमें क्या करना है, मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इन चारों रूल्स को एक बार अपने रजिस्टर में बना लो। देखो अगर आप चाहते हो कि जीवन भर ये वन शॉट आपके दिमाग में घुस जाए तो मैं जो कह रहा हूँ उसकी बात समझ लो यार, ठीक है ना। इतनी बात मान के वन शॉट देखने आए हो तो एटलीस्ट उस बातों को फॉलो भी करना। अब मैं क्या कह रहा हूँ, आप वीडियो को ना पॉज करके ये सारे रूल्स यानी कनकेव के चारों रूल्स और कन्वेक्स के चारों रूल्स एक बारी अपने रजिस्टर में ड्रॉ कर लो, उसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चाहे मैं पीछे तो कर ही लोगे ना, इन चारों को रोक के बना लो और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, प्लीज़। हाँ जी, तो रूल्स को देखने के लिए मेरे पास अभी हाथ में concave mirror है। अब इस concave mirror में हम लोग क्या देखने वाले हैं, थोड़ा ध्यान से सुनना होगा। अगर मैं इस concave mirror में ये ये मेरे हाथ में concave mirror है, अगर ये पैरेलल लाइट जाएगी तो पैरेलल लाइट फोकस है। जब मैं इस लाइट को मिरर पे मारूंगा, अपने सामने आप रूल फर्स्ट खोल के रखिएगा, आपको एग्जैक्टली रूल फर्स्ट यहाँ पे दिखने वाला है, बस फोकस आपको इमेजिन करना होगा। तो ये हमारे पास पैरेलल लाइट रे जा रही है, जैसे ही पैरेलल लाइट रे मिरर पे गिरेगी, ये पैरेलल लाइट रे गिरी, देखो ये फोकस से पास हो गई, पैरेलल जाने वाली लाइट रे फोकस से पास हो गई, ये पैरेलल जाने वाली लाइट रे फोकस से पास हो गई, तो यहाँ कहीं इसका फोकस हो गया। तो पैरेलल जाने वाले, आप अगर रूल नंबर वन को खोलेंगे तो एग्जैक्टली आपको रूल वन ऐसा दिखेगा ना, पैरेलल जाने वाली लाइट रे फोकस से पास हो गई। अब मैं उल्टा करने जा रहा हूँ, अब मैं लाइट रे को फोकस से पास कराऊंगा, फोकस से पास कराऊंगा तो लाइट रे पैरेलल हो जाएगी, फोकस से पास कराऊंगा तो लाइट रे पैरेलल हो जाएगी। अब थोड़ा पीछे ले जाऊं और लाइट रे को अगर सी से पास कराऊं, लाइट रे को, तो देखो अगर मैं लाइट रे को सी से पास कराता हूं तो लाइट रे वहीं से वापस चली जाएगी। एक सेकेंड, ये अगर एक लाइट रे को सी से पास कराऊंगा तो लगभग लगभग वहीं से वापस चली जाएगी। और पोल पे तो आपको पता ही है, पोल पे गिरूंगा, एंगल आई बढ़ाऊंगा, एंगल आई बढ़ाऊंगा तो एंगल आर बढ़ेगा, एंगल आई बढ़ाऊंगा तो एंगल आर बढ़ेगा। तो ये हमारे चार रूल्स हुए concave mirror के लिए। अब convex mirror के लिए बाकी तो रूल लगभग सेम है। आपको मैं पहला रूल दिखा दूं, कन्वेक्स का पहला रूल खोल के रखिए, क्योंकि पैरेलल जाने वाली लाइट रे ऐसे डाइवर्ज हो जाती है। तो ये लाइट रे पैरेलल जा रही है तो पैरेलल जाने वाली लाइट रे देखो ऊपर की तरफ डाइवर्ज हो गई। कन्वेक्स में क्या हुआ था, पैरेलल जाने वाली फोकस की तरफ पास हो गई थी। यहाँ पे क्या होगा, पैरेलल जाने वाली लाइट रे जो है वो डाइवर्ज हो जाएगी, क्योंकि आपको पता ही है कन्वेक्स लेंस है। अब कन्वेक्स लेंस में लाइट जो है वो डाइवर्ज हो जाती है। तो ये हमारे कनकेव और कन्वेक्स लेंस का खेल जो है वो रूल का होता है बच्चों। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। और अब आई होप आपने रूल्स जो हैं वो समझ लिए हैं। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, हम इमेज फॉर्म करेंगे, लेकिन ध्यान रहे हम चार में से कोई भी दो रूल्स लगा के इमेज को फॉर्म करने वाले हैं। मतलब धीरे धीरे आपको समझ में आएगा। एक बहुत सिंपल सा लॉजिक लगाइएगा। रे डायग्राम अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आपको थोड़ी सी शुरुआत के एक दो डायग्राम्स में दिक्कत आएगी, दिक्कत भी नहीं कहूँगा, आपको नया सा लगेगा। बट जैसे जैसे हम आगे डायग्राम्स बढ़ाते चले जाएंगे, चीज़ें आपके लिए आसान होती चली जाएंगी। पहली बात। दूसरी बात ध्यान रखने वाली ये है कि हमने अभी चार रूल्स पढ़े, चार कनकेव के लिए, चार कन्वेक्स के लिए। अब हमें ऑब्जेक्ट को अलग-अलग जगह पे रख के इमेज को फॉर्म करना है और चार में से कोई भी दो रूल लगाने हैं। और दो रूल लगाने के बाद जब लाइट रे रिफ्लेक्ट हो जाएगी मिरर से, जहां जाके वो मिलेगी वो हमें ऑब्जेक्ट की पोजीशन, ऑब्जेक्ट की इमेज की पोजीशन देगा। जैसे कि सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं image formation for concave mirror. अब concave mirror में जो इमेज फॉर्मेशन है उसके हमें छह अलग-अलग केसेस जो है वो पढ़ने हैं, सिक्स डिफरेंट केसेस। अब सिक्स डिफरेंट केसेस कौन-कौन से हैं? जैसे कि हम सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट को रखेंगे, हमारे पास जो सबसे पहले ऑब्जेक्ट होगा वो कौन सी पोजीशन पे होगा, यानी कि हम ऑब्जेक्ट को पहले पोल और फोकस के बीच में कहीं भी रख देंगे। ऑब्जेक्ट होगा बिटवीन पोल एंड फोकस कहीं पे भी, ठीक है जी। सेकंड केस हमारा होगा जब हम ऑब्जेक्ट को फोकस पे रख देंगे, एट फोकस, ठीक है जी। थर्ड हमारा जो केस होगा वो होगा जब ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में कहीं पे होगा, यानी कि बिटवीन सी एंड एफ कहीं पे भी इनके बीच में कहीं पे होगा। फिर फोर्थ केस होगा जब ऑब्जेक्ट हमारा एट सी आ जाएगा, ऑब्जेक्ट आ जाएगा हमारा एट सी, यानी सी के ऊपर आ जाएगा। इसके बाद अगला केस होगा बियॉन्ड सी, यानी जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो सी के पीछे जो है वो चला जाएगा। और लास्ट केस होगा हमारा जहां हमारा ऑब्जेक्ट एट इनफाइनाइट चला जाएगा। अब यहाँ पे मैं डायग्राम शुरू करने से पहले एक बात करना चाहूँगा। ये जो छह केसेस हैं हमारे, इन छह केसेस में हमें अलग-अलग तरीके से रूल लगा के इमेज फॉर्मेशन करना है। बट कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। ये रे डायग्राम्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? इस चैप्टर की सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये क्यों है? फर्स्ट है न्यूमेरिकल, है ना। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये क्यों है? क्योंकि अगर आपने मान लो, देखो एक तो सीधा सीधा एग्जाम में रे डायग्राम ही आते हैं, मतलब एक तो ये टॉपिक सीधा ही आएगा, तो ये वैसे इंपॉर्टेंट हो गया। सेकेंडली ये जो टॉपिक है वो एग्जाम में आपकी मदद करेगा यूजेस। आज हम मिरर के यूजेस पढ़ेंगे, बट मेरा यकीन मानिएगा अगर आपको रे डायग्राम नहीं आते हैं तो आप यूजेस भी नहीं पढ़ पाओगे। एंड तीसरी चीज, न्यूमेरिकल्स में कब किस चीज को पॉजिटिव लेना है, कब किस चीज को नेगेटिव लेना है, जिसको हम साइन कन्वेंशन बोलेंगे, ये टॉपिक भी आप नहीं समझ पाओगे अगर आपको रे डायग्राम। तो रे डायग्राम अल्टीमेटली अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है, ठीक है। अब क्योंकि इसके छह केस हैं जहां पे हमें ऑब्जेक्ट को अलग-अलग जगह रखना है, चलो एक सवाल पूछता हूँ। मान लेते हैं आप में से कोई ऐसा बच्चा है जिसने आज तक let us suppose रायता नहीं खाया है, ठीक है ना। मान लो आप में से किसी ने आज तक कभी रायता नहीं खाया है, वैसे तो बड़ी प्यारी चीज़ होती है ये, बट अगर आपने कभी रायता नहीं खाया है तो मैं आपको अगर पहली बार रायता खिलाने जा रहा हूँ तो मैं आपको घी का रायता तो शायद नहीं खिलाऊंगा, मैं आपको प्याज टमाटर का रायता तो शायद नहीं खिलाऊंगा और शायद पाइनएप्पल का भी नहीं खिलाऊंगा, क्योंकि ये कुछ को पसंद आएंगे कुछ को नहीं। मैं शुरुआत करूंगा एक ऐसे से जो बहुत सिंपल सा हो, लाइक सिर्फ उसमें नमक डला हो, उसमें काली मिर्च डली हो और थोड़ा सा जीरा पाउडर डला हो। I guess ये वाला रायता मैं आपको खिलाना चाहूँगा क्योंकि ये सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ रायता है। क्योंकि अगर मैं पहले ही आपको घी का रायता खिला दूंगा तो शायद आपको नफरत हो जाए और आप बाकी सारे ट्राई भी ना करो। गहरी बात बोली है मैंने, बिल्कुल ऐसे ही ध्यान रखिएगा। यहाँ पे भी मैं आपको ए या बी या ऐसे लाइन वाइज केसेस नहीं कराने वाला हूँ, क्योंकि अगर मैंने शुरुआत ही कहाँ से करा दी इस वाले केस से तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो इसीलिए कराऊंगा मैं छः के छः केस। हम ऑब्जेक्ट को एक बार इसके बीच में रखेंगे, फिर इस पे रखेंगे, फिर इसके बीच में रखेंगे, फिर इस पे रखेंगे, फिर इसके पीछे, सारे केस करने हैं करने तो। लेकिन हम मैं आपको पहले कौन सा कराऊंगा, तो आंसर है सबसे पहले मैं आपको कराऊंगा जब ऑब्जेक्ट चला जाएगा सी और एफ के बीच में कहीं पे भी चला जाएगा। पहले मैं आपको ये केस कराऊं, ठीक है। अब हमें अपना ऑब्जेक्ट जो है वो खड़ा करना है, तो सी और एफ के बीच में हमने अपना ऑब्जेक्ट ये खड़ा कर दिया जिसका नाम मैंने दे दिया ए बी, ठीक है। ऑब्जेक्ट का सर हो गया ए और पैर हो गए बी। अब ऑब्जेक्ट की जो लंबाई है ये तो आप सबको पता है, प्रिंसिपल एक्सेस छः सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर ना। आ, ये जो ऑब्जेक्ट की लंबाई है, ऊंचाई है, ये हम लोग कितनी रखने वाले हैं, तो आंसर है एक से लेकर डेढ़ सेंटीमीटर। इससे बड़ा मत करना, प्रॉब्लम हो जाएगी। प्रॉब्लम क्या हो जाएगी आ, वो आप खुद समझ जाओगे, लेकिन प्रॉब्लम क्यों है, ऑब्जेक्ट बड़ा करने में दिक्कत क्या है, इसका रीज़न आपको ट्वेल्थ में जाके समझ में आएगा। बट सलाह ये है, मानना ना मानना आपकी मर्जी है, कि ऑब्जेक्ट डेढ़ सेंटीमीटर से या उतना ही या उससे छोटा ही लो, एक लो, दो पे भी मत ही जाना मैं तो कहूँगा, ठीक है। अब हमारे पास चार रूल्स थे, तो चार में से हम कोई भी दो रूल लगाएंगे। मैं पहला लगा रहा हूँ। अच्छा, लाइट रे हम इसके सर से निकालेंगे, हेड से, अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसका हेड है मान लो। तो पहला रूल है कि अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो पैरेलल जाने वाली लाइट रे फोकस से पास हो जाएगी। ये मैंने पहला रूल लगाया। अब मैं दूसरा रूल लगाऊंगा, और दूसरा रूल मैं कौन सा लगाऊंगा, ये चार में से मैंने एक तो लगा दिया, अब मैं बाकी तीनों में से कौन सा लगाता हूँ, इससे मेरी इमेज फॉर्मेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जो रूल लगाना मेरे लिए कन्वीनियंट होगा, ईजी होगा, वो रूल मैं लगाऊंगा, ठीक है जी। होगा क्या, अगर मैं सी वाला रूल लगाता हूँ तो मेरे लिए डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि मिरर इतना बड़ा नहीं है। तो मैं यहाँ पे एफ वाला रूल लगा रहा हूँ कि लाइट रे अगर फोकस से जाएगी तो टकराने के बाद पैरेलल हो जाएगी। और ध्यान दें, जब लाइट रिफ्लेक्ट हो जाएगी तो रिफ्लेक्ट होने के बाद वो कहाँ पे जाके मिलेंगी, ये हमारे इमेज को फॉर्म करेगा। ठीक है जी, आप समझे। जैसे लाइट रे फोकस से गई तो फोकस से जाने के बाद जो लाइट रेज होती हैं वो पैरेलल हो जाती हैं। फोकस से जाने के बाद जो लाइट रेज होती हैं वो पैरेलल हो जाती हैं। तो लाइट रे आफ्टर Reflection यहाँ पे जो है वो जाके मिल रही हैं, अगर आप देख सकें तो, है ना भाई। लाइट रे, ये तो मैं प्रिंसिपल एक्सिस को एक्सटेंड कर रहा हूँ। तो हमने क्या किया, पहला रूल लगाया पैरेलल जाएगी फोकस से पास और फोकस से जाएगी तो पैरेलल, तो यहाँ जाके मिल गए। तो ये हमारी इमेज बन गई ए डैश और बी डैश, यानी कि आप देख सकते हो कि जो हमारी इमेज फॉर्म हुई है वो उल्टी इमेज फॉर्म हुई है। ठीक है, अब हमें हमारी इमेज के बारे में तीन चीज़ें हमेशा लिखनी होंगी, जो कि एक है नेचर, एक है उसकी पोजीशन और एक है उसका साइज। ये तीन चीज़ें हमने इमेज के रिस्पेक्ट से लिखनी है, उसका नेचर, उसकी पोजीशन और उसका साइज। अब अगर बात करें उसके नेचर के बारे में, नेचर के बारे में उसके, तो ये जो इमेज फॉर्म हो रही है ये असली में फॉर्म हो रही है नकली में, मतलब ये जो लाइट रेज यहाँ मिल रही हैं क्या ये एक्चुअली मिल रही है? तो आंसर है येस। जब भी इमेज मिरर के फ्रंट में मिलेगी वो हमेशा रियल होगी। याद करो मैंने आपको बताया था कि हम रियल इमेज की नई वाली डेफिनेशन पढ़ेंगे। अभी तक हम रियल इमेज को बोल रहे थे ऐसी इमेज जो प्रोजेक्टर पे बन सकती है, लेकिन अब हमारे लिए रियल इमेज कौन सी है? ऐसी इमेज जो मिरर के फ्रंट में बनती है। ये परिभाषा पीछे भी लिखी हुई थी, आप जाके चेक करेंगे। ऐसी इमेज जो मिरर के फ्रंट में बनती है उसको रियल बोलते हैं। और अभी हम देखेंगे ऐसी इमेज जो मिरर के पीछे बनती है और हम देखेंगे वो एक्चुअली में मिलेगी नहीं, हम ज़बरदस्ती बनाएंगे उसको, वो इमेज वर्चुअल होगी। तो ये इमेज एक तो रियल है और रियल के साथ साथ आप देख सकते हैं कि ये इन्वर्टेड यानी कि उल्टी भी है, है ना भाई। अच्छा, पोजीशन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि जो इमेज है वो सी के पीछे है, सी के पीछे है तो इसको हम बोलेंगे बियॉन्ड सी। हमेशा सी के पीछे ही बनेगी, इधर उधर हो सकते हैं लेकिन रहेगी वो सी के पीछे ही। और साइज में आप देख सकते हैं इमेज बड़ी है तो बड़ी इमेज को हम कह देते हैं मैग्नीफाइड इमेज, है ना। बड़ी इमेज को हम लोग कह देते हैं मैग्नीफाइड इमेज, ओके, ठीक है। तो ये पहला केस हमने पढ़ा which is actually C case, but धीरे धीरे हम सारे ही केस पढ़ेंगे। अब अगला केस जहां पे हम ऑब्जेक्ट को सी पे ले जाएंगे, यानी एट सी, ऑब्जेक्ट को हम सी पे ले जाएंगे। तो ये मेरा ऑब्जेक्ट है और ये सबसे इंपॉर्टेंट केसेस में से एक है, मैं आपको बताऊंगा अभी क्यों। अगेन दो रूल लगाऊंगा, पैरेलल जाने वाली लाइट रे फोकस से पास हो जाएगी, पैरेलल जाने वाली लाइट रे फोकस से पास हो जाएगी। सेकेंड रूल, फोकस से जाने वाली लाइट रे पैरेलल हो जाएगी, फोकस से जाने वाली लाइट रे पैरेलल हो जाएगी। अब अगर ऐसा होगा तो कमाल की बात देखने की ये होगी कि लाइट रे आफ्टर Reflection सीधा सी के नीचे ही मिलेंगे, ए डैश B dash. दोबारा से कौन कौन से दो रूल लगाए? पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास, फोकस से जाएगी तो पैरेलल। मैं कोई भी और दो रूल लगा सकता हूँ, ये मेरी चॉइस है, मैंने यहाँ पे दो लगाए। इससे जो मेरी इमेज बनी वो हमेशा, चाहे आप कोई भी दो रूल लगाओ, इमेज हमेशा सी के नीचे ही मिलेगी। और कमाल की बात है, सेम साइज की इमेज एग्जैक्टली सेम साइज की होगी और एग्जैक्टली सी के नीचे ही होगी। तो इसलिए यहाँ पे इसका नेचर, पोजीशन, साइज अगर हम लिखें, नेचर, पोजीशन और साइज अगर हम लिखें तो नेचर में एक्चुअली में मिली है तो रियल है, उल्टी है तो आप देख सकते हैं इन्वर्टेड भी है। पोजीशन की बात करें तो सी पे है एग्जैक्टली तो एट सी, और साइज की बात करें तो अगेन सेम साइज है, ना इमेज बड़ी यानी कि मैग्नीफाइड है और ना ही इमेज छोटी यानी कि डिमिनिश्ड है। ओके बच्चों, तो इस तरीके से यहाँ पे हमारी इमेज जो है वो फॉर्म हो जाती है। डन है, ओके। अब इसके बाद हम चलते हैं बियॉन्ड सी, ठीक है, बियॉन्ड सी चलते हैं। ये तीन केस पहले कर रहे हैं। बियॉन्ड सी का मतलब है हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो सी के पीछे चला गया। अब कहीं भी ले जाओ, आपकी चॉइस है, सी के पीछे होना चाहिए। तो यहाँ पे भी दो रूल लगा रहे हैं, पैरेलल जाएगी तो कहाँ से पास हो जाएगी भाई, फोकस से। और अगला रूल लगा रहे हैं कि लाइट रे अगर फोकस से जाएगी तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो पैरेलल हो जाएगी, और इस वजह से हमारी जो इमेज फॉर्म होगी वो सी और एफ के बीच में, ए डैश बी डैश, और हमारी जो इमेज फॉर्म हो रही है आप देख सकते हैं वो सी और एफ के बीच में हो रही है। क्या हम जो ये कर रहे हैं बिटवीन सी एंड एफ बन रही है, क्या ये हमेशा सी और एफ के बीच में बनेगी? अगर ऑब्जेक्ट हमारा सी के पीछे है तो आंसर है यस, बिल्कुल हमेशा इमेज सी और एफ के बीच में ही बनेगी। हाँ, अगर आप ऑब्जेक्ट को थोड़ा और दूर लेके जाते हो तो इमेज थोड़ा इधर हो जाएगी, थोड़ा इधर हो जाएगी, लेकिन रहेगी वो सी और एफ के बीच में, चाहे आप कुछ भी कर लो, करके देख लेना। चाहे आप इमेज को, ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा पीछे लेके जाओ और लेके जाओ, हमेशा इमेज सी और एफ के बीच में बनेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। ठीक है जी। साइज में इमेज छोटी बनेगी अगर आप देखो तो, तो डिमिनिश्ड है, भले ही आपको देखने में शायद सेम साइज की लग रही हो, बट आप जब एक्यूरेसी से बनाओगे तो वो छोटी होगी। पोजीशन की बात करें तो बिटवीन सी एंड एफ, चाहे कुछ भी हो जाए। और अगेन नेचर की बात करें तो असली में मिल रही है क्योंकि फ्रंट में है, और उल्टी है तो इन्वर्टेड। अब तक हो सकता है आपके दिमाग में एक टॉपिक आ गया हो कि यार क्या रियल के साथ हमेशा इन्वर्टेड होता है, तो आंसर है टेंथ क्लास में इट इज़ येस, ऐसा ही होता है। जब भी इमेज रियल होगी, चाहे मिरर हो चाहे आगे जाके लेंस आएंगे, जब भी इमेज रियल होगी वो हमेशा इन्वर्टेड भी होगी। और ऐसे ही जब इमेज वर्चुअल होगी तो वो इरेक्ट भी होगी, लेकिन only in only tenth class. Twelfth class में आप देखोगे जब हम एक से ज़्यादा लेंसेज इस्तेमाल करेंगे तो वहाँ पे रियल इमेज इन्वर्टेड भी हो सकती है, बट टेंथ तक आप ऐसा कह सकते हो कि real image is always inverted and virtual image is always correct in tenth class. ठीक है ना।
तो ये हुआ। अब ये तीन केस हमने पढ़े। अब हम इतना पढ़ चुके हैं कि हम अलग अलग केसेस को पढ़ सकें, जैसे कि एट फोकस और बिटवीन पी एन एफ। अब ये केस बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है, आओ ज़रा समझाता हूँ। छः केस हमें पढ़ने हैं और छः केस में ये इकलौता ऐसा केस है जहाँ पे इमेज जो है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट होती है, बाकी सब में रियल एंड इन्वर्टेड। अभी जब ये केस हो जाएंगे तो मैं आपको इस मिरर की मदद से दिखा, क्योंकि इधर से ये कनकेव है, इधर से प्लेन है, अभी दिखाऊंगा आपको, लेकिन इस मिरर की मदद से मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे ये इकलौता ऐसा केस है जहाँ पे इमेज जो है वो पोल और फोकस के जब बीच में रखते हैं ऑब्जेक्ट को तो इमेज जो है वो वर्चुअल और इरेक्ट बनती है। आओ ज़रा देखें। तो यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट को रख रहा हूँ, ऑब्जेक्ट मेरा ये रहा A B. Between P and F का मतलब ये नहीं है कि एग्जैक्टली बिटवीन ही रखना है, आसपास बीच में कहीं पे भी रख सकते हैं। अब सुनने वाली बात क्या है, मोस्ट ऑफ द बच्चे, इवन हमारी किताबें भी ये रूल गलत लगाती हैं। क्या मैं यहाँ पे पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास हो जाएगी वाला रूल लगा सकता हूँ? तो आंसर है नहीं लगा सकता। क्यों? क्योंकि पैरेलल अगर गई तो ये फोकस से पास कैसे होगी, हमारा जो ऑब्जेक्ट है वही हमारी लाइट रे को रोक देगा। तो इसलिए यहाँ पे ये वाला रूल ना लगा के एक तो हम सी वाला रूल लगाएंगे कि अगर एक लाइट रे सी से जा रही हो तो वहीं से वापस चली जाएगी। अगर एक लाइट रे सी से सी से भी पास करानी है और हेड से भी, अगर एक लाइट रे सी की तरफ जा रही हो तो वहीं से वापस। और अगला रूल जो हम यहाँ लगाने वाले हैं वो लगाने वाले हैं एंगल ऑफ आई और एंगल ऑफ आर वाला, है ना, कि अगर एक लाइट रे पोल पे गिरेगी तो ये एंगल आपको बच्चों डी से नापना होगा ध्यान से बहुत, और उतना ही एंगल डी से नीचे भी नापना होगा, तो एंगल आर से चली जाएगी। अब कमाल की बात क्या है देखिए कि ये जो लाइट रेज हैं आप देख सकते हैं कि ये फैल रही हैं, यानी कि ये तो दूर जा रही हैं, तो ये मिलने वाली तो है नहीं। लेकिन अगर मैं इस लाइट रे को पीछे खींचता हूँ स्केल से डॉटेड लाइन, अगर मैं इस लाइन को पीछे खींचता हूँ और इस लाइट को भी पीछे खींचता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये लाइट रेज यहाँ जाके मिल जाती है ना। इसको मैं थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ, एक सेकेंड दे दो, थोड़ा सा इसको एक्सटेंड कर देते हैं ना, कि नहीं, हम्म ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो लाइट रे हैं वो मिलती हुई अपीयर हो रही है, मिल नहीं रही हैं क्योंकि वो मिल तो रही नहीं है। तो हमने उसको जब यहाँ से देखेंगे, यहाँ से देखेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि लाइट रे इधर एक्चुअली से आ रही है ना। तो ये हमारा जो ऑब्जेक्ट का मुंडी है वो ऊपर है, पैर तो हमेशा नीचे ही है। तो ये हमारी ए डैश, और बी डैश करके इमेज बनेगी। अब ये शुरुआत में अगर मैं केस करवा देता तो आप समझते नहीं कि ये वर्चुअल क्यों हो रही है, डॉटेड लाइन क्या है, एक्चुअली में नहीं मिल रही, इसलिए मैंने इस केस को रोका। बट ठीक है, बात समझ में आती है हमें। तो यहाँ पे भी हमें इसके बारे में तीन बातें लिखनी होंगी, एक तो इसका नेचर, एक तो इसकी पोजीशन और एक इसका साइज। ठीक है जी, चलो बहुत देर से सवाल नहीं पूछा। टाइम स्टैम्प देखो, ध्यान से टाइम स्टैम्प देखो और टाइम स्टैम्प देख के मुझे बताओ इसका नेचर, पोजीशन और साइज। प्लीज़ टाइम स्टैम्प ज़रूर लिख देना, अदरवाइज मेरे लिए जानना बड़ा मुश्किल हो जाएगी कौन से क्वेश्चन का आंसर आपने लिखा है। हम्म, टाइम स्टैम्प दे दो और बताओ इसका नेचर, पोजीशन और साइज। आई होप आपने जो है ये कर लिया है, है ना। अब नेचर में आपने पक्की बात जो है वो लिखा होगा वर्चुअल। वर्चुअल लिखने के दो रीज़न हैं। पहला, मिरर, अ, के पीछे इमेज बनी है और जब भी इमेज मिरर के पीछे बनती है, मैंने आपको बताया वो वर्चुअल होगी। साथ ही साथ वर्चुअल मतलब नकली होता है, तो हमने यहाँ पे इमेज को डॉटेड लाइन से मिलाया, वो एक्चुअली में मिली नहीं है, हमें, हमें मिलती हुई नज़र आ रही है, हमने उसको इमेजिनरी तरीके से मिला है, प्लस वो सीधी है, है ना। और मैंने आपको ये भी बताया कि टेंथ क्लास में इरेक्ट के साथ हमेशा वर्चुअल भी आएगा, बट वो रीज़न सही नहीं है। सही रीज़न ये है कि मिरर के पीछे है या फिर डॉटेड लाइन से बनाई गई है। पोजीशन की बात करें तो बिहाइंड मिरर, बिहाइंड मिरर, और साइज़ की बात करें तो आप कह सकते हैं मैग्नीफाइड है, काफ़ी बड़ी है तो हाईली मैग्नीफाइड भी लिख सकते हो, बट मैग्नीफाइड से भी चल जाएगा। अभी मैं आपको छः के छः के छः केस के बाद दिखाऊंगा इस मिरर से कि कैसे इमेज जब तक आप फोकस के पीछे हो तो वो रियल और इन्वर्टेड है, लेकिन जैसे ही पोल और फोकस के बीच में आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा तो इमेज वर्चुअल और इरेक्ट और सबसे बड़ी बात मैग्नीफाइड भी हो ही जाएगी। ठीक है, तो ये हमारा ए केस हो गया। अब बी केस थोड़ा सा घटिया केस है, इसलिए इसको मैंने एंड तक बचा के रखा हुआ है। और इस केस में क्या है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो ए बी फोकस पे पड़ा हुआ है। अब यहाँ पे जो दो रूल लगाएंगे वो है कि पैरेलल जाएगी और फोकस से, यहाँ से पास हो सकती है फोकस से क्योंकि हम फोकस पे हैं तो ऑब्जेक्ट रोकने वाला नहीं है ना। और दूसरा रूल आप पोल वाला, अच्छा यहाँ पे आप वाला रूल नहीं लगा सकते कि फोकस से जा रही है तो पैरेलल, क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट खुद ही फोकस पे पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हम सी वाला रूल भी लगा सकते हैं या चाहे तो हम पोल वाला रूल भी लगा सकते हैं कि अगर एक लाइट रे पोल पे गिरी एंगल आई बना के, तो सेम एंगल बना के आर, सेम एंगल आर बना के वापस चली जाएगी। और कमाल की बात आप देखेंगे कि आपकी जो रेज हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन वो पैरेलल हो जाएंगी। आप ये देख सकते हैं कि जो आपकी रेज हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन वो एक्चुअली में पैरेलल हो जाएंगी। अब पैरेलल होने वाली लाइट रेज कहीं पे भी नहीं, आप सबको पता है पैरेलल रेज की परिभाषा ही ये है कि पैरेलल रेज कभी भी मिलती नहीं है, वो किसी भी पॉइंट पे जाके मिलेंगी नहीं।
अब क्योंकि ये कहीं नहीं मिलेंगी तो देखा जाए तो एक्चुअली में इमेज तो फॉर्म होगी ही नहीं, बट हमने, हमारी पढ़ाई ने ऐसा एज्यूम कर लिया है कि ये यहाँ जाके इनफाइनाइट पे मिलेंगे, ऑल्दो ये कहीं नहीं मिलेंगे, बट हमने ऐसा एज्यूम कर लिया, ये एज्यूम्ड बात है, इसके ऊपर कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए। ये एज्यूम्ड है कि ये इनफाइनाइट पे जाके मिलेंगे, ऑल्दो ये कहीं मिल नहीं रहे हैं, ठीक है ना। अब अगर ऐसा है तो हमें इसके बारे में तीन बातें लिखनी है, अगेन नेचर, पोजीशन और साइज। अब इसका नेचर, पोजीशन, साइज में पोजीशन तो बहुत ही ईजी है, which is at infinite, image कहीं बन नहीं रही है तो हमने मान लिया कि एट इनफाइनाइट। अब क्योंकि हमने ये एज्यूम किया है कि ये इस साइड मिलेगी, ये एज्यूम किया है कि ये इस साइड मिलेगी, तो रियल एंड इन्वर्टेड हो जाएगा, समझ गए, क्योंकि हमने ऐसा एज्यूम किया है। और साइज की बात करें, मान लो अगर ये उधर बहुत दूर जाके भी मिलती है तो ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है, और बहुत दूर जाके भी मिलती है, बहुत दूर जाके भी मिलती है, तो जो हमारी इमेज होगी वो मैग्नीफाइड होगी, काफ़ी ज़्यादा मैग्नीफाइड होगी, है ना, काफ़ी ज़्यादा मैग्नीफाइड होगी। तो आप इसको हाईली मैग्नीफाइड भी लिख सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से आप कह सकते हो बच्चों कि जो हमारी फोकस वाला केस है वो एक अच्छा केस नहीं है, इसलिए मैंने इसको एंड तक जो है वो थोड़ा सा बचा के रखा है। ओके डन है। और इसके बाद हमारा लास्ट केस बचता है जो कि अगेन एक घटिया ही केस है, इसलिए उसको बचा के रखा था, और वो है कि जब हमारा ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे चला जाए। अब आप मुझे बताओ, अगर आपका ऑब्जेक्ट ही इन्फानाइट पे है तो इसका मतलब है वो दिखेगा थोड़ी ना, वो कहीं है ही नहीं। ऑब्जेक्ट इन्फानाइट का मतलब है वो नहीं है कहीं, इन्फानाइट पे दिख ही नहीं रहा है। और एक बात हमेशा ध्यान रखना, जब भी ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे होगा तो लाइट रेज हमेशा पैरेलल आएंगी। आप चाहो तो ये पॉइंट कहीं पे लिख सकते हो, light rays always incident parallelly, light rays always incident parallelly if object is at infinite. Light rays always incident parallelly if object is at infinite. अगर ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे है तो लाइट रेज हमेशा पैरेलल जो है वो गिरेंगी। अब अगर ऐसा है कि लाइट रे अगर पैरेलल गिरेंगे तो यहाँ तो एक ही रूल लगेगा, दूसरा तो कोई रूल ही नहीं लग सकता, क्योंकि अगर लाइट रे पैरेलल होती हैं, अगर लाइट रेज पैरेलल होती हैं तो वो लाइट रेज कहाँ जाके मिलती हैं आप सबको पता है, पैरेलल जाने वाली लाइट रेज फोकस पे जाके मिलती हैं। यस, तो यहाँ पे इधर जाके लाइट रेज मिल जाएंगी, ये तो हम पहले भी बना चुके हैं। इसका मतलब है हमारी जो इमेज फॉर्म हो जाएगी वो यहाँ पे छोटी सी डॉट फॉर्म में इमेज फॉर्म होगी। ऐसी इमेज को हम पॉइंट साइज्ड इमेज कहते हैं। तो इसका नेचर, पोजीशन और साइज, तो नेचर तो रियल है क्योंकि इस साइड है, क्योंकि इस साइड है तो रियल है। अब सच बोलूं तो क्योंकि एक पॉइंट साइज है, क्योंकि एक पॉइंट साइज है, देखो यार आप ये हो और आपकी शीशे में इमेज ऐसी बनती है तो आप कहोगे ये है इरेक्ट, है ना। लेकिन अगर आपकी शीशे में इमेज जो है वो ऐसी बनने के बजाय ऐसी बने कि भैया है ना, मान लो यार ऐसे, तो ये हो जाएगी इन्वर्टेड, है ना। लेकिन अगर आपकी शीशे में कोई ऐसी इमेज बनती है जो कि एक डॉट होती है, तो वो इन्वर्टेड है या इरेक्ट है वो नहीं पता चलेगा। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट यहाँ पे रियल के साथ कुछ भी नहीं आना चाहिए, बट क्योंकि मैंने आपको बोला टेंथ क्लास है और रियल के साथ हमेशा इन्वर्ट आता है, तो हमारी खुद की किताबों ने रियल के साथ इन्वर्टेड लिखा हुआ है, पर मेरा ऐसा मानना है कि नहीं होना चाहिए, बट ठीक है। पोजीशन की बात करें तो इसकी जो पोजीशन है वो फोकस पे है, एट फोकस। और साइज़ की बात करें तो पॉइंट साइज़, जिसको आप हाईली डिमिनिश्ड या बहुत ज़्यादा छोटा भी कह सकते हो, हाईली डिमिनिश्ड यानी कि वेरी वेरी स्मॉल, या फिर एक बूंद यानी एक डॉट की फॉर्म में विच इज़ पॉइंट साइज, ठीक है। तो ये छः केस हमारे पास हुए फॉर concave mirror. और इन concave mirror के छः केसेस में आई होप आप ये बात सीखे कि कहीं पे भी ऑब्जेक्ट को रख दिया जाए, ऑब्जेक्ट हमारा कहीं पे भी पड़ा हो, जो इमेज है वो रियल और इन्वर्टेड बनेगी, सिवाय एक केस के जब ऑब्जेक्ट को हम पोल और फोकस के बीच में रखते हैं। तो जब भी हम ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रखते हैं तो इमेज जो है वो वर्चुअल और इरेक्ट बनती है। आओ इस मोबाइल, क्योंकि ये मैं इस कैमरा से नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इसकी लाइट सेटिंग्स अलग हैं, आओ इस मोबाइल के थ्रू एक बार देखते हैं इस कैमरा से और इस मिरर से कि कैसे ये एक वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है जब पोल और फोकस के बीच में हो, अदरवाइज इसकी इमेज रियल और इन्वर्टेड रहती है। आओ ज़रा देखते हैं।
तो ये अभी तो हमारे पास प्लेन मिरर है। अगर मैं प्लेन मिरर के पास जाता हूँ या दूर आता हूँ इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये प्लेन मिरर है। लेकिन अगर हम इसको उल्टा करें, एक बार इसको उल्टा कर दीजिए, इसके पीछे हमारे पास concave mirror है। आई होप आपको थोड़ा सा, अभी क्योंकि मैं बहुत दूर हूँ तो शायद आपको दिख रहा हो, एक सेकेंड, हाँ, तो आई होप अभी मैं आपको इसमें उल्टा नज़र आ रहा हूँ और इमेज अच्छी भी नहीं है क्योंकि ये रियल और इन्वर्टेड है, क्योंकि मैं इसके फोकस से अभी पीछे हूँ। लेकिन धीरे धीरे अगर मैं इसके पास जाऊंगा और मैं इसके, ये देखिए, पोल और फोकस के बीच में आ जाऊंगा तो पहली बात तो इमेज बहुत बड़ी भी हो गई है और दूसरी बात ये इमेज इरेक्ट भी हो गई है क्योंकि मैं पोल और फोकस के बीच में आ गया हूँ, ठीक है ना।
आई होप आपने देखा कि कैसे हमारी जो इमेज है वो वर्चुअल और इरेक्ट होती है और बड़ी भी होती है जब ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में होता है। और इसी के बेसिस पे हमारे कन्वेक्स मिरर के, सॉरी concave mirror के यूजेस भी हैं। मैं कन्वेक्स पे आ रहा हूँ लेकिन इसी बेसिस पे हमारे concave mirror के यूजेस भी हैं। आओ ज़रा समझें कैसे। सबसे पहले लिखा हुआ है कि इसको हम टॉर्च या हेडलाइट्स में रिफ्लेक्टर के रूप में यूज़ करते हैं। अब टॉर्च और हेडलाइट में रिफ्लेक्टर के रूप में कैसे यूज़ करते हैं, तो ये हमारे पास एक टॉर्च है। अब टॉर्च में आपने अगर नोटिस किया हो तो इधर की तरफ ऐसे सिल्वर सिल्वर कलर का लगा होता है कुछ, जिसकी शेप केव मिरर जैसी ही होती है। अब अगर उसकी शेप concave mirror जैसी है और यहाँ पे कहीं पे, यहाँ पे कहीं पे अगर मैं बल्ब रख दूं और वो उसके फोकस पे हो लगभग लगभग, अगर ये मेरे पास वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है और ये बल्ब है जो कि लगभग उसके फोकस पे पड़ा हुआ है, तो यहाँ से जो भी लाइट रेज निकलेंगी जो कि उसके फोकस से निकलेंगी, तो क्या फोकस से निकलने वाली लाइट रेज एकदम पैरेलल हो जाएंगी? आंसर है यस, फोकस से निकलने वाली लाइट रेज एकदम पैरेलल हो जाएंगी। अब अगर लाइट रेज एकदम पैरेलल हो गई तो टॉर्च, हेडलाइट्स ये दूर तक लाइट को मार पाएंगे, इसलिए टॉर्च, हेडलाइट्स और व्हीकल्स के इन सब में ये मिरर लगा होता है। इसके बाद शेविंग मिरर, पहली बात तो सच बोलूं तो ये एक शेविंग मिरर, मेकअप मिरर ही है, मेरी बीवी का है, मैंने उखाड़ लिया है, इसका हैंडल वहाँ पड़ा हुआ है। बट आपने नोटिस किया था अभी कि जब मैं दूर था तो, तो मेरी इमेज रियल और इन्वर्टेड थी, लेकिन जैसे जैसे मैं पास आया मेरी इमेज वर्चुअल तो हुई, इरेक्ट भी हुई, लेकिन मैग्नीफाइड भी हो गई। तो इसलिए हम अगर इस मिरर के बहुत पास रहेंगे तो ये बड़ी इमेज बनाएगा, जिससे कि हम शेविंग आसानी से कर सकते हैं, मेकअप आसानी से कर सकते हैं। एंड यही रीज़न से डेंटिस्ट जो हैं वो concave mirror का इस्तेमाल भी करते हैं। उनके पास बस छोटा होता है, वो दांत के पास रखते हैं, वो ऐसे रखते हैं कि दांत पोल और फोकस के बीच में आ जाएं और आपकी जो इमेज है वो काफ़ी ज़्यादा मैग्नीफाइड दिखे दांत की, ताकि वो उसमें जो भी प्रॉब्लम है वो देख सके, है ना। इसके बाद अगर बात करें तो सोलर फर्नेस में ये रिफ्लेक्टर के रूप में यूज़ होता है। I hope आपको पता नहीं दिख रहा हो कि नहीं, मैं जूम करता हूँ, पता नहीं दिख रहा हो कि यहाँ पे एक छोटा सा कुकर लगा हुआ है जिसमें आप दाल चावल कुछ भी रख सकते हो, और ये एक concave mirror है। अब इसके ऊपर जो भी धूप गिरेगी ये सारी धूप रिफ्लेक्ट होके इसके फोकस, ये लगभग लगभग इसका फोकस है। आपको देखने में डिश टीवी लग रहा होगा ना, एक्चुअली डिश टीवी भी तो इससे इंस्पायर्ड है। डिश टीवी में भी इधर एक रिसीवर लगा होता है, यहाँ पे एक कनकेव डिस्क, तो वो सारी कनकेव डिस्क उस डिश टीवी के सेंटर पे एक्चुअली में सिग्नल को फेंकती है, जिससे कि वो अच्छे अमाउंट में सिग्नल पकड़ पाता है। तो यहाँ पे भी सनरेज आ रही हैं और सारी सनरेज इस पे जाके देखा जाए तो रिफ्लेक्ट हो रही हैं। तो ये इसका हो गया क्या, फोकस, और यहाँ पे सारी लाइटें इकट्ठी हो रही हैं, जिसकी वजह से सोलर फर्नेस में खाना वगैरह बनाने के काम आता है। और बहुत ज़्यादा अमाउंट में एक्चुअली हीट जो है ये रिलीज करेगा, रिलीज करेगा मतलब रिफ्लेक्ट करेगा, और खाना वाना भी पका सकता है, क्योंकि लाइट मतलब सन के रेज में हीट भी है, लाइट भी है, ठीक है जी, ओके। तो ये हुआ हमारा concave mirror. अब concave mirror के जो यूजेस हैं, आप अकल लगाओ, ये हमने जो concave mirror के यूजेस पढ़े वो कैसे पढ़ पाए हम? ये ऐसे पढ़ पाए क्योंकि हम इसके रे डायग्राम को जाने। आप सेम कन्वेक्स में भी होगा बेटा, ऑल्दो कन्वेक्स में छः केस नहीं है, सिर्फ दो ही केस हैं, और इन दोनों केस की मदद से हम सीखेंगे कि कैसे हम convex mirror में इमेज फॉर्म करते हैं और उसके यूजेस क्या हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। आप तो सबसे पहले convex mirror में हमारे पास दो ही केस बनते हैं। पहला केस है ऑब्जेक्ट बिटवीन इन्फानाइट एंड पोल, क्योंकि यहाँ पे हमें ऑब्जेक्ट तो पहली बात हमेशा इधर ही रखना है क्योंकि लाइट रे तो इधर से ही आएंगी और इसका एफ और सी इधर होता है, तो इसलिए यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट को, कोई हमारे पास माइलस्टोन ही नहीं है, ये पोल ही है, ठीक है ना, ये पोल ही है, हमारे पास कोई माइलस्टोन ही नहीं है। कहने का मतलब ये हुआ कि हमारे पास, मैं इधर पोल और इन्फानाइट के बीच में या तो ऑब्जेक्ट को रखूंगा, और अगला केस शायद आप गेस कर पा रहे हैं जिसमें हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फानाइट पे होगा, तो ये हमारा पोल है। अब हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो पोल और इन्फानाइट के बीच में मैं कहीं पे भी रख सकता हूँ, तो मैंने लेट से यहाँ रख दिया ए बी नाम का, ठीक है। अब रूल, चारों रूल आपको पता होने चाहिए भाई कन्वेक्स के, नहीं पता है तो जाओ पीछे रिवाइज कर लो, अदरवाइज ये समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो पहला रूल, अगर एक लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस से जा रही है तो वो ऐसा अपीयर होगा कि फोकस से पास हो रही है, अदरवाइज वो फैल जाएगी। और दूसरा रूल, अगर एक लाइट रे सी की तरफ जा रही है, अगर एक लाइट रे सी की तरफ जा रही है तो वहीं से वापस आ जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि ये लाइट रेज इधर तो कहीं पे मिले ही नहीं, लेकिन पीछे इस पॉइंट पे मिलते हुए नजर आए, पीछे इस पॉइंट पे मिलते हुए नजर आए, तो ये हो गया हमारे पास ए डैश बी डैश, ये हो गया हमारे पास ए डैश बी डैश, यानी कि हमारी इमेज, ठीक है जी। अब आप मुझे बताइए इस इमेज का नेचर क्या है, पोजीशन क्या है, साइज क्या है। साइज तो शायद दिख ही रहा होगा कि छोटा है, यानी कि डिमिनिश्ड है, डिमिनिश्ड है। और दूसरी बात पोजीशन की बात करें तो बिटवीन पी एंड एफ, और कमाल की बात सुनने वाली ये है कि हमेशा इमेज पी और एफ के बीच में ही रहेगी। आप ऑब्जेक्ट को पास ले आओ, आप ऑब्जेक्ट को और दूर ले जाओ, आप होशियार बच्चा इसे करके भी देखेगा, क्योंकि ये इतना आसान है करके देखना, वो कहेगा मैं टीचर की बात पे यकीन क्यों करूं, क्या पता टीचर टाइम बचाने के लिए कह रहा हो। लेकिन फिर भी चलो, ये हमारे पास है पोल, ये हमारे पास इन्फानाइट के बीच में कहीं यहाँ रख लो, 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 इमेज सी, पी और एफ के बीच में रहेगी, थोड़ा बहुत इधर होगी। नेचर क्या है आप देख सकते हैं, ज़बरदस्ती पीछे मिलाई है तो वर्चुअल है और सीधी है तो इरेक्ट है, ठीक है जी, डन है जी। इसके बाद सेकंड केस हमारे पास आता है जहाँ पे ऑब्जेक्ट हमारा चला जाएगा एट इन्फानाइट। आई होप ये केस आपको आपने मन में ही बना लिया है, है ना भाई। ऑब्जेक्ट हमारा चला गया एट इन्फानाइट। मैंने अभी आपको एक लाइन लिखवाई थी कि अगर ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे है तो वहाँ से जो लाइट रेज आती हैं वो कैसी आती हैं भाई, पैरेलल। अब इसमें पैरेलल आने वाली लाइट रेज हमें ऐसा लगेगा कि यहाँ से एमर्ज हो रही हैं, बट एक्चुअली में फैल जाएंगी। ये तो हम पहले भी बना चुके हैं। तो इसमें अगर मैं आपसे पूछूं कि नेचर क्या है तो आंसर है क्योंकि पीछे है तो वर्चुअल तो है ही, ऑल दो यहाँ पे इरेक्ट नहीं है या इन्वर्टेड नहीं है क्योंकि वो पॉइंट साइज है, बट मैं आपको बता चुका हूँ वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट होता है, तो आपकी किताबों में भी इरेक्ट ही लिखा होगा, तो हम भी इरेक्ट लिख देते हैं। पोजीशन की बात करें तो एट फोकस, तो यहाँ पे आई होप आप एक बात सीखे हों कि चाहे concave mirror हो चाहे convex mirror हो, अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है तो इमेज हमेशा फोकस पे ही फॉर्म होने वाली है। और साइज की बात अगर करें तो अगेन पॉइंट साइज, या फिर आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा छोटी, पॉइंट साइज के साथ साथ आप बहुत ज़्यादा छोटी यानी हाईली डिमिनिश्ड भी कह सकते हैं। तो क्या हम इस नतीजे पे पहुंचे कि कुछ भी हो जाए हमारा जो convex mirror है वो हमेशा वर्चुअल इरेक्ट और छोटी इमेज बनाएगा? तो ये पॉइंट आप लाल रंग से कहीं पे लिख सकते हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि convex mirror ऑलवेज न्यूमेरिकल्स में तो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। Convex mirror always form virtual erect and diminished image, always form virtual erect and diminished image. ये हमेशा वर्चुअल इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज बनाता है। बात समझ में आती है? अब मेरे पास यहाँ पे एक छोटा सा ही सही लेकिन एक convex mirror है। अब और ये मेरे पास एक प्लेन मिरर है, इसको भी हम अगेन पास वाले कैमरा से देखेंगे, लेकिन ये मेरे पास एक प्लेन मिरर है और आप देख सकते हैं शायद कि मेरा जो convex mirror है वो मेरे प्लेन मिरर से काफ़ी ज़्यादा छोटा है, बट फिर भी अभी हम इसके अंदर इमेज बनाएंगे, आप देखेंगे कि ऑब्वियस बात है प्लेन मिरर सेम साइज की इमेज बनाएगा, कन्वेक्स कैसी बनाएगा। लेकिन इसको देखने से पहले यहाँ पे हम convex mirror के यूजेस पढ़ लें। convex mirror के यूजेस ध्यान दें, इसके सारे यूजेस इसी बात पे डील करते हैं कि ये छोटी इमेज बनाता है। अब आप बताओ, आपने सबने देखा होगा कि हमारी गाड़ियों में जो साइड में शीशा लगा होता है, बाइक में, स्कूटी में, वो convex mirror होता है। अब वो मिरर कन्वेक्स क्यों होता है? क्योंकि देखो मेरे को छोटे से मिरर में पीछे का ज़्यादा से ज़्यादा एरिया देखना है, क्योंकि मैं अपनी गाड़ी के साइड में बड़ा सा मिरर तो लगा नहीं सकता, तो छोटे से मिरर में ज़्यादा से ज़्यादा एरिया देखने के लिए मैंने अपनी गाड़ी में प्लेन मिरर के बजाय convex mirror लगा दिया, क्योंकि भले ही वो इमेज छोटी बनाएगा लेकिन ज़्यादा एरिया कवर करेगा, है ना। और बिल्कुल ऐसी पार्किंग्स के अंदर या एक ऐसे शार्प टर्न्स के अंदर या ऊपर भी आसपास भी ये convex mirror लगे होते हैं, क्योंकि ये एक्चुअली में इमेज को छोटा बनाते हैं, जिससे कि हम पीछे का ज़्यादा एरिया कवर कर पाते हैं। तो convex mirror को रियर व्यू मतलब पीछे का देखने के लिए इस्तेमाल भी करते हैं, चाहे वो गाड़ी, स्कूटर, बाइक किसमें भी, और किसी भी टर्न या पार्किंग में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हेयर पिन बेंड्स मतलब शार्प टर्न्स, जहाँ पे हमें नहीं दिखता कि उधर से कौन आ रहा है। आओ अब एक बारी इस मिरर और इस मिरर की मदद से देखते हैं कि किस प्रकार से जो convex mirror है वो हमेशा छोटी इमेज बनाता है और इससे हम लार्जर एरिया जो है वो कवर कर सकते हैं। एक बार देखते हैं पहले।
तो ये हमारे पास एक प्लेन मिरर है और ये चार गुना साइज का, आप देख सकते हो मेरी पूरी शक्ल इसमें नहीं आ रही है और मेरा मोबाइल जो है वो इसमें लगभग पूरा आ रहा है, लेकिन मेरी शक्ल भी पूरी नहीं आ रही है। लेकिन वहीं पे अगर मैं इसी साइज से देखो ये कन्वेक्स लेंस उठाता हूँ, पहली बात तो ये उससे चार गुना छोटा है। दूसरी बात आप देख सकते हो कि मेरा पूरा मोबाइल फ़ोन, मेरा हाथ, साथ ही साथ मेरी पूरी शक्ल, मेरी गर्दन और मेरी डबल चिन हो गई यार, जिम जाना पड़ेगा, मेरी गर्दन और गर्दन के नीचे आ, मेरा कॉलर भी आपको पूरा नजर आ रहा है। इसीलिए इसको हम रियर व्यू यानी पीछे के लिए देखने के लिए इस्तेमाल एक्चुअली में करते हैं।
ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। अब हमारे पास बात होगी साइन कन्वेंशन की। <clears throat> साइन कन्वेंशन से क्या मतलब है? साइन कन्वेंशन का मतलब है कि हम कब कौन सी चीज़ पॉजिटिव लेंगे और कब कौन सी चीज़ नेगेटिव लेंगे। एक सेकेंड, <coughs> कब कौन सी चीज़ पॉजिटिव और कब कौन सी चीज़ नेगेटिव का मतलब क्या है? सबसे पहली बात तो हम अब न्यूमेरिकल की तरफ बढ़ रहे हैं, उसकी प्रैक्टिस की तरफ बढ़ रहे हैं बेसिकली। तो उससे पहले आगे बढ़ें, मैं आपको एक बात यहाँ पे बताना चाहूँगा और वो बात यह है कि हमारे पास यहाँ पे कुछ चीज़ें आएंगी जैसे कि यू। यू हमारे लिए होगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का मतलब है कि हमने अपना जो ऑब्जेक्ट है वो पोल से कितना दूर रखा है, हमने अपना ऑब्जेक्ट पोल से कितना दूर रखा है, इसको हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस से <clears throat> यानी यू से रिप्रेजेंट करेंगे। फिर आएगा हमारे पास वी, जो कि होगा हमारे लिए इमेज डिस्टेंस। इमेज डिस्टेंस का मतलब आप समझ ही गए होंगे, हमारी जो इमेज बनेगी वो पोल से कितनी दूरी पे बनेगी। सारे डिस्टेंस पोल से नापे जाते हैं, तो हमारी इमेज कितनी दूरी पे बनेगी इसको हम इमेज डिस्टेंस कहेंगे। एफ तो आप सब जानते ही हैं, बताने की शायद ज़रूरत नहीं है, और वो है फोकल लेंथ। लेकिन वहीं पे दो चीज़ें और आएंगी और वो है, एक है एच वन जिसको हम हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कहेंगे, जिसको एच नॉट भी कहीं किताबें बोलती हैं, यानी कि ये होगा हमारे लिए हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। ऐसे हमारे पास होगा एच टू, यानी कि एच आई भी इसे कई लोग बोलते हैं, which is height of image. I hope आप समझ रहे हो कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट और हाइट ऑफ इमेज क्या है। ये तो हमारे पास डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट या डिस्टेंस ऑफ इमेज था, यानी हमने पोल से कितनी दूर पे ऑब्जेक्ट रखा या इमेज कितनी दूरी पे बनी। लेकिन हाइट का मतलब है कि वो हमारे प्रिंसिपल एक्सिस से कितना ऊपर या कितना नीचे, यानी उनकी हाइट क्या है। उस ये हमारे ये अभी हमने पढ़े हैं कि इनको हम किन किन सिंबल से रिप्रेजेंट करने वाले हैं। अब अगर साइन कन्वेंशन की बात करें तो साइन कन्वेंशन शुरू करने से पहले यहाँ पे मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा, और वो क्या है। सबसे पहली बात, अगर हम साइन कन्वेंशन की बात सॉरी करते हैं तो साइन कन्वेंशन में साइन कन्वेंशन का मतलब आप समझ रहे होंगे कि हमने कौन से तरफ के साइन को क्या माना। जैसे मैथ्स में आपने कार्टेशियन प्लेन किया होगा कि ये हमारे पास वाई एक्सिस है, ये हमारे पास एक्स एक्सिस है। अगर ये ओरिजिन है तो आपके रिस्पेक्ट से इधर के सारे डिस्टेंस पॉजिटिव एक्स में, इधर के सारे डिस्टेंस नेगेटिव एक्स में, ऊपर के सारे पॉजिटिव वाई, नीचे के सारे नेगेटिव वाई। कुछ ऐसा ही यहाँ पे भी होने वाला है। सबसे पहली बात तो अगर हमारे पास यहाँ पे एक प्रिंसिपल एक्सिस है, है ना, मान लेते हैं ये हमारे पास एक प्रिंसिपल एक्सिस है, तो ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है, अब इसके बीच में कोई हमारे पास मिरर होगा। अब मिरर जो है ध्यान रखें वो कैसा भी मिरर हो सकता है, यानी वो concave mirror भी हो सकता है, वो convex mirror भी हो सकता है। इसलिए अभी हम मिरर के ऊपर नहीं जाएंगे कि वो मिरर कौन सा है, बट लेट से वो concave mirror है या convex mirror है, इससे हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपने मिरर को। मैंने यहाँ पे कोई स्पेसिफिक शेप इसलिए नहीं बनाई ताकि अब ये ना समझो कि ये कोई concave mirror है या कन्वेक्स, ये कोई भी मिरर हो सकता है, प्लेन भी हो सकता है, कनकेव भी हो सकता है, कन्वेक्स भी हो सकता है, और उसके बीचों बीच आप सबको पता है कि कहीं पोल होगा, ठीक है। अब पहली बात तो सारे डिस्टेंस पोल से नापे जाएंगे, मतलब पोल से शुरू करके आप लेफ्ट या राइट जाओगे, पोल से शुरू करके आप लेफ्ट या राइट जाओगे, ठीक है। अब जितने भी डिस्टेंस हैं, डिस्टेंस हाइट की बात नहीं हो रही है, जितने भी डिस्टेंस पोल से लेफ्ट नापे जाएंगे वो नेगेटिव नापे जाएंगे, और जितने भी डिस्टेंस पोल से राइट नापे जाएंगे वो पॉजिटिव नापे जाएंगे। डिस्टेंस का मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस या फोकल लेंथ है, क्योंकि ये तीनों डिस्टेंस है और ये दोनों हाइट हैं, इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, इनकी बात कर रहा हूँ। तो ये पोल से नापे जाएं। अगर आप पोल से इधर आ रहे हो तो नेगेटिव, पोल से उधर जा रहे हो तो पॉजिटिव। आसान भाषा में कहूँ तो लेफ्ट साइड के सारे डिस्टेंस नेगेटिव होंगे और राइट साइड के सारे डिस्टेंस पॉजिटिव होंगे। बट अगर बात रही हाइट की, तो हाइट में अगर हम ऊपर की तरफ हाइट नाप रहे हैं तो वो पॉजिटिव होगी। अब जब हम हाइट की बात करते हैं तो लेफ्ट राइट से फ़र्क नहीं पड़ता। जब हम हाइट की बात करते हैं बच्चों तो लेफ्ट राइट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हम हाइट की बात कर रहे हैं तो इधर की हाइट और इधर की हाइट दोनों ही पॉजिटिव में होंगी। लेकिन अगर कोई इन्वर्टेड चीज़ होती है, इन्वर्टेड इमेज फॉर्म होती है तो वो नेगेटिव होगा। ऑल्दो हम सबको पता है कि इन्वर्टेड इमेज हमेशा इधर ही बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड, बट आपको पता होना चाहिए यहाँ पे अगर हम इमेज की हाइट की बात कर रहे हैं तो उससे लेफ्ट राइट का कोई लेना देना नहीं है, समझ गए ना। उसका लेना देना है बस कि वो ऊपर है या नीचे, अगर नीचे है तो हाइट नेगेटिव होगी, ऊपर है तो पॉजिटिव। अब ये सारे साइन कन्वेंशन हमें एक बार तो करने हैं concave mirror के लिए, यहाँ मैं concave mirror के लिए करूँगा। फिर आप सबको वीडियो को पॉज करना है ईमानदारी से, ईमानदारी की बात रहेगी, और फिर आप सब बच्चे convex mirror के लिए यहाँ पे काम करेंगे, ईमानदारी की बात रहेगी भाई, ठीक है ना, ईमानदारी की बात। पहले concave mirror के लिए बात करते हैं, यू के बारे में बात करते हैं, एफ के बारे में बात करते हैं, वी के बारे में बात करते हैं।
फिर एच वन के बारे में बात करेंगे और एच टू के बारे में, ठीक है जी। चलो आओ, अब अगर यू यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बारे में बात करें तो चाहे concave mirror हो चाहे कन्वेक्स, ऑब्जेक्ट हमेशा इधर रखते हैं और इधर के सारे डिस्टेंस नेगेटिव में नापे जाएंगे। अब न्यूमेरिकल के दौरान आपको ध्यान रखना है, आपको ये बोला नहीं होगा कि ऑब्जेक्ट माइनस थर्टी सेंटीमीटर पे पड़ा है, आपको तो बोला जाएगा ऑब्जेक्ट थर्टी सेंटीमीटर पे पड़ा हुआ है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे माइनस लेना है। जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, आप समझ जाओगे। पहली बात तो बच्चों सारे के सारे सवाल जो हैं, क्वेश्चंस जो हैं, मैं आपको अगर दिखाऊं तो हम लोग करने वाले हैं ओसवाल पब्लिकेशन की बुक से। मैं सारे जो सवाल है अभी के लिए अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, एक सेकेंड रुकेंगे, हमारे यहाँ पे सारे की सारी ओसवाल पब्लिकेशन की बड़े ही बेहतरीन बुक्स पड़ी हुई हैं, ठीक है ना। तो हम सारे के सारे जो सवाल हैं, ये फ़िलहाल अगर मैं टेंथ की मैथ्स की बात करूं तो हम सारे के सारे सवाल ओसवाल पब्लिकेशन की बुक से करने वाले हैं। इसमें बहुत अच्छे अच्छे एमसीक्यूज़, कंप्लीट सवाल, और सबसे अच्छी बात यह है कि हर एक चैप्टर से पहले उसके शॉर्ट टर्म्स, शॉर्ट समरी वगैरह सब दे रखी है। तो आपको इसमें बहुत प्यारे क्वेश्चन मार्क वाइज भी मिल जाएंगे, एमसीक्यू भी मिल जाएंगे और एमसीक्यू के भी सॉल्यूशन मिल जाएंगे। इनकी एक्सप्लेनेशन काफ़ी अच्छी लगी मुझे, और इनका सबसे अच्छी बात यह कि इस किताब बड़ी सुंदर है, और सच बोलूँ तो एक एक अलग फील आती है जब हम एक सुंदर किताब से पढ़ते हैं। ये तो आप सब मानते ही होगे, है ना, मतलब नहीं मान रहे तो आप झूठी बोल रहे हो, क्योंकि अगर एक किताब सुंदर दिखती है तो उसको पढ़ने का थोड़ा और मन करता है। तो किताब बड़ी कलरफुल है, सुंदर है, प्लस इसके क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं। जैसे मेरे पास ये मैथ्स की किताब है तो लॉन्ग, वेरी लॉन्ग, शॉर्ट, हर प्रकार के क्वेश्चन है और उसके नीचे उनके आंसर्स भी हैं। तो अगर आपको ये किताब परचेज़ करनी है तो आप उसको science and fun के ऐप पे भी आप जा सकते हैं, वहाँ पे भी मिल जाएगा, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इस किताब का लिंक जो है वो मिल जाएगा, आप जाके ये किताब परचेज़ कर सकते हैं। मतलब मेरी बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि कौन सी किताब लो, कौन सी किताब लो, या तो किताब लो ही मत, है ना, बट अगर ले ही रहे हो तो कोई ऐसी किताब लो जो एक लेनी पड़े और आपको पूरे साल चल जाए, जिसमें थोड़ी बहुत थ्योरी भी आपको शॉर्ट में मिल जाए, माइंड मैप्स मिल जाए, न्यूमेरिकल्स भी मिल जाए, एमसीक्यू भी मिल जाए, सब मिल जाए। तो मतलब मेरी सलाह है कि आप ओसवाल पब्लिकेशन ले सकते हो, ओसवाल गुरुकुल पब्लिकेशन, लिंक वगैरह नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो मैं ये कह रहा हूँ, जब हम न्यूमेरिकल करेंगे, जैसे ये वन शॉट अपलोड होगा और आप सब इसको ज़्यादातर देख लोगे, तो हम इसका एक सेशन लेके आएंगे। मैंने कहा था आप कमेंट में डाल देना कि हम ने वन शॉट देख लिया है अच्छे से पूरे से। फिर हम एक सेशन लेके आएंगे जहाँ पे हम लाइट चैप्टर के दो घंटा लगा के अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे और आपकी इम्प्रूवमेंट देखी जाएगी कि कितना पहले आप क्वेश्चन सही कर रहे थे और आप कितना कर रहे हो, ठीक है ना, ओके ना। चलिए, तो यू हमारा जो है वो हमेशा नेगेटिव रहता है, चाहे कुछ भी हो जाए। फोकल लेंथ, क्योंकि ये concave mirror है और concave mirror का अगेन फोकस इस तरफ होता है, तो इसकी फोकल लेंथ भी नेगेटिव हो जाएगी।
लेकिन अगर वी की बात करें तो क्योंकि ये concave mirror है, ये रियल इमेज भी बनाता है और ये वर्चुअल। अब यहाँ देखो आपको रे डायग्राम्स काम आए, है ना, ये आपको पता होना चाहिए कि ये रियल इमेज भी बनाता है और वर्चुअल। अगर ये पता ही नहीं है तो साइन कन्वेंशन कैसे करोगे। रियल इमेज मिरर के फ्रंट में होती है यानी कि नेगेटिव, लेकिन वर्चुअल मिरर के पीछे होती है यानी कि पॉजिटिव। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, हमेशा ऑब्जेक्ट हमने सारे के सारे जितने भी केसेस पढ़े ऊपर रखा तो पॉजिटिव, लेकिन अगेन जो हाइट ऑफ इमेज है वो डिपेंड करता है कि इरेक्ट इमेज बन रही है या इन्वर्टेड, क्योंकि ये जो मिरर है वो इन्वर्टेड इमेज भी बनाता है और इरेक्ट भी बनाता है। अगर ये इमेज इरेक्ट यानी कि सीधी बनाएगा तो आप सबको पता है कि जो हाइट है वो पॉजिटिव लेंगे, क्योंकि हाइट लेफ्ट राइट पे डिपेंड नहीं करती, ऊपर और नीचे पे डिपेंड करती है। तो इरेक्ट के लिए पॉजिटिव और इन्वर्टेड के लिए नेगेटिव हो जाएगा। तो I hope आप सब बच्चे ये साइन कन्वेंशन याद नहीं करना है। देखो सबसे बड़ी गलती जो बच्चे करते हैं वो क्या करते हैं, वो साइन कन्वेंशन को याद करते हैं। याद की हुई चीज़ लंबे समय तक नहीं टिकती। हाँ कई चीज़ें हैं जो याद ही करनी पड़ती हैं, वो तो मजबूरी है, बट ये याद नहीं करना है, ये समझना है आपको कि कौन सी चीज़ हमने पॉजिटिव लिखी, कौन सी नेगेटिव। अब आपको वीडियो को पॉज करना है, ईमानदारी की बात है, पॉज करके आपको कमेंट सेक्शन पे अपने रजिस्टर में तो करना ही करना है, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में टाइम स्टैम्प के साथ, टाइम स्टैम्प के साथ convex mirror के साइन कन्वेंशन देने हैं आपको जल्दी से। उसके बाद हम लोग मैग्निफिकेशन पढ़ के और फिर हम चलेंगे Refraction पे, है ना। हमारा Reflection बस ख़त्म होने वाला है पाँच दस मिनट में, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग यहाँ पे साइन कन्वेंशन convex mirror के करें, ठीक है। I hope आपने कर लिया है वीडियो को पॉज करके, नहीं किया है तो फिर से रोक के कर लो। यू की बात करनी है, एफ की बात करनी है, वी की बात करनी है, एच वन की बात करनी है और एच टू की बात करनी है। अब यू की बात करें तो नेगेटिव, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा इधर रहता है। फोकल लेंथ की बात करें तो पॉजिटिव, क्योंकि convex mirror का फोकस उसके पीछे होता है। वी की बात करें तो अगेन पॉजिटिव, क्योंकि ये हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है। अब अगर ये हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा तो वी इसका हमेशा पॉजिटिव होगा। एच वन तो हमेशा ही पॉजिटिव होता है क्योंकि ये ऊपर इमेज बनाता है। और एच टू की बात करें तो वो भी पॉजिटिव, क्योंकि हमेशा ये जो इमेज बनाता है वो इरेक्ट होती है। कौन सी इमेज होती है? Erect. So the point is कि इसका you negative होता है लेकिन बाकी सब पॉजिटिव होता है, ठीक है। आप चाहो तो ऐसे याद कर सकते हो, बट अगेन मैं ये कहूँगा ये लॉन्ग टर्म नहीं है, आपको पता होना चाहिए। कोई और खेल खेल दिया किसी ने आपके साथ और ट्वेल्थ में तो खेल खेले जाएंगे तो आप फंस जाओगे, पर ठीक है टेंथ तक तो काम चली जाएगा कि यू जो है वो नेगेटिव है, बाकी सब पॉजिटिव है। ऑल दो अगेन आपको इसे ऐसे याद नहीं करना है, आपको इसे समझना है। डन है, पक्की बात।
चलिए तो आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। और ये साइन कन्वेंशन है जो कि आपको न्यूमेरिकल में हेल्प करेंगे। आपको क्वेश्चन में सब कुछ स्टेटमेंट दे रखी होगी, तीस, बीस, पंद्रह, पाँच, दस, आपको देखना है कि कौन सी चीज़ पॉजिटिव में ली जाएगी और कौन सी चीज़ नेगेटिव में ली जाएगी, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है मिरर फार्मूला। मिरर फार्मूला आप कह सकते हो इस चैप्टर का दूसरा फार्मूला है। पहला फार्मूला हमने अभी तक पढ़ा है R is equal to two F, है ना। दूसरा फार्मूला इस चैप्टर का आने वाला है अब, विच इज़ मिरर फार्मूला, काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसके ऊपर या तो मिरर फार्मूला और सिमिलरली एक आएगा लेंस फार्मूला। तो या तो मिरर फार्मूला या तो लेंस फार्मूला, इसमें से किसी एक के ऊपर आपको एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट कोई न्यूमेरिकल मिलना ही मिलना है। मिरर फार्मूला क्या कहता है? पहली बात तो ये एक ऐसा फार्मूला है जो हमारे एक मिरर के फोकल लेंथ को, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को और इमेज डिस्टेंस को आपस में रिलेट करता है। ये एक फार्मूला है which relates focal length, object distance and image distance of a mirror. इसका फार्मूला क्या कहता है मिरर फार्मूला? वन अपॉन फोकल लेंथ, इसको हम ट्वेल्थ में डिराइव भी करेंगे, ये कहाँ से आया? वन अपॉन फोकल लेंथ बराबर होगा one upon image distance, one upon image distance plus one upon object distance plus one upon object distance. यानी कि मिरर फॉर्मूला क्या है? वन अपॉन फोकल लेंथ, इसको अगर मैं सिंबल की फॉर्म में लिखूं तो फोकल लेंथ के लिए हम लोग एफ यूज़ करते हैं, तो one upon F is equal to one upon image distance जो कि वी है plus one upon object distance जो कि यू है। तो कुल मिला के हमारे पास ये एक फार्मूला है जिसको मिरर फार्मूला बोलते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है। इससे या लेंस से कोई एक से सवाल आपको एग्जाम में ज़रूर मिलेगा। यानी ये अगर इसकी डेफिनेशन बोली जाए तो it is a type of formula which relates focal length, image distance and object distance of a mirror. एक मिरर के इन तीनों वेरिएबल्स को जो आपस में रिलेट करता है उसको हम मिरर फॉर्मूला बोलते हैं। इसके ऊपर दबा के न्यूमेरिकल्स हैं, हम लोग भी करेंगे। और मुझे नहीं पता कि आप ये वन शॉट कब देख रहे हैं, बट ये वन शॉट अपलोड होगा वेडनेसडे को, बट उससे पहले मंडे को मैंने इसका एक लेक्चर भी लेना है लाइट का। एक्चुअली वो लेक्चर जान के भी लिया जा रहा है लाइट के क्वेश्चंस का। हो सकता है आ, अगर आप इससे वेडनेसडे ही देख रहे हो तो मंडे जो गया है उसमें हमने एक सेशन लिया था लाइव रात को नौ बजे जाके,
मतलब लेंगे। <laughs> मतलब आप अब टाइम में मत जाओ, ये डार्क मूवी बनती जा रही है। बट द पॉइंट इज़ कि हम आ, इस वन शॉट से पहले एक लेक्चर ले चुके हैं और हम इसके बाद में एक लेंगे, है ना। तो इससे आपको फ़र्क पड़, अगर आपने दोनों लेक्चर अटेंड किए होंगे लाइव, तो इससे पहले वाले में आपको भी क्वेश्चन कराए गए थे, वो हो सकता है आपसे ना हो, बट अब वो आपसे होंगे अगर आप वन शॉट देखेंगे तो। तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U, ये हमारे पास मिरर फार्मूला जो है वो आता है। अब मिरर फार्मूला और मैग्निफिकेशन के ऊपर कंबाइंड न्यूमेरिकल्स बनते हैं, इसलिए हम मैग्निफिकेशन को भी पहले पढ़ लेंगे। अब what do you mean by magnification? तो मैग्निफिकेशन क्या है? तो ratio of height of image to height of object. अगर मैं इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट का रेशो निकालता हूं तो इसे मैग्निफिकेशन कहते हैं। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं कि मेरे पास एक ऑब्जेक्ट था जिसकी हाइट दो सेंटीमीटर थी और इमेज जो है वो दस सेंटीमीटर की बनी, तो मेरी इमेज कितने गुना बड़ी बनी? तो आप कहोगे मेरी इमेज पाँच गुना बड़ी बनी, है ना। तो कैसे निकाला आपने? दस को दो से डिवाइड कर दिया। तो मैग्निफिकेशन भी यही है, हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट के रेशो को ही हम मैग्निफिकेशन कहते हैं। तो अगर मैं पहली बात तो मैग्निफिकेशन को हम लोग एम से रिप्रेजेंट करेंगे। मेरे घर में सीटी बज गई, कुछ बन रहा है किचन में शायद, पता नहीं आपको आवाज़ आ रही है कि नहीं। बट मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हमारे पास हो जाएगा हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हो जाएगा height of object, height of image upon में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी कि मेरी इमेज की क्या लंबाई है अपॉन में मेरे ऑब्जेक्ट की क्या लंबाई है, उसके रेशो को हम मैग्निफिकेशन कहते हैं। तो अगर मैं इसे अगेन सिंबॉलिक फॉर्म में लिखूं तो हाइट ऑफ इमेज को हम लोग एच टू से और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट को हम एच वन से दिखाने वाले हैं। तो ये हमारे पास मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आता है। ये जो फॉर्मूला हमने यहाँ पे देखा है, ये फॉर्मूला आया है किससे? डेफिनेशन से। मतलब इस फॉर्मूले को हम डिराइव नहीं करते हैं, तो परिभाषा से ही आया है कि हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। लेकिन मैग्निफिकेशन का एक फॉर्मूला और है जो कि डेरिवेशन से आएगा, और वो है माइनस वी बाय यू. ये एक और फॉर्मूला है मैग्निफिकेशन का जिसकी डेरिवेशन है। मिरर फॉर्मूले की भी डेरिवेशन है ट्वेल्थ क्लास में, और इस फॉर्मूले की भी डेरिवेशन है ट्वेल्थ क्लास में। ऑल्दो सच बोलूं तो इसकी डेरिवेशन आप टेंथ में भी कर सकते हो, कुछ मुश्किल नहीं है, बट आप देख ही रहे हो अभी हमारा चैप्टर आधा हुआ है और वन शॉट की लंबाई कितनी है, तो ये चैप्टर ऑलरेडी बहुत बड़ा है, ये चैप्टर वैसे ही बहुत बड़ा है और ये और बड़ा होता चला जाता अगर हम, अगर हमारी पढ़ाई, हमारी CBSE, हमारे बोर्ड, हमारे एनसीईआरटी डेरिवेशन को इस चैप्टर में डाल देते तो, है ना। तो इसलिए उन्होंने अच्छा डिसीजन लिया और डेरिवेशन को ट्वेल्थ में डाल दिया। बट ये फॉर्मूला हम डिराइव भी करते हैं, शो भी करते हैं कहाँ से आया। मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूले हैं, हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, और एक और फॉर्मूला है माइनस वी बाई यू। तो ये दो फॉर्मूले हमारे पास मैग्निफिकेशन के हुए। अब मैग्निफिकेशन से हम क्या समझ सकते हैं, ध्यान रखना, अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव आता है तो इसका क्या मतलब है, मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आता है तो इसका क्या मतलब है। मैग्निफिकेशन अगर वन से बड़ा आता है, मोड, मोड का मतलब समझते हो, मोड का मतलब है हमें प्लस माइनस नहीं देखना, अगर वो वन से बड़ा है, वन है, टू है या माइनस वन है या माइनस टू है, ऐसे मैं कह रहा हूँ। मोड का मतलब है माइनस नहीं देखना है। अगर वो वन से बड़ा है, अगर वो वन से बड़ा है तो इसका क्या मतलब है, ध्यान रखना मोड है, माइनस प्लस नहीं देखना है। माइनस में मान लो माइनस टू है तो वो वन से बड़ा माना जाएगा, क्योंकि हमें मोड का मतलब है मॉड्यूलस, यानी कि माइनस नहीं देखना है, है ना। और ऐसे ही अगर मैग्निफिकेशन का मोड वन से छोटा है तो इसका क्या मतलब है, और अगर मैग्निफिकेशन वन ही है तो इसका क्या मतलब है। तो पहली बात, अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव में आ रही है तो इसका मतलब है कि इमेज इन्वर्टेड है। कैसे? अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव है तो इसका मतलब एच टू नेगेटिव है, क्योंकि एच वन तो हमेशा ही पॉजिटिव होता है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट तो हमेशा ऊपर रखते हैं। तो अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब एच टू नेगेटिव है, और हाइट ऑफ इमेज नेगेटिव का मतलब है इमेज इन्वर्टेड है। और ऐसे अगर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आ रहा है तो इसका मतलब है कि जो हमारी इमेज है वो इरेक्ट है। और अगर मैग्निफिकेशन का मोड जो है वो एक से बड़ा आ रहा है, अगर मैग्निफिकेशन का मोड जो है वो एक से बड़ा आ रहा है, यानी प्लस माइनस हमें नहीं देखना है, तो इमेज मैग्नीफाइड है। अगर माइनस में बड़ा है तो इसका मतलब वो इन्वर्टेड भी है और मैग्नीफाइड है, और प्लस में बड़ा है तो वो इरेक्ट भी है और मैग्नीफाइड है। एक से छोटा है तो इमेज डिमिनिश्ड है, ये आपसे एमसीक्यू में पूछा जा सकते हैं सवाल, डिमिनिश्ड है। और अगर मैग्निफिकेशन एक ही है, इसका मतलब height of object height of image के बराबर है, इसका मतलब इमेज जो है वो सेम साइज की है, इमेज जो है वो सेम साइज की है। तो इस प्रकार से मैग्निफिकेशन जब हम किसी भी न्यूमेरिकल में निकालेंगे उसके साइन और उसकी वैल्यू से पता चल जाएगा कि इमेज मैग्नीफाइड है या डिमिनिश्ड है या वो इरेक्ट है या वो इन्वर्टेड है। बात समझ में आई? और बच्चों मुबारक हो, इसी के साथ हमारा रिफ्लेक्शन वाला हिस्सा जो है वो ख़त्म होता है। अब आप कह रहे होगे सर इतना लंबा समय लगा रिफ्लेक्शन ख़त्म करने में। पहली बात तो हमारे जो पेड बैचेस हैं और हमारी जो ऑफलाइन बैचेस हैं उसमें सिर्फ रिफ्लेक्शन को ख़त्म करने में हमें चार से लेके पाँच छः क्लासेस लगती हैं, चार पाँच क्लासेस, पाँच क्लासेस लगते हैं और पाँच क्लासेस का मतलब लगभग पाँच घंटे लगते हैं, छः घंटे लगते हैं। और यहाँ पे तो फिर भी काफ़ी कम टाइम में हमने इसे किया। उसका रीज़न है क्योंकि वहाँ डायग्राम बच्चे बनाते हैं, फिर मैं चेक भी करता हूँ कि वो सही बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं, वो सारी बातें भी लागू होती हैं। बट ठीक है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि अब Refraction में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ज़्यादा समय Refraction में इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि Refraction वाला जो हिस्सा है अब आपको बहुत आसान लगने वाला है एज़ कंपेयर टू रिफ्लेक्शन, खासकर रे डायग्राम्स जिनको हम खटाक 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 बनाते चले जाएंगे, क्योंकि रे डायग्राम्स हम हमने मिरर के अगर बनाए तो लेंस के बनाना अब बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस वीडियो को यहीं पे पॉज करेंगे, रोकेंगे और पहले अच्छे से जितना भी हमने रिफ्लेक्शन को पढ़ लिया है उसको आप एक बार रिवाइज करेंगे, ठीक है ना। अदरवाइज Refraction में प्रॉब्लम आएगी। आप चाहें तो इस वीडियो को यहाँ पे पॉज कर लें, जहाँ आपने नोट्स बनाए हैं तो उसको पढ़े, नहीं बनाए तो पहले रिफ्लेक्शन के नोट्स बना लें, उसके बाद फिर आप Refraction को देखें। मेरी सलाह है, सलाह मानना ना मानना इट्स योर चॉइस, है ना। चलो आओ तो बच्चों, ये हमारा एक ब्लैंक पेज आता है और इसके बाद हम आज यहाँ पे शुरू करते हैं Refraction. मैं दोबारा बोल रहा हूँ, क्वेश्चंस के लिए हम अलग से एक लेक्चर लेके आएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके। तो Refraction क्या है? अब Refraction बिल्कुल अलग फिनोमिना है रिफ्लेक्शन से। पहले Refraction क्या है समझते हैं और फिर इसको हम यहाँ पे देखेंगे पानी की मदद से। ये बोल हमारा बेचारा बड़ा टाइम से वेट कर रहा है, इसका आधा पानी इवेपोरेट भी हो गया है सूख के। तो हम एक बारी पहले समझते हैं कि Refraction क्या है। देखो रिफ्लेक्शन में क्या था, जब लाइट रे जा रही थी एक पॉलिश्ड सरफेस पर जाके टकरा रही थी, तो टकरा के वापस से सेम मीडियम में आ रही थी, इसको हमने नाम दिया था रिफ्लेक्शन। लेकिन अगर एक लाइट रे किसी एक मीडियम से किसी दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में चली जाती है, लाइक एयर से वाटर में चली जाती है, या एयर से ग्लास में चली जाती है, या एयर से हनी में चली जाती है, ग्लिसरीन में चली जाती है, और ऑयल में चली जाती है, तो जब लाइट रे किसी एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में जाती है तो हमने क्या देखा है कि जो लाइट है वो बेंड होती है, जो लाइट है वो अपने रास्ते से बेंड हो जाती है। ऐसा क्यों होता है धीरे धीरे सीखेंगे इसी चैप्टर में। कब ज़्यादा बेंड होगी कब कम बेंड होगी ये भी हम धीरे धीरे सीखेंगे। लेकिन लाइट रे जो है वो बेंड होती है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है। इसको पहली बात तो Refraction कहा जाता है। अब Refraction अभी लिखा होगा कि Refraction क्यों होता है, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो बेंड क्यों होती है। तो अभी यहाँ पे लिखा होगा कि हर एक मीडियम में जो लाइट की स्पीड होती है वो अलग होती है। जैसे कि शायद आपको पता हो कि speed of light in air. शायद आपको पता हो कि हवा में जो लाइट की स्पीड होती है वो थ्री इंटू में टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड होती है। शायद कभी पढ़ा हो क्योंकि काफ़ी फेमस लाइन है, नहीं पता है तो कोई बात नहीं, लेकिन लाइट की स्पीड हवा में थ्री इंटू में टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड होती है। और हवा में या वैक्यूम में, हम इस चैप्टर में एयर और वैक्यूम को एक ही बात मान के चलेंगे, ऑल दो दोनों अलग है बट मान के एक चलेंगे। तो एयर या वैक्यूम में मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ और वैक्यूम, क्योंकि हम इस चैप्टर में इसको सेम मान के चलने वाले हैं। तो एयर और वैक्यूम में जो स्पीड ऑफ लाइट है वो सबसे ज़्यादा होती है, यानी थ्री इंटू में टेन की पावर एट। लाइट इससे तेज़ नहीं चल सकती है, ये लाइट की मैक्सिमम स्पीड है। बट अगर लाइट वहीं पे पानी के अंदर चली जाए, शहद में चली जाए, ग्लास में चली जाए, तो उसकी स्पीड धीरे हो जाती है, जिसकी वजह से लाइट बेंड हो जाती है। अब आप सोच रहे होगे स्पीड अलग होने की वजह से लाइट बेंड क्यों होती है, तो वो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। बट एक रेफरेंस के लिए हमारे पास यहाँ पे एक कोई भी मीडियम है। अब अगेन यहाँ पे कोई भी मीडियम हो सकता है, मीडियम वन रेफरेंस के लिए आप इसे एयर मान लो, कोई भी हो सकता है। और नीचे हमारे पास कोई दूसरा मीडियम है, मीडियम टू, दोनों अलग अलग मीडियम है। अब हुआ क्या कि लाइट रे यहाँ आ रही थी, ये लाइट रे, और लाइट रे ये नॉर्मल है, ठीक है ना। अब अगर दोनों ट्रांसपेरेंट मीडियम है तो लाइट को, ये अगर नॉर्मल को आगे खींचूं तो लाइट रे को यहाँ से सीधा जाना चाहिए था कि नहीं। लाइट रे को ये डॉटेड लाइन दिखा रही है कि अगर एक लाइट यहाँ गिरी तो लाइट को सीधा जाना चाहिए था। बट होता क्या है, जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो अपने रास्ते से बेंड हो जाती है। तो जिस लाइट रे को इधर जाना चाहिए था वो एक्चुअली में आप देख सकते हैं अपने रास्ते से बेंड हो गई, इधर की तरफ बेंड हो गई। अब आपके मन में बहुत सारे सवाल उठे होंगे एक साथ, जिनके आंसर आपको धीरे धीरे आगे मिलेंगे। हो सकता है सबसे पहला सवाल आपके मन में उठाओ कि लाइट रे इधर की तरफ ही क्यों बेंड हुई, उधर की तरफ क्यों नहीं बेंड हुई, तो इसका आंसर भी आपको आज ही मिल जाएगा अभी थोड़ी देर में। बट ये एंगल आई है और ये एंगल आर है। इस एंगल आई क्योंकि ये नॉर्मल है और ये इंसिडेंट रे है, तो इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, है ना। ये इंसिडेंट रे है हर बार की तरह, लेकिन इस बार ये जो रे है ध्यान रखिएगा ये रिफ्लेक्टेड रे नहीं है, ये रिफ्रैक्टेड रे है, क्योंकि Refraction हो रहा है। तो लाइट रे जो है वो बेंड हो रही है अपने पाथ से, इधर बेंड हो रही है, उधर भी हो सकती है, लेकिन अपने रास्ते पे नहीं जाएगी, उधर या इधर कहीं भी बेंड हो सकती है। इसे हम लोग Refraction कहते हैं। अब सबसे पहले दो बातें समझनी है कि Refraction
जो है वो हम देखते हैं इस पानी के थ्रू कि जब मैं पानी के अंदर लाइट रे मारूंगा तो आप क्या देखेंगे कि लाइट अपने रास्ते से बेंड हो जाएगी। कहाँ बेंड होगी अभी हम उस पर फोकस नहीं कर रहे हैं, बट बेंड हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और पहले बता दूं कि जहाँ जहाँ Refraction होता है, जब Refraction हो रहा होता है तो वहाँ पे रिफ्लेक्शन भी होता है। जैसे ये लाइट रे आ रही है, अब लाइट रे रिफ्रैक्ट हो गई, लेकिन ध्यान रखिएगा वहाँ पे रिफ्लेक्शन भी होगा, ऑल्दो हमारा फोकस अभी रिफ्लेक्शन नहीं है। तो जब मैं इस पे लाइट मारूंगा तो हो सकता है आपको लाइट रिफ्लेक्ट होती हुई भी दिखे पानी से, क्योंकि पानी हमें दिख रहा है। अगर दिख रहा है तो इसका मतलब है इसकी लाइट रिफ्लेक्ट होके हम तक तो आ रही है, यानी पानी रिफ्लेक्शन भी करता है और Refraction भी करता है। ये बात आपको समझनी है। अब इसको हम इस कंटेनर के थ्रू भी देखेंगे और पानी की बॉटल के थ्रू भी देखेंगे। अब जैसे कि क्या आपको इस बॉटल में पानी दिख रहा है, तो ऑब्वियस बात है यस, लेकिन इसके आर पार भी दिख रहा है, आपको इसके आर पार मेरी शक्ल भी दिख रही होगी। यानी कि लाइट जो है वो रिफ्लेक्शन भी कर रही है, क्योंकि आप इसके, इस बॉटल को देख पा रहे हो, इस पानी को देख पा रहे हो, लेकिन वो Refraction. बट जब हम Refraction पढ़ रहे होते हैं तो हम रिफ्लेक्शन को फोकस में नहीं लेते हैं। रिफ्लेक्शन तो हो गया, अब हमारा फोकस Refraction है। तो सबसे पहले आओ इस चीज़ को देखते हैं कि Refraction कैसे होता है, फिर आगे बढ़ते हैं। डन है? तो सबसे पहले इस ग्लास, ये जो ये तो आपको बोल दिख रहा है, इससे पहले हम लोग देखते हैं कि Refraction कैसे हो रहा है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ध्यान देने वाली बात यह है कि जहाँ जहाँ रिफ्लेक्शन होता है वहाँ वहाँ Refraction होता है। सबसे पहले अगर आप देखो तो जब मैं इस पर लाइट मार रहा हूँ तो लाइट रिफ्लेक्ट भी कर रही है और रिफ्रैक्ट भी कर रही है। तो आपको रिफ्लेक्शन को नहीं देखना है, Refraction को देखना है। तो अगर आप, ये हमारे पास नॉर्मल लेज़र है, अगर मैं इसको पानी में मारता हूँ तो आप देख सकते हैं कि लाइट जो है बेंड हो गई है, क्योंकि Refraction, क्योंकि लाइट जा रही है एयर से वाटर में। अगेन आप इस वाली लाइट रे को मत देखिएगा, क्योंकि ये तो बाहर निकलने वाली लाइट रे है, ये तो रिफ्लेक्ट होने वाली लाइट है, रिफ्लेक्शन वाले को नहीं देखना है। बट अगर आप वैसे देखें तो लाइट रे वैसे ऐसे थी, लेकिन जैसे इसको मैंने पानी में मारा ये बेंड हो गई, ऑल्दो कम हुई, लेकिन लाइट रे जैसे पानी में गई ये बेंड हो गई। अभी हम इसको अगर इससे देखें स्लैब से, तो क्या इस बार हम कांच का इस्तेमाल करेंगे तो लाइट रे आपको बहुत ज़्यादा बेंड होती हुई नजर आएगी। अगेन रिफ्लेक्शन को मत देखना, Refraction को देखना। लाइट जो है पहले नॉर्मल थी, अब जैसे ही ग्लास स्लैब में गई आपको काफ़ी ज़्यादा बेंड होते हुए नज़र आ रही होगी। और यही मैं इस पानी की बॉटल के साथ भी कर सकता हूँ, ऑल्दो इसमें पानी बहुत हिलेगा, बट जैसे ही पानी के अंदर लाइट रे गई, I hope आपको दिख रहा हो, इसमें थोड़ा सा उतना विजिबल नहीं होगा, बट जैसे ही लाइट रे पानी में गई तो लाइट रे क्या हो गई, बेंड, क्योंकि इसमें most of the light ray reflect हो रही है। तो बॉटल एक अच्छा एग्जाम्पल मैं कहूँगा नहीं है, बट जहाँ तक मुझे लगता है ये स्लैब सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि लाइट रे जब जा रही है तो मुझे लगता है ग्लास क्योंकि और ज़्यादा अभी हम पढ़ेंगे डेंसर मीडियम है जिसके वजह से लाइट ज़्यादा बेंड हो रही है। नॉर्मल ऐसे ग्लास में जाने के बाद ये कुछ ऐसे जो है वो बेंड हो रही है। तो ये हुआ हमारे पास Refraction जो है वो कैसे होता है। तो आई होप आपने देखा कि किस प्रकार से यहाँ पे Refraction जो है वो हो रहा है, ठीक है ना। अब अगर हम लोग बात करें आगे की कि Refraction के दो अलग-अलग केस बनते हैं, तो यहाँ पे आप लोग समझेंगे बेसिकली कि कैसे लाइट बेंड होती है कभी नॉर्मल की तरफ और कभी नॉर्मल से दूर। आओ इस बात को समझते हैं, ठीक है ना। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के ऊपर आगे का पूरा चैप्टर अब डिसाइड होने वाला है। तो ये अगर मेरे पास, इधर बनाता हूँ क्योंकि जगह मिल जाएगी थोड़ी, ये मेरे पास अगर एक मीडियम है तो हमारी ध्यान रखना लाइट चैप्टर में दो प्रकार के मीडियम होते हैं। एक होता है रेयरर मीडियम और एक होता है डेंसर मीडियम। नाम से लग रहा है डेंसर मीडियम मतलब घना मीडियम, जो कि सही भी लग रहा है कहीं ना कहीं, और रेयरर मीडियम मतलब कि कम घना, जो उसके मुकाबले कम घना हो। तो ध्यान रखिएगा दो प्रकार के मीडियम होते हैं। रे, ये तो पीछे हमारा पेज था ना, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इसके लिए, ठीक है, ये हमारे काम आएगा। ओए होए, ये तो भाई साहब कुछ और ही हमें दिख गया, कोई बात नहीं। आओ रेयरर मीडियम और डेंसर मीडियम को आओ जरा एक बारी समझ लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलो आओ, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं रेयरर मीडियम क्या है और डेंसर, ये आपको आगे पूरे चैप्टर में अब काम आने वाला है। रेयरर मीडियम क्या है, हिंदी अनुवाद तो ऐसा लग रहा है कि रेयरर मतलब कम घना और डेंसर मतलब ज़्यादा घना, जो कि सही भी है। बट रेयरर मीडियम हमारे लाइट चैप्टर में कैसे डिफाइन करेंगे, medium in which speed of light is greater. ऐसा मीडियम जिसमें स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होगी उसको हम रेयरर मीडियम कहेंगे। और डेंसर मीडियम क्या होगा, medium in which speed of light is less. यानी ऐसा मीडियम, अगर देखो पहली बात तो ये दोनों के दोनों मीडियम कंपैरेटिव वर्ड्स हैं, मतलब यहाँ पे कंपैरिजन चलेगा। अगर मैं बोलूँ कि मेरी हाइट बड़ी है या छोटी, तो इसका आंसर आप नहीं दे सकते। मेरे साथ अगर कोई बड़ा इंसान खड़ा हो लाइक ग्रेट खली, तो मैं आपको बहुत ही ज़्यादा छोटा लगूंगा। लेकिन मेरे साथ अगर रीमा मैम खड़ी हों जिनकी हाइट बहुत ही छोटी है, जो इस पोडियम पे खड़े होकर पढ़ाती हैं, तो मैं आपको बहुत ही बड़ा लगूंगा। द पॉइंट इज़ कि अब डीएम मत करना उनको यार कि मैंने ऐसा बोला था यार, प्लीज़, वरना अगला वन शॉट नहीं आ पाएगा, मेरे को घर से निकलवाओगे तो। बट द पॉइंट इज़ बच्चों कि जैसे कि आपने हाइट में कंपैरेटिवली बात की, बिल्कुल ऐसे ही डेंसर और रेयरर होता है। कभी भी ऐसा नहीं होता कि वाटर कौन सा मीडियम है, रेयर या डेंसर, ऐसा नहीं होगा। ये कंपैरेटिव शब्द होते हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूँ यहाँ पे, अगर ऑप्शन के लिए बोलूँ कि अगर मेरे पास वाटर एंड एयर का पेयर है तो वाटर मेरे पास हो जाएगा डेंसर, इसमें लाइट धीरे चलेगी और एयर हो जाएगा मेरे पास रेयरर। ये इस, ये हल्का है तो इसमें लाइट थोड़ा तेज चलेगी। वहीं पे अगर मैं आपको बोलूं वाटर एंड ग्लास, तो आई होप आप समझते हैं कि वाटर और ग्लास में वाटर इस बार रेयरर हो जाएगा। जहाँ पे वाटर एयर के रिस्पेक्ट में डेंसर था, लेकिन अब वो ग्लास के रिस्पेक्ट में रेयर हो गया और ग्लास यहाँ पे हो गया है डेंसर। अब आप सोच रहे होगे कि सर ठीक है, ये वाले केसेस में तो हमने देख के पता लगा लिया, बट क्या हम हर केस में देख के पता लगा पाएंगे? चलो आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन पे कि एक हमारे पास टेरपेंटाइन ऑयल है और एक हमारे पास ऑलिव ऑयल है, तो क्या पता लगा सकते हो? तो आंसर है शायद नहीं। अगर हमारे पास एक तरफ ग्लिसरीन है और एक तरफ मस्टर्ड ऑयल है तो क्या हम पता लगा सकते हैं? तो शायद आंसर है नहीं। मतलब अभी देख के, देख के नाम सुनते यहाँ तो हमने पता लगा लिया कि कौन रेयरर है कौन डेंसर है, बट वैसे हम कई बार नहीं पता लगा पाएंगे और ज़रूरत भी नहीं है। आगे जाके एक टॉपिक आएगा जिसका नाम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ने के बाद आप ये देख के भी पता लगा लोगे कि कौन सा मीडियम रेयरर है और कौन सा डेंसर है, बट अभी के लिए ज़रूरत नहीं है। आगे के लिए मतलब जब ये पूरा चैप्टर ख़त्म हो जाएगा वन शॉट, उसके एंड तक आप ये सीख जाओगे कि मैं कैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की मदद से ये पता लगा सकता हूँ कि कौन सा मीडियम रेयरर है और कौन सा डेंसर है, जब हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में बात करेंगे। ऑल्दो ये हम इस चैप्टर के लगभग लगभग लास्ट में पढ़ने वाले हैं, बट ठीक है अभी के लिए ये आया। अब दो मीडियम में से कौन सा रेयरर है कौन सा डेंसर है आपको अंदाजा लगभग हो गया है इन पेयर्स के लिए। अभी हम ऐसे ही पेयर्स की बात करेंगे जिनको आप देख के समझ जाओ। बट अगर मैं यहाँ पे दो अलग अलग केस लेता हूँ, जैसे कि पहला केस, अगर मेरा ऊपर वाला मीडियम रेयरर है और नीचे वाला मीडियम डेंसर है, मतलब लाइट रे अगर रेयरर से डेंसर मीडियम में जा रही है, अगर लाइट रे रेयरर से जा रही है किसी डेंसर मीडियम में तो क्या होगा? इस लाइट रे को सीधा चले जाना चाहिए था ऐसे, लेकिन जब भी लाइट रे रेयरर से डेंसर जाएगी तो बेंड हो जाएगी टूवर्ड्स द नॉर्मल, बेंड हो जाएगी टूवर्ड्स द नॉर्मल। ध्यान रखना, when light ray enters from a rarer, एक रेयरर मीडियम से अगर वो जाती है इनटू अ डेंसर मीडियम, यानी कि एक डेंसर मीडियम में, इट बेंड्स टूवर्ड्स नॉर्मल, यानी वो नॉर्मल की तरफ बेंड होगा। अब ये अगर एंगल आई है और ये अगर एंगल आर है, तो अब आप मुझे बताओ जल्दी से कमेंट सेक्शन में टाइम स्टैम्प देके कि एंगल आई और एंगल आर में क्या दोनों एंगल बराबर हैं? तो साफ दिख रहा है नहीं। सवाल किसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन पे, कौन सा एंगल बड़ा है, एंगल आई बड़ा है या एंगल आर बड़ा है? जल्दी से बताओ, जल्दी से। ओके ओके, आई होप आपने आंसर दे दिया है, एंगल आई बड़ा है या एंगल आर बड़ा है। हम्म
तो आंसर है कि एंगल आई इस केस में बड़ा होता है एंगल आर से, क्योंकि लाइट नॉर्मल की तरफ बेंड हो रही है तो साफ दिख रहा है कि एंगल आई जो है वो कम होगा। लेकिन वहीं पे अगर एक लाइट रे जाती है उल्टा, यानी कि अगर एक लाइट रे जाती है <clears throat> डेंसर से रेयरर मीडियम में, अगर एक लाइट रे जाती है डेंसर से रेयरर मीडियम में, तो ये हमारे पास एक डेंसर मीडियम है और ये हमारे पास एक रेयरर मीडियम है। तो अगर एक लाइट रे जाती है डेंसर से रेयरर मीडियम में तो क्या होगा? पहली बात तो ये हमारे पास इसका ओरिजिनल पाथ है, ये हमारे पास एंगल आई है। तो अगर एक लाइट रे जाती है डेंसर से रेयरर मीडियम में तो ये बेंड हो जाएगी अवे, ये इसका नॉर्मल पाथ है तो ये नॉर्मल से दूर, ये नॉर्मल है तो ये नॉर्मल से दूर away from the normal bend हो जाएगी और ये इतना बड़ा हमारे पास एंगल आर होगा। और शायद पूछने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन एंगल आई इस बार छोटा होगा और एंगल आर इस बार बड़ा। तो यहाँ पे आपने तीन अलग अलग शिक्षाएं ली हैं। पहली, अच्छा ऐसा क्यों होता है ये भी हम सीखेंगे, लेकिन पहली शिक्षा के लिए अगर एक लाइट रे जाती है रेयरर से डेंसर तो बेंड होती है टूवर्ड्स द नॉर्मल, और अगर वो जाती है डेंसर से रेयरर तो बेंड होती है अवे फ्रॉम द नॉर्मल, और एंगल आई एंगल आर के बराबर नहीं होता है। इस केस में एंगल आई बड़ा होता है एंगल आर से, और डेंसर से रेयरर जाएगी तो एंगल आर जो है वो जो है बड़ा होगा एंगल आई से। बात समझ में आती है? अब हम ये दोनों, अभी तक मैंने आपका जब लेज़र पास कराई तो मैं उसको एयर से वाटर में करवा रहा था, यानी रेयरर से डेंसर में करवा रहा था। आओ अब हम दो अलग अलग केसेस देखते हैं कि अगर एक लाइट रे जाएगी रेयरर से डेंसर तो वो कैसे बेंड होगी टूवर्ड्स द नॉर्मल, और डेंसर से रेयरर जाएगी तो कैसे बेंड होगी वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल. पहले इसको देखते हैं एक ग्लास प्रिज्म और लेज़र की मदद से। आओ पहले इसको देखते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। तो जैसे कि अभी हम ये देख भी चुके हैं, बट अगर एक लाइट रे रेयरर से डेंसर जा रही है तो आप देख सकते हैं बेंड हो रही है टूवर्ड्स द नॉर्मल. ये ये नॉर्मल है इसका, तो लाइट रे बेंड हो रही है towards the normal. I hope आप देख पा रहे हो। लेकिन वहीं पे अगर मैं इससे बाहर निकलने वाली लाइट रे देखूं तो आप देख सकते हो इससे बाहर निकलने वाली लाइट रे जो कांच से, ग्लास से एयर में जा रही है, जो ग्लास से एयर में जा रही है वो बेंड हो रही है अवे फ्रॉम द नॉर्मल. जो ग्लास से एयर में जा रही है वो बेंड हो रही है, आप देख सकते हैं अवे फ्रॉम द नॉर्मल. तो जो जो ऊपर जा रही है एयर से ग्लास वो बेंड हो रही है टूवर्ड्स द नॉर्मल, लेकिन जो जा रही है ग्लास से एयर वो बेंड हो रही है अवे फ्रॉम द नॉर्मल. हाँ जी ठीक है, तो आई होप अब आ, ये तो क्लियर हुआ कि जब भी लाइट रे जाएगी फ्रॉम रेयरर टू डेंसर तो बेंड हो जाएगी टूवर्ड्स द नॉर्मल, और जाएगी डेंसर टू रेयरर तो बेंड हो जाएगी अवे फ्रॉम द नॉर्मल. अब हमारे पास जैसे कि laws of reflection आए थे, अगर आपको याद हो तो laws of reflection में हम लोगों ने देखा था कि लाइट रे जो है आ, उसके दो लॉ थे। जब भी लाइट रे रिफ्लेक्शन करती थी तो कुल मिला के हमारे पास दो लॉ हुआ करते थे। पहला लॉ हमारे पास था कि angle I is always equals to angle R, जो कि यहाँ तो नहीं है, या तो आप देख ही रहे हो कि एंगल आई और एंगल आर बराबर नहीं है। लेकिन सेकेंड वहाँ पे जो लॉ था वो था incident ray, reflected ray and normal all lie on the same plane. अब यहाँ पे भी हमारे पास दो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो आते हैं। अब यहाँ पे हमारे जो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है, अब एक तो सेम ही लॉ है जैसे कि वहाँ पे था incident ray, reflected ray and normal all lie on the same plane. लेकिन यहाँ पे बस ऐसा होगा कि वो रिफ्लेक्टेड रे के बजाय रिफ्रैक्टेड रे आ जाएगा। तो incident ray, refracted ray and normal all lie on the same plane, ये सेम प्लेन में लाई करेंगे बिल्कुल वैसे ही जैसे कि रिफ्लेक्शन में था। तो हमारे पास पहला लॉ तो आप कह सकते हैं कि सेम ही है, इंसिडेंट रे रिफ्रैक्टेड आ गया बस रिफ्लेक्टेड की बजाय, and normal to the interference जहाँ पे भी नॉर्मल बनता है, all lie on the same plane. लेकिन जो सेकेंड लॉ है वो तो आप समझ सकते हो कि सेकेंड लॉ तो सेम हो ही नहीं सकता, वहाँ पे एंगल आई एंगल आर के बराबर था, यहाँ पे कभी एंगल आई बड़ा है तो कभी एंगल आर बड़ा है, डिपेंडिंग अपॉन कि लाइट कौन से मीडियम से कौन से मीडियम में जा रही है। अब अगर हम सेकेंड लॉ को पढ़ें तो सेकेंड लॉ को समझने के लिए आपके पास आपको ट्रिग्नोमेट्री आनी चाहिए। I hope आपने ट्रिगो सभी ने पढ़ ली है मैथ्स में, बेसिक साइन या कॉस या टेन इनके बारे में पता होना चाहिए। बाकी न्यूमेरिकल करेंगे तो पूरी ट्रिगो आनी चाहिए, जो कि अभी फ़िलहाल तो हम नहीं कर रहे हैं। अब जैसे कि सेकेंड लॉ कहता है कि अगर एक लाइट रे एक मीडियम वन से दूसरे मीडियम टू में जाती है, कोई भी, अभी हमें इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रही है या रेयरर मीडियम से डेंसर, अभी हमें इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि वो डेंसर से रेयरर मीडियम जाएगी या रेयरर से डेंसर, ठीक है ना। अभी सिर्फ इससे फ़र्क पड़ रहा है कि वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है। तो जब भी लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो आपको सबको पता है कि ये बेंड हो जाती है ना भाई, ये बेंड हो जाती है। अब ये एंगल आर है, तो अभी तक सेकेंड लॉ रिफ्लेक्शन का ये था कि एंगल आई और एंगल आर बराबर है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि जो एंगल आई है, सेकेंड लॉ यहाँ पे कहता है कि जो रेशो है एंगल आई का, अगर मैं साइन निकाल लूँ, है ना, जैसे एंगल आई कुछ है, थर्टी डिग्री है, फोर्टी है, फिफ्टी है, सेवेंटी है, एटी है, नाइन्टी, जो भी है, नाइन्टी तो खैर नहीं हो सकता, नाइन्टी से लेके जीरो के बीच में अगर कोई भी एंगल है तो साइन आई की जो भी वैल्यू है, तो साइन आई मतलब एंगल आई का साइन कंपोनेंट अगर मैं निकालता हूँ और ऐसे ही मैं एंगल आर का अगर साइन कंपोनेंट निकालता हूँ तो sine I by sine R का जो रेशो है, sine I by sine R का जो रेशो है, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा।
इसका मायने ये है, और ध्यान रहे for given pair of media and colour, मतलब आप लाइट का कलर चेंज नहीं करोगे। लाइट के कलर चेंज होने से क्या होता है, ये हम लोग ह्यूमन आई चैप्टर में पढ़ेंगे, वेवलेंथ चेंज होती है जिसके वजह से चेंजेस आते हैं। तो अभी कलर पे ध्यान ना देके हमारा जो मीडियम का पेयर है, यानी कि जिसको हम मीडियम का प्लूरल होता है मीडिया, यानी for given pair of media, अगर लाइट रे एयर से वाटर में जा रही है, अगर लाइट रे एयर से वाटर में जा रही है तो sine i by sine r का जो भी रेशो है, मान लो वो रेशो, मान लो थोड़ी देर के लिए वो रेशो 1.2 है तो 1.2 ही रहेगा, चाहे मैं एंगल आई की कोई भी वैल्यू रखूं, चाहे मैं एंगल आर की कोई भी वैल्यू रखूं, लेकिन अगर लाइट रे एयर से वाटर में जा रही है और अगर वो रेशो 1.2 आता है तो 1.2 ही रहेगा। मान लो एयर से ग्लास में जाती है और वही अगर 1.3 आ जाता है, ऐसे ही रफली मानने के लिए कह रहा हूँ, मान लो 1.3 आता है तो 1.3 रहेगा, यानी कि the ratio of sine i to sine r, यानी कि the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction, ये हमेशा कांस्टेंट रहता है अगर आप एक मीडियम को दूसरे मीडियम को, पेयर को कांस्टेंट रखो। यानी अगर लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है और पेयर कांस्टेंट है तो इनका जो रेशो है sine i by sine r का, ये हमेशा कांस्टेंट जो है वो रहेगा। इतना आपको समझना होगा, ठीक है जी, ओके डन है। अब इसी रेशो को हम आगे जाके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहेंगे, बट अभी नहीं। मैंने आपको बताया ऑल दो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमारा अगला टॉपिक है, लेकिन हम इस चैप्टर के लास्ट में इसको पढ़ने वाले हैं बिकॉज सबसे इंपॉर्टेंट और प्यारा टॉपिक भी यही है। But second law of refraction को स्नेल्स लॉ भी कहा जाता है। स्नेल एक साइंटिस्ट के सरनेम के पे है, उन्होंने ये लॉ दिया था, तो उन्हीं को ऑनर देने के लिए, इज्जत देने के लिए इस लॉ को हम स्नेल्स लॉ भी कहते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला दोबारा समझाता हूँ। लाइट रे एक मीडियम दूसरे मीडियम में जा रही है तो कुछ एंगल आई होगा, कुछ एंगल आर होगा। तो एंगल आई का जो साइन वैल्यू है और एंगल आर की जो साइन वैल्यू है उसका जो रेशो है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। ये कहता है हमारा सेकेंड लॉ। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता एंगल आई क्या ले रहे हो, एंगल आर क्या ले रहे हो। अगर आपने मीडियम का पेयर सेम ले रखा है तो sine i by sine r का जो रेशो है, इसकी जो वैल्यू है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगी। डन है, ओके। चलिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग बात कर रहे हैं लेंसेज के बारे में। और लेंसेज के बारे में पढ़ना बहुत इजी जॉब होने वाली है। क्यों? क्योंकि लेंसेज की पढ़ाई में आ, हमारी बहुत सारी पढ़ाई मिरर में काम आएगी। पहली बात तो लेंस है क्या? अगर एक लेंस दो स्फेरिकल ट्रांसपेरेंट सरफेस से मिलके बना है, जैसे कि ये हमारे पास एक लेंस है, ठीक है ना, इस लेंस, ये हमारा जो लेंस है वो दो स्फेरिकल सरफेसेस से मिलके बना हुआ है। मैं इसको पास वाले कैमरा से भी दिखा दूंगा, है ना, कि एक हमारे पास कन्वेक्स लेंस है और एक हमारे पास कनकेव लेंस होता है। फिलहाल अगर हम एक लेंस से देखें तो ये थोड़ा सा मोटा है, इससे ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा आपको। ये वाला मैं आपको कैमरा में पास से दिखाता हूँ।
ये जो लेंस हमारे पास है ये एक कन्वेक्स लेंस है, मैं बताता हूँ अभी इनके बारे में। लेकिन ऐसा कोई भी चीज़ जो दो स्फेरिकल सरफेसेस से मिलके बनी होती है इसे हम लोग कहते हैं लेंस, है ना। लेंस, अब कई बच्चों को लगता है कि जो लेंस है वो सिर्फ और सिर्फ दो प्रकार का होता है, बट ऐसा नहीं है, ठीक है ना। जो लेंस होता है वो सिर्फ दो प्रकार का नहीं होता है अगर सच बोला जाए तो, ठीक है ना। लेंस जो होता है वो सिर्फ दो प्रकार का नहीं होता है, लेंस बहुत सारे प्रकार के हो सकते हैं। आओ मैं आपको समझाता हूँ कैसे, ठीक है। ये आपके सिलेबस का हिस्सा तो नहीं होगा, बट अगर एक सरफेस कन्वेक्स है और दूसरा सरफेस भी कन्वेक्स है तो ऐसे लेंस को हम सच बोलूं तो कन्वेक्स ओ कन्वेक्स बोलते हैं, बिकॉज इसके दोनों सरफेसेस कन्वेक्स होते हैं। ओ मतलब बीच में ऑप्टिकल सेंटर होता है। अगर एक ऐसा सरफेस है और एक ऐसा है तो दोनों सरफेस कनकेव हैं, तो ऐसे लेंस का नाम कनकेव ओ कनकेव होता है। लेकिन आपको शायद ना पता हो, ऐसे भी लेंस होते हैं, इसको प्लेन ओ कन्वेक्स कहते हैं, क्योंकि एक सरफेस प्लेन है और एक बाहर निकला हुआ यानी कन्वेक्स है। आपको शायद ना पता हो, ऐसे भी लेंस होते हैं जिसका नाम कनकेव ओ प्लेन होता है। तो मतलब लेंसेज जो है कुल मिला के बहुत सारे प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन हमें जो पढ़ने हैं वो सिर्फ दो लेंसेज हैं, ठीक है ना। एक हमारे पास आएगा कन्वेक्स लेंस और एक आएगा हमारे पास कनकेव लेंस। अब फैक्ट क्या कहता है, कन्वेक्स लेंस कोई नाम ही नहीं होता है। आपको हैरानी होगी मेरे कहने पे, बट फैक्ट ये कहता है कि कन्वेक्स लेंस नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती है। सच्चाई है ये। वो तो हमने इसको प्यार से ऐसे बोलना शुरू कर दिया, बट एक्चुअली कन्वेक्स लेंस नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। इसका असली नाम क्या है, देखो इसका ये भी सरफेस बाहर निकला हुआ है तो ये सरफेस भी कन्वेक्स है, और ये सरफेस भी बाहर निकला हुआ है तो ये भी कन्वेक्स है। तो सच बोलूँ तो इसका असली नाम है कन्वेक्स ओ कन्वेक्स। जैसे ऐसा लग रहा है इसकी मम्मी इसको पार्क में से बुला रही है कि राजू ओ बेटा राजू, है ना, ऐसे convex O convex. But actually में इसका ये वाला सरफेस भी कन्वेक्स है, ये भी कन्वेक्स है, और बीच में ऑप्टिकल सेंटर है, तो इसका नाम पड़ता है कन्वेक्स ओ कन्वेक्स, और इसीलिए इसको प्यार से बाय कन्वेक्स भी कहते हैं। तो जब आप ट्वेल्थ में पहुंचोगे आपकी सारी किताबों में आप जाके चेक करना, आपको बाय कन्वेक्स लेंस ही नाम मिलने वाला है। अगेन कहीं ना कहीं उन्होंने भी कन्वेक्स यूज़ किया हुआ है, बट मोस्ट ऑफ द जगह पे उन्होंने बाय कन्वेक्स लेंस यूज़ किया हुआ है, बिकॉज कन्वेक्स लेंस कुछ होता ही नहीं है, हमेशा लेंस दो सरफेसेस से मिलके बनता है। ऐसे ही कनकेव लेंस, कनकेव लेंस की अगर बात करें तो कनकेव लेंस के दोनों सरफेसेस कनकेव होते हैं। ऑल्दो अगेन कनकेव कोई भी नाम नहीं है, बट इसका ये सरफेस भी कनकेव है और इसका ये सरफेस भी कनकेव है, बीच में ऑप्टिकल सेंटर है, तो इसका एक्चुअली पूरा नाम जो है वो है कनकेव ओ कनकेव।
और इसका जो सबसे कॉमन नेम हम लोग आगे जाके यूज़ करने वाले हैं वो है बाय कनकेव, इसी की तरह, क्योंकि इसके दोनों सरफेस कन्वेक्स है तो बाय कन्वेक्स, बाय मतलब दो, ऐसे इसके दोनों सरफेस कनकेव तो नाम पड़ गया बाय कनकेव। तो पॉइंट इज कि दोनों सरफेसेस जो है वो कन्वेक्स हों तो उसे हम, हम टेंथ में कन्वेक्स लेंस बोलेंगे, और दोनों सरफेस कनकेव हो तो उसे कनकेव लेंस। अब कई किताबें बहुत फनी तरीके से ऐसे भी लिखती हैं कि ऐसा लेंस जो बीच में से मोटा हो और कोने से पतला हो। <laughs> ये मुझे लेंस की परिभाषा तो नहीं लग रही है, मतलब किसी भी चीज़ की नहीं लग रही है, बट लेंस की परिभाषा तो नहीं लग रही है कि जो लेंस बीच से मोटा हो और कोनों से पतला हो। और आपको यकीन नहीं होगा, मैं नाम नहीं ले सकता, बट बहुत अच्छी अच्छी किताबें जो बहुत फेमस हैं, बहुत सारे बच्चे अपने एग्ज़ाम की तैयारी उनसे करते थे हमारे टाइम पे, तो अब तो खैर थोड़ी कम बच्चे उनको यूज़ करते हैं, और उनमें ये परिभाषाएं लिखी हुई हैं। मैं हिंट दे सकता हूँ, उस किताब के नाम के पीछे सिंह आता है। <laughs> बस अब इससे ज़्यादा नहीं बोलूँगा। उस किताब में ये लेंस की जो परिभाषाएं लिखी हुई हैं कन्वेक्स और कनकेव की, वो यही है कि जो बीच से मोटा और कोनों से पतला हो। ठीक है, इसको पहचान के रूप में यूज़ किया जा सकता है, बट ये परिभाषा नहीं है। परिभाषा क्या है, जब दोनों सरफेसेस कन्वेक्स हों तो बाय कन्वेक्स, दोनों सरफेसेस कनकेव हों तो बाय कनकेव। ठीक है, अब जैसे कि हम लोगों ने और रूल्स बनाए थे कन्वेक्स और concave mirror के, ऐसे हमें रूल्स बनाने हैं कन्वेक्स और कनकेव लेंस के। ठीक है, आप में से जिसको भी लेंस या मिर-, अ, अ, मिरर तो मैंने बनाना सीख ही लिया था, लेंस बनाना नहीं आता है, तो मैं दोनों के पहले पहले, अ, डायग्राम बहुत समझा के बनाऊंगा, तो ध्यान से सुनना, उसके बाद हम आगे फिर बढ़ेंगे। ठीक है, तो Refraction ऑफ पैरेलल रे, एक तरफ मैं बनाऊंगा कन्वेक्स, एक तरफ कनकेव। ठीक है, ध्यान सुनना। सबसे पहले आपको बनानी है प्रिंसिपल एक्सेस, उसके बाद अगेन आपको कंपास जो है वो 6 सेंटीमीटर का लेट से खोल लेना है। इसके बाद एक आर्क आपको ऐसे लगानी है, यहाँ पे पॉइंट नहीं मार्क करना है, कंपास के निडल यहाँ रख के एक आर्क आपको यहाँ लगानी है, फिर कंपास के निडल यहाँ रख के एक बार देख लेना पेंसिल यहाँ रख के कि यहीं यहीं आ रही है कि नहीं, वरना थोड़ी बहुत निडल आगे पीछे करके दूसरी आर्क आपको यहाँ लगा देनी है। तो ये आपका बन जाएगा हमारे पास कन्वेक्स लेंस। फिर क्या करना है, यहाँ से आपको एक डॉटेड लाइन खींचनी है और ये हमारे पास ऑप्टिकल सेंटर, जैसे कि वहाँ पे सारे के सारे डिस्टेंसेस हमने पोल से नापे थे, यहाँ पे सारे के सारे डिस्टेंस हम ऑप्टिकल सेंटर से नापेंगे जो कि इसके लेंस के बीच में है। ठीक है, अगेन हम लोग क्या करेंगे, वही काम करेंगे, 3 सेंटीमीटर पे और 6 सेंटीमीटर पे। इसका यहाँ पे फोकस होता है, क्यों? क्योंकि ये सारी पैरेलल आने वाली लाइट रे को इधर मिलाएगा। आपको सबको पता है शायद कि कन्वेक्स लेंस को हम कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, क्योंकि ये लाइट को एक जगह पे कन्वर्ज कर देता है। नहीं पता है तो मैं यहाँ पे एक रफ डायग्राम बनाऊं। अगर कन्वेक्स लेंस के ऊपर पैरेलल लाइट रे मारी जाए तो ये लाइट रे को एक जगह पे इकट्ठा कर देता है, इसलिए इसका नाम एक कन्वर्जिंग लेंस भी है।
वहीं पे ये बिल्कुल उल्टा करता है, ये लाइट को फैलाता है। ये जो लेंस है ये लाइट को फैलाता है। अगर इसके ऊपर पैरेलल लाइट रे गिरती है तो इसके ऊपर जो पैरेलल लाइट रे गिरती है ये उस लाइट को फैलाता है और ऐसा लगता है कि लाइट रे एक पॉइंट से फैल रही है, तो ये लाइट एक्चुअली में डाइवर्ज हो जाती है कुछ इस प्रकार से। तो जैसे कि वहाँ पे भी था, एक का फोकस एक तरफ और एक का फोकस ऑपोजिट तरफ था, यहाँ पे भी ऐसा होता है। कन्वेक्स का फोकस राइट साइड पे होता है और कनकेव का फोकस जो है बच्चों वो लेफ्ट साइड पे होता है। बट अच्छी बात यह है कि लेंस में लाइट रे दोनों तरफ से आ सकती है। अगर इधर से लाइट रे आई तो कन्वेक्स का फोकस इधर हो जाएगा और इधर से आई तो इधर हो जाएगा, तो इस वजह से ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है। तो ये हमारा फोकस है। अब क्योंकि यहाँ पे सी नहीं होता है बट हमें सी की याद आएगी, काम आएगी, तो हम यहाँ पे इसको टू एफ लिख देते हैं। टू एफ को अगेन आप सी भी बोल सकते हो, बट एक्चुअली में यहाँ पे कोई सेंटर ऑफ कर्वेचर है नहीं, इसलिए टू एफ कहा जाता है। अब ऑप्टिकल सेंटर से तीन पे अगर आपने एफ बनाया और छः पे अगर आपने टू एफ बनाया तो बिल्कुल, क्योंकि लाइट रे इधर से भी आ सकती है, तो ये एफ है और ये टू एफ है। अब इनको अलग अलग देखने के लिए हम इसको नाम डैश दे देंगे, है ना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये एफ है, ये टू एफ है, ये एफ डैश है और ये टू एफ डैश है, ताकि ये थोड़ा डिफरेंशिएट हो सके। वहीं पे अगर मुझे कनकेव बनाना हो तो अगेन मैं प्रिंसिपल एक्सिस बनाऊंगा और इस बार मैं यहाँ पे आर्क लगाऊंगा। अब जब मैं दूसरी आर्क लगाने जाऊंगा तो मैं पेंसिल निडल यहाँ रख के देखूंगा, पेंसिल यहाँ नहीं आनी चाहिए बल्कि इधर और इधर कहीं आनी चाहिए, और फिर मैं अपनी सेकेंड आर्क लगा दूंगा, है ना। फिर मैं इन दोनों को स्केल से जोड़ दूंगा, ये मेरा बन जाएगा कन्वेक्स लेंस। बीच से रफली डॉटेड लाइन आ गई, ये मेरा हो गया ऑप्टिकल सेंटर। यहाँ से नापूंगा, तीन पे आ जाएगा मेरे पास एफ, छः पे आ जाएगा टू एफ, तीन पे आ जाएगा मेरे पास एफ डैश और छः पे आ जाएगा टू एफ डैश। अब अगर मुझे इसको कन्वेक्स से उल्टा दिखाना है, क्योंकि कन्वेक्स में, क्योंकि हम सारी लाइटें इधर से लेके आने वाले हैं, यहाँ पे मिलेगी तो ये फोकस है, तो इसमें अगर मुझे इसको उल्टा दिखाना है तो हम लोग क्या कर देते हैं, ऑल्दो मैंने आपको बताया कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट किताबें क्या कर देती हैं, इसको एफ डैश और टू एफ डैश बोल देती हैं और इसको एफ, क्योंकि हमारे लिए लाइटें यहाँ से आएंगी और यहाँ मिलती हुई नजर आएंगी तो ये फोकस होगा, और यहाँ से जाएंगे और यहाँ मिल जाएंगे तो ये फोकस होगा। मैंने पहले वाले में ज़्यादा मेहनत की, बाकियों में मैं बस बनाऊँगा, या आगे जाके तो जब हम इमेज फॉर्मेशन करेंगे तो ये बने हुए ही आएंगे, ठीक है ना, ध्यान रखना। चलो आ, याद करेंगे मिरर में हमारे पास कितने रूल्स थे, तो आंसर है चार रूल्स थे। लेंस में अच्छी बात यह है कि हमारे पास तीन ही रूल्स हैं और तीनों ही बहुत अच्छे रूल्स हैं और तीनों में से हम किसी का भी इस्तेमाल करके अगेन इमेज फॉर्मेशन करेंगे। तो पहले ये रूल्स देखते हैं, फिर इन रूल्स को इस लेज़र की मदद से और इस कन्वेक्स लेंस की मदद से एक बार हम देखने की भी कोशिश करेंगे, ठीक है जी। चलो आओ, सॉरी, तो सबसे पहला रूल, अगर एक लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है, अब यहाँ पे एक बड़ी ही ध्यान देने वाली बात जो ज़्यादातर बच्चे नहीं ध्यान देते हैं और गलत करते हैं, मैं पता नहीं क्यों देखता हूँ बहुत सारे टीचर्स भी इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करवाते हैं, ठीक है ना। और ये फोकस है तो बहुत छोटी बात, लेकिन फोकस करवाने वाली है। क्यों है फोकस करवाने वाली? क्योंकि अगर आप फोकस नहीं करवाओगे इस बात पे तो ये बात ज-, ओए होए क्या बात है, कोई बात नहीं, अगर आप इस बात पे फोकस नहीं करवाओगे तो रे डायग्राम गलत हो जाएंगे। अब जैसे कि हमारे पास ये एक लेंस है ना, ये लेंस है, अब लेंस में लाइन है, अब अगर लाइट यहाँ जाएगी तो बच्चे को लगता है लेंस तो यहाँ से शुरू हो गया तो Refraction यहीं से ही कराना होगा, बात तो सही है, लेकिन डायग्राम में हम लाइट रे को लेके जाते हैं इस डॉटेड लाइन तक, इस डॉटेड लाइन तक सीधा लेके जाना है, और जो भी होगा इधर या इधर वो सब इस लाइन के बाद होगा। आसान भाषा में कहूँ कि Refraction की जो शुरुआत है वो आप इस डॉटेड लाइन से कराओगे, ठीक है ना। तो अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो ये फोकस से पास हो जाएगी, अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो ये फोकस से पास हो जाएगी, सिंपल सा रूल। और यहाँ पे अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो ऐसा लगेगा, अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो ऐसा लगेगा कि ये फोकस से पास हो रही है। अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो ऐसा लगेगा कि ये फोकस से पास हो रही है। बात समझ में आई? ऑल दो ऐसा लगेगा बट वो होगी नहीं। ये रूल नंबर फर्स्ट हुआ। फिर अगर बात करें रूल नंबर सेकंड की, अगेन प्रिंसिपल एक्सिस, दो आर्क लगा दी हमने, ये हमने डॉटेड लाइन बना दी, ये हमारा एफ हो गया, ये हमारा टू एफ हो गया, ये हमारा एफ डैश हो गया और ये हमारा टू एफ डैश हो गया। अगला रूल क्या कहता है? बिल्कुल पहले वाले रूल से उल्टा हो जाएगा। पहले वाले रूल में क्या था भाई, पैरेलल जा रही थी तो फोकस से पास, यहाँ पे क्या होगा भाई, यहाँ पे होगा फोकस से जाएगी तो पैरेलल हो जाएगी, ठीक है जी, फोकस से जाएगी तो पैरेलल हो जाएगी। आओ समझें कैसे। अगर एक लाइट रे फोकस से पास होती है और यहाँ गिरती है लेंस पे, तो टकराने के बाद Refraction के बाद ये पैरेलल हो जाएगी, ठीक है जी। और इसमें भी ऐसा है, अगर एक लाइट रे फोकस की तरफ जा रही होगी, फोकस की तरफ जा रही होगी तो टकराने के बाद यानी कि Refraction के बाद पैरेलल हो जाएगी। लेकिन सबसे प्यारा रूल और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला रूल भी रूल नंबर हमारे पास थर्ड है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला भी और सबसे प्यारा रूल भी यही है, ठीक है जी। चलो आओ देखते हैं क्या।
तो ये हमारे पास ऑप्टिकल सेंटर, ये हमारे पास एफ, ये हमारे पास टू एफ, ये हमारे पास एफ डैश है और ये हमारे पास टू एफ डैश है, ठीक है। अब इसमें सबसे प्यारा रूल क्या कहता है, अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे गिरती है तो बिना किसी Refraction के ये स्ट्रेट चली जाएगी, सीधी चली जाएगी। अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे गिरती है तो बिना किसी Refraction के ये सीधी जो है वो चली जाएगी, स्ट्रेट चली जाएगी। अरे एकदम से एक बात याद आई, बता दूं मैं आपको, ये जो स्लैब है मैंने आपको बताया था, इसकी पढ़ाई एन सी ई आर टी ने इस चैप्टर में दे रखी है। हम इसको ह्यूमन आई में करते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था कि इसको और प्रिज्म की पढ़ाई को हम कंपेयर करके पढ़ाते हैं। दोनों की पढ़ाई बहुत हद तक सिमिलर है और सिमिलर होके भी अलग है, तो उसको हम कंपेयर करते हैं, ज़्यादा मज़ा आता है। इसलिए मैं स्लैब को हर साल, आप लास्ट ईयर भी जाके अगर वीडियोस देखोगे तो मैंने ऐसा, हमेशा ही ऐसे करता हूँ, हर साल दस साल से ऐसा करता आ रहा हूँ। मैं स्लैब को हमेशा से ह्यूमन आई में पढ़ाता हूँ क्योंकि वहाँ पे पढ़ने का मज़ा ही अलग है। बट यहाँ पे अगर मैं ये रूल बनाता हूँ सेम कि अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे गिरेगी, ये आखिरी रूल है लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग रूल भी है, ये सबसे ज़्यादा भी इस्तेमाल होने वाला है। तीन ही रूल हैं भाई हमारे पास, ठीक है जी। और अगर एक लाइट रे गिरती है अगेन ऑप्टिकल सेंटर पे, ऑप्टिकल सेंटर पे तो स्ट्रेट जो है वो बिना किसी Refraction के पार हो जाएगी, ठीक है। दोनों में रूल भी सेम ही है, देखो बाकी में तो फिर भी कुछ ना कुछ डिफरेंस है, अपीयर हो रही है, लेकिन यहाँ तो रूल भी सेम है कि अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे गिरेगी तो स्ट्रेट चली जाएगी, ठीक है। अब जैसे कि वहाँ किया था ऐसे यहाँ करेंगे हम लोग, कोई भी आ, तीन रूल में से कोई दो रूल लगा के इमेज फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे भी छः केस, जैसे वहाँ पे छः केस आए थे, यहाँ पे भी छः केस आएंगे। बट यहाँ पे मैं इस चीज़ की टेंशन नहीं लूँगा कि पहले कौन सा कराऊँ बाद में कौन सा कराऊँ, क्योंकि अब हमें पता है कि क्या। अच्छा, यहाँ पे एक बहुत बड़ा चेंज आने वाला है, क्या वहाँ पे जो रियल इमेज थी वो मिरर के फ्रंट में बनती थी, यहाँ पे जो रियल इमेज होगी वो लेंस के इधर बनेगी, यानी कि राइट में। क्यों? क्योंकि भाई साहब ये लेंस हैं, ये Refraction करते हैं, ये लाइट को आर पार कर देते हैं। अब अगर लाइट को आर पार करेंगे तो वहाँ पे लाइट रेज एक्चुअली में जाके मिलेंगी। आओ ज़रा समझते हैं। सबसे पहले तो ऑब्जेक्ट तो इन्फानाइट पे ही है जी, लो ऑब्जेक्ट अगर इन्फानाइट पे है तो आपको पता है लाइट रेज जो है वो पैरेलल आएंगी। ऑब्जेक्ट जो है अगर वो इन्फानाइट पे है तो लाइट रेज जो है वो पैरेलल आएंगी, और अगर लाइट रेज पैरेलल आई, अगर लाइट रेज पैरेलल आई तो ये फोकस पे जाके मिल जाएंगी, ठीक है ना। अगेन वही तीन चीज़ें, नेचर, पोजीशन, साइज, ठीक है। तो नेचर इस, क्योंकि लाइट रे असली में मिल रही है, डॉटेड नहीं है, तो रियल। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मिरर में रियल इमेज इधर थी लेकिन लेंस में इधर होती है, और क्योंकि रियल के साथ हमेशा
इन्वर्टेड चलता है तो रियल एंड इन्वर्टेड। पोजीशन की बात करें तो एट फोकस, और साइज की बात करें तो पॉइंट साइज्ड, ठीक है ना। तो यार देखो यार, बहुत कम टीचर, मैं आप अगेन अपनी तारीफ नहीं कर रहा, बहुत कम टीचर्स होंगे जो आपको डायग्राम पूरा यहाँ बनवाएंगे, है ना। मैं देख रहा था वन शॉट्स लोगों के, मैं इसलिए देखता, मैं एक्चुअली सच बताऊं आपको लगेगा कि मैं ऐसे ज़्यादा बोल रहा हूँ, मैं कभी भी यूट्यूब के ना टीचर की वीडियोस देखता नहीं, मुझे लोग भेजते हैं कि देखो ये कर रहे हैं, देखो वो कर रहे हैं, हमारी टीम के लोग भेजते रहते हैं, ऐसी बात है कि यार देखो इन्होंने ऐसे किया, इन्होंने ऐसे किया, ऑल्दो मैं कभी देखता नहीं हूँ खुद से, है ना। मैंने अभी ना क्या किया था, ये जो मैं सेटअप कर रहा हूँ, पता नहीं अगर, अगर कोई मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करता है तो वो ये बात जानता होगा कि मैंने हुआ क्या था कि मैंने इस पूरे सेटअप का बिहाइंड द सीन डाला था, खासकर वो नोरा फतेही वाले उसका और एक्सपेरिमेंट का। तो और ये हमारा ना टीम, हमारी टीम का एक ग्रुप बना हुआ है जहाँ पे सारे कोर लोग हैं, मतलब सारे मेन लोग हैं। तो वहाँ पे मैसेज आ गया कि आप ये वीडियो अभी यहाँ से हटा दें क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारे लोग हैं जो इसको फिर आपसे पहले अगर कर दें। <laughs> मतलब ये लोग सोचते हैं हमारी टीम के लोग, मैं नहीं सोचता, मैं तो कहता हूँ मैं तो अगर इंस्पायर कर पा रहा हूँ लोगों को आ, आ, इस तरीके से पढ़ाने के लिए तो मुझे बड़े अच्छा लगता है। मैं देखता हूँ कि मेरे आने से पहले लोग पढ़ा रहे थे अच्छा, मतलब मैं अच्छे की बात नहीं कर रहा हूँ, तरीके की बात कर रहा हूँ, लोग पढ़ा रहे थे, ऐसी बात नहीं है, बहुत लोग पढ़ा रहे थे, लेकिन ऐसा कोई नहीं पढ़ा रहा था एक्सपेरिमेंट करके। इंडिया में तो शायद नहीं थे, वॉल्टर लुइन सर थे, पढ़ाते थे वहाँ, और अगर पढ़ाते भी होंगे तो कोई जानता नहीं था उनको। लेकिन जो बड़े बड़े टीचर्स थे जो नॉर्मल तरीके से तो बहुत अच्छा पढ़ाते थे लेकिन एक्सपेरिमेंट नहीं करते थे, उन्होंने भी ये सब करना शुरू कर दिया। एंड दैट इज़ हाउ मुझे ये बहुत, मुझे इससे कई लोग कहते हैं कि आपको अजीब नहीं लगता, मुझे बहुत अच्छा लगता है। किसी ने मुझसे पूछा था एक बार कि आपका सपना क्या है आगे जाके, तो मैंने यही बोला था, पॉडकास्ट हुआ था मेरा एक, तो मैंने यही बोला था कि मेरा सपना यही है कि हर कोई इसकी इंपॉर्टेंस को समझे। बड़ा अच्छा लगता है लोग इसको फॉलो कर रहे हैं। चलो, तो यहाँ पे हमारे पास जो नेचर है वो रियल एंड इन्वर्टेड है, पोजीशन जो है वो फोकस पे है और साइज़ जो है वो पॉइंट साइज है, ठीक है। अब अगला आपको पता है क्या होने वाला है, टू एफ के पीछे, क्योंकि वहाँ पे जो हमारे लिए सी था उसका काम यहाँ पे टू एफ करेगा। टू एफ क्या है, कुछ भी नहीं है, फोकस का डबल है। अगर ये तीन है तो ये छः है, ये तीन है तो ये छः है, है ना, ठीक है ना। तो ये सी का ही काम करने वाला है। तो देखो अगला क्या आ गया, सी या टू एफ कह लो, जो भी कह लो, इसके पीछे। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट होने वाला है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट की हाइट एज सच मैटर नहीं करेगी, आप ट्वेल्थ में जानोगे क्यों, बस आपके लेंथ से बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो दो रूल लगाने वाले हैं। पहला रूल, अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो कहाँ से पास हो जाएगी भाई, फोकस से पास हो जाएगी, है ना। और अगला रूल, अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी तो वहीं से आगे निकल जाएगी, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ी कर दी है। अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी तो वहीं से आगे निकल जाएगी। अब क्या आपको याद है कि जब वहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट को सी के पीछे रखा था तो इमेज सी और एफ के बीच में बनी थी। यहाँ पे देखो वही हुआ, हमने ऑब्जेक्ट को सी के यानी टू एफ के पीछे रखा तो इमेज सी और एफ यानी एफ और टू एफ के बीच में बनी है। तो सब कुछ रिपीट होने वाला है, अभी आप देखते चलो, ठीक है जी। और इमेज छोटी भी बनी है। तो ये हमारी इमेज है जो कि ए डैश और बी डैश है, है ना भाई। तो यहाँ पे हमारे पास आता है तो नेचर, पोजीशन और साइज। तो नेचर क्या है आप देख सकते हैं, रियल है और इन्वर्टेड भी है। पोजीशन क्या है, बिटवीन एफ है एंड टू एफ है, है ना, between F and two F है। और साइज क्या है आप देख सकते हैं, साइज है डिमिनिश्ड, साइज इसका छोटा है यानी कि साइज इसका है डिमिनिश्ड, है ना भाई, ठीक है जी। इसके बाद आपको पता है क्या होने वाला है, टू एफ पे आएंगे तो इमेज जो है वो टू एफ पे बन जाएगी। अब देखो टू एफ पे आ गया, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया ए बी नाम का, वही दो रूल लगा रहे हैं, पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास हो जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी तो वहीं से आगे निकल गई। तो यहाँ पे ही सेम हमारी ए डैश और बी डैश इमेज बन गई। I hope इसका नेचर पोजीशन साइज तो हो ही जाएगा भाई। नेचर बोलो रियल एंड इन्वर्टेड लिख लेना, लेकिन मैं थोड़ा टाइम बचा रहा हूँ। पोजीशन हो गया between, no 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 sorry, position तो टू एफ ही हो गया और साइज सेम। याद करो वहाँ ऑब्जेक्ट सी पे रखा था तो इमेज सी पे बनी थी, यहाँ पे ऑब्जेक्ट टू एफ पे रखा है तो इमेज टू एफ पे बनी है। बस फर्क ये है कि टू एफ इधर का नहीं है उधर का है, है ना। तो नेचर पोजीशन साइज लिख लेना। अब क्या होगा, एफ और टू एफ के बीच में, जब वहाँ पे एफ और सी के बीच में रखा था तो इमेज सी के बियॉन्ड गई थी और मैग्नीफाइड, तो यहाँ पे मुझे उम्मीद है कि टू एफ के पीछे जाएगी और मैग्नीफाइड, क्योंकि सब कुछ ही रिपीट हो रहा है तो शायद ये भी होगा। शायद क्या मतलब, मुझे तो पता ही होगा, मैं तो एक्टिंग कर रहा हूँ, मैं तो आपके रिस्पेक्ट से कह रहा हूँ, है ना भाई। तो ये हमारे पास ए बी है, रूल लगाएंगे भाई, आओ। पहला रूल, अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास हो जाएगी, और अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी तो वहीं से आगे निकल जाएगी। तो यहाँ पे हमारी जो है वो इमेज फॉर्म हो जाती है A dash and B dash, A dash and B dash, है ना भाई। तो ए डैश बी डैश हमारी इमेज फॉर्म हो जाती है। तो ये जो हमने रूल्स पढ़े, इन रूल्स की आ, मदद से ही हम इमेज फॉर्मेशन जो है वो कर रहे हैं। डन है, ठीक है। अभी मैं आपको लेंसेज से लाइट को रिफ्लेक्ट, सॉरी रिफ्रैक्ट होते हुए भी दिखा रहा हूँ, रूल्स दिखा रहा हूँ। मैं आपको वो कन्वेक्स लेंस से दिखाऊंगा क्योंकि कन्वेक्स और कनकेव सेम ही बात है, जैसे कि मिरर में था ना। हम्म, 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 हम्म। चलो ठीक है, ओके। तो ये आ गया। अब इसमें again nature position size, nature है रियल एंड इन्वर्टेड, पोजीशन है बियॉन्ड टू एफ और साइज है इसका मैग्नीफाइड। अब इसका हमारे पास सेकंड लास्ट केस, जब ऑब्जेक्ट कहाँ आ जाएगा एफ के ऊपर, अब अगर ऑब्जेक्ट एफ के ऊपर आएगा तो याद करेंगे जब वहां पे ऑब्जेक्ट एफ पे रखा था तो क्या हुआ था, आंसर है इमेज इन्फानाइट पे बन गई थी, लाइट रेस पैरेलल आ गई थी, है ना। तो भाई यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हम लोग उम्मीद लगा के बैठे, तो लाइट रे जाएगी पैरेलल तो कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से, और यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी तो वहीं से आगे। अब आप देख सकते हैं क्योंकि लाइट रेस पैरेलल आ गई हैं तो कहीं नहीं मिलेंगी, कहीं नहीं मिलेंगी तो कहाँ जाके मिलेंगी भाई, इनफाइनाइट पे। कहीं नहीं मिलेंगी तो कहाँ जाके मिलेंगी भाई, इनफाइनाइट पे। तो अगेन इसका नेचर, पोजीशन और साइज, अगेन इसका नेचर, पोजीशन और साइज। नेचर क्या है इसका भाई, तो यहाँ मिलेगी तो रियल एंड इन्वर्टेड, साइज बोलें तो हाईली मैग्नीफाइड और पोजीशन बोलें तो एट इनफाइनाइट हो जाएगी। And last but not the least, आपको याद होगा सबसे इंपॉर्टेंट केस, अगर हमारा ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में आ जाता है, अगर हमारा ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में आ जाता है तो ये सबसे प्यारा केस क्यों है, जल्दी बताओ। तो ये सबसे प्यारा केस इसलिए है क्योंकि ये इकलौता केस है जहाँ पे इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है। यस, ये इकलौता केस है जहाँ पे इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है। आओ जी बना लेते हैं, और ये आखिरी केस भी है हमारे कन्वेक्स लेंस का। तो सब कुछ रिपीट हो रहा है। अब मुझे याद है हमने वहाँ पे आधे घंटे का टाइम लगाया है अभी, अ, वो मिरर के रे डायग्राम बनाने में, और यहाँ शायद पाँच दस मिनट में हमने, क्योंकि बिल्कुल सब कुछ सिमिलर सा ही हो रहा है, तो ऐसा है ना, ये ऑप्टिकल सेंटर तो है। चलो, अगर लाइट रे पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास हो जाएगी, और अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से जाती है तो वहीं से आगे। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों लाइट रेज आगे जाएंगी तो और फैल जाएंगी। अब अगर और फैल जाएंगी, नहीं मिलेंगी तो क्या होगा, तो फिर हम इसको अगर पीछे डॉटेड लाइन से मिलाते हैं, अगर हम इसको पीछे डॉटेड लाइन से मिलाते हैं तो यहाँ जाके ये मिल जाएंगी। और अगर ये डॉटेड लाइन से मिली है यानी कि हमने ज़बरदस्ती मिलाया है, तो ये हमारे पास ए डैश और बी डैश मिल जाएगी। अब यहाँ पे इसकी पोजीशन के बारे में थोड़ा सा मैं डिस्कशन करना चाहूँगा, क्योंकि बच्चे हमेशा गलती करते हैं। नेचर तो आप सबको दिख ही रहा है, डॉटेड से मिलाया है, और क्योंकि ये लेंस के फ्रंट में है तो वर्चुअल है, और सीधी भी है तो इरेक्ट भी है। साइज भी आपको दिख रहा होगा, मैग्नीफाइड भी लिख सकते हैं, हाईली मैग्नीफाइड भी लिख सकते हैं। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो है वो है पोजीशन। अब अगर मैं आपसे पूछूं क्या पोजीशन है, हो सकता है आप बोलो कि पोजीशन है between F and two F, but सच बोलूं तो इस केस में आपकी जो इमेज है वो टू एफ के पीछे भी बन सकती है, टू एफ पे भी बन सकती है, और एफ और टू एफ के बीच में भी बन सकती है।
यहाँ पे हमारी जो इमेज है उसकी पोजीशन फिक्स नहीं होती। आप ही चाहे करके देख लेना, आप ऑब्जेक्ट को इधर लेके जाना इमेज और पीछे खिसक जाएगी, आप ऑब्जेक्ट को इधर लेके जाना इमेज और आगे खिसक जाएगी। तो कोई भी एक्चुअली में इसकी कोई फिक्स्ड पोजीशन नहीं है, ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। इसीलिए हम इसकी पोजीशन में लिखने वाले हैं इन फ्रंट ऑफ लेंस, क्योंकि पहली बात तो ये एक लौता ही केस है, इसके अलावा और किसी भी केस में इमेज इसके आगे नहीं बनती है, तो इन फ्रंट ऑफ लेंस इसका आ, अच्छी पोजीशन होगी। ठीक है, आओ एक बार कन्वेक्स लेंस से हम लोग एक बार रे डायग्राम्स जो है वो देख लेते हैं कि कैसे हमारी जो लाइट रे है वो बेंड होती है टूवर्ड्स अवे। ये सब एक बार आओ इसको देख लेते हैं, तीनों रूल देख लेते हैं। पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास, फोकस की तरफ जाएगी तो पैरेलल, और ऑप्टिकल सेंटर पे जाएगी तो सीधा। आओ एक बार ये तीनों के तीनों रूल्स जो हैं वो देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो अब हमारे पास है कन्वेक्स लेंस। अब हम कन्वेक्स लेंस से सबसे पहले रूल्स को देखते हैं। तो हमने पहला रूल क्या पढ़ा था कि अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो फोकस से पास हो जाएगी, यानी कि ये कन्वर्ज कर देगा। तो अगर एक लाइट रे पैरेलल जा रही है तो आप देख सकते हो कि ये फोकस से, मैंने आपको बताया था जहाँ जहाँ रिफ्लेक्शन होता है वहाँ वहाँ Refraction, आपको सिर्फ Refraction पे फोकस करना है। तो अगर एक लाइट रे पैरेलल जाएगी तो देख सकते हो आप कि कैसे इसने लाइट को कन्वर्ज कर दिया और ये फोकस से पास हो गया। अगर लाइट रे पैरेलल जाएगी तो ये फोकस से पास हो जाएगी, है ना। और अगर मैं इसी का उल्टा वर्जन करूं कि अगर एक लाइट रे को फोकस से पास कराऊं तो आप देख सकते हो ये पैरेलल हो गई है। अगर मैं एक लाइट रे को फोकस से पास कराऊंगा तो पैरेलल हो गई, पैरेलल लेके जाऊंगा तो फोकस से पास, फोकस से पास कराऊंगा तो पैरेलल। लेकिन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला रूल कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला रूल है लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे जब गिरती है। तो अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे गिरेगी तो आप देख सकते हैं बिना किसी डेविएशन के वो सीधी चली जाएगी। अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर पे गिरेगी तो आप देख सकते हैं बिना किसी डेविएशन के वो सीधी चली जाएगी, चाहे मैं इसको ऊपर से मारूं चाहे मैं इसको नीचे से मारूं। तो ये सेम रूल्स हमारे कनकेव लेंसेज में भी लगते हैं। ओके, हाँ जी, तो अल्टीमेटली रूल्स भी हो गए और अब हम ये भी समझ गए कि जो कन्वेक्स लेंस है उसकी जो इमेज फॉर्मेशन है वो एग्जैक्टली concave mirror जैसी है और बिल्कुल बिल्कुल ये भी हर प्रकार की इमेज बनाता है, real, inverted, virtual, erect, diminished, magnified, हर प्रकार की इमेज जो है ये वो फॉर्म कर रहा है। अब अगर बात करें कनकेव लेंस की तो कनकेव लेंस आपको convex mirror की याद दिलाएगा बिल्कुल। यहाँ पे भी सिर्फ दो ही केस हैं, एक ऑब्जेक्ट क्यों ऑप्टिकल सेंटर और इन्फानाइट के बीच में कहीं पे और एक इन्फानाइट पे, क्योंकि यहाँ पे भी ऐसा ही होगा, आप ऑब्जेक्ट कहीं पे भी रख लो इमेज हमेशा सेम प्रकार की बनेगी, तो इसलिए यहाँ पे भी दो ही केस बनते हैं। तो पहला केस बनता है ऑब्जेक्ट Between infinite and optical centre. Optical centre और इनफाइनाइट के बीच में ऑब्जेक्ट को आप जहाँ मन करे वहाँ रख दो। मैं यहाँ रख रहा हूँ, आप यहाँ रख के देखना, यहाँ रख के देखना, ओवरऑल ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये हमारे ऑब्जेक्ट का नाम हो गया ए बी। बस यही होगा कि थोड़ी बहुत इमेज जैसे पिछली बार भी हुआ था convex mirror में, थोड़ा बहुत आगे पीछे होगी। तो अगर एक लाइट रे पैरेलल जा रही है तो ऐसा अपीयर होगा कि वो फोकस से पास हो रही है, अदरवाइज वो फैल जाएगी। और अगला, अगर एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है तो वहीं से आगे निकल जाएगी, तो आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ पे इमेज जो है वो फॉर्म हो रही है। तो ये हमारी इमेज बन जाएगी which is A dash and B dash. तो ये हमारी इमेज फॉर्म हो जाएगी A dash and B dash. और आप देख सकते हैं क्योंकि पहली बात तो ये मिरर लेंस के फ्रंट में बनी है और डॉटेड लाइन से भी बनी है, तो इसका जो नेचर हो जाएगा वो हो जाएगा वर्चुअल एंड इरेक्ट, पहली बात। दूसरी बात, इसका जो साइज हो जाएगा वो हो जाएगा अगेन डिमिनिश्ड। और एक बात और भी देखनी है कि इसकी जो पोजीशन है वो हमारी ओ और एफ के बीच में है, यानी कि बिटवीन ओ एंड एफ। और अब मेरी बात वो कहने वाली क्या थी कि अगर आप ऑब्जेक्ट को इधर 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 भी लेके जाओ तो भी इमेज हमेशा ओ और एफ के बीच में रहेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। कुछ भी का मतलब है कुछ भी हो जाए, वो हमेशा इसके बीच में ही रहेगी और हमेशा डिमिनिश्ड ही रहेगी। एंड आखिरी केस हमारा, मतलब सेकेंड ही केस एट इनफाइनाइट, यानी जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो इनफाइनाइट पे पड़ा हुआ है। अब जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे पड़ा होता है तो हमें पता है कि जो लाइट रेज आती हैं, हमें पता है कि जो लाइट रेज आती हैं वो पैरेलल आती हैं। अब पैरेलल आने वाली लाइट रे ऐसा अपीयर होगा कि वो फोकस से पास हुई हैं, बट वो एक्चुअली में सीधा निकल जाएंगे तो फैल जाएंगे, तो अपीयर होगा कि वो फोकस से आई हैं। तो अगेन नेचर में यहाँ पे वर्चुअल, बट क्योंकि वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट आता है, ऑल दो यहाँ पे एक पॉइंट साइज इमेज बन रही है, तो वरना वर्चुअल भी बहुत था, बट ठीक है किताबी भाषा के हिसाब से वर्चुअल इरेक्ट। साइज हमारे पास पॉइंट साइज है और पोजीशन आप देख सकते हैं एट हमारे पास फोकस है। यानी कि अगर आप नोटिस करें तो सेम डायग्राम्स हमने बनाए थे फॉर convex mirror. तो बिल्कुल जैसे हमने convex mirror के लिए डायग्राम्स बनाए थे, ऐसे ही यहाँ पे हमारे कनकेव लेंस के लिए आए हैं। वो भी हमेशा छोटी इमेज और वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता था। ये भी हमेशा छोटी इमेज और वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है। तो इसी के साथ हमारे जो लेंसेज हैं वो ख़त्म होते हैं। अब अगर हम आगे बढ़ें तो हमारे पास मिरर फॉर्मूला जैसा ही एक और फॉर्मूला आने वाला है जिसको हम बोलते हैं लेंस फॉर्मूला। अच्छा, साइन कन्वेंशन सेम रहेगी, ध्यान रखिएगा। तो मैं आपको पहले ऐसा करता हूँ, साइन कन्वेंशन ही करवा देता हूँ। साइन कन्वेंशन सेम रहेगी, मतलब साइन कन्वेंशन सेम रहेगी का मतलब क्या है भाई, ये वाली जो सारी बातें हैं साइन कन्वेंशन की वो सेम रहेंगी जो अभी हमने पीछे की थी। कहाँ है ये, ये वाली साइन कन्वेंशन की सारी बातें सेम रहेंगी कि इधर वाले डिस्टेंस नेगेटिव, उधर वाले डिस्टेंस पॉजिटिव, ऊपर वाली हाइट पॉजिटिव, नीचे वाली नेगेटिव। बस जो छोटा सा बदलाव आया है वो क्या है, मिरर में इधर वाली जो इमेज थी वो रियल थी, लेकिन लेंस में इधर वाली इमेज रियल होती है। बस ये ध्यान रखना है। मिरर में इधर वाली इमेज वर्चुअल थी लेकिन इधर वाली वर्चुअल है, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, बाकी कुछ भी बदलने वाला बेसिकली नहीं है, ठीक है ना, कुछ भी और चेंज नहीं होने वाला है। चलिए तो साइन कन्वेंशन की बात करें, अगेन सेम पिछली बार की तरह यहाँ पे मैं कन्वेक्स लेंस के लिए काम कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप बात कर लेना कनकेव लेंस की, ठीक है ना, फॉर कनकेव लेंस, डन है। तो कन्वेक्स लेंस में हमारे पास u जो है वो v जो है, या पहले f कर लेते हैं, फिर हमारे पास v, फिर हमारे पास u, फिर हमारे पास, अबे u तो हो गया, क्या कर रहा है, कॉफ़ी पीनी पड़ेगी क्या, h1 और h2, ठीक है, हर बार की तरह। तो अब हमारी साइन कन्वेंशन क्या है, सब कुछ सेम है, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा इधर खड़ा करते हैं तो नेगेटिव, कन्वेक्स लेंस है, कन्वेक्स अगर लाइटर यहाँ से है तो कन्वेक्स का फोकस उधर होगा, यानी कि राइट साइड पे, तो पॉजिटिव। We की बात करें, अगर रियल इमेज बनाई है तो अलग है और वर्चुअल बनाई है तो अलग, क्योंकि मैंने आपको बता दिया यहाँ पे उल्टा होता है, रियल इमेज लेंस के राइट साइड पे बनती है तो रियल के लिए पॉजिटिव, मिरर में बच्चों उल्टा था भूलना मत, और वर्चुअल के लिए यहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा। हाइट की अगर बात करें तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, हमारा जो ऑब्जेक्ट की हाइट है वो हमेशा पॉजिटिव रहती है, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा ऊपर की तरफ खड़ा करते हैं। और अगर ऐसे ही बात करें हाइट ऑफ इमेज की, तो हमारी जो इमेज की हाइट है वो डिपेंड करता है कि अगर हमारी जो इमेज है वो बनी है इरेक्ट, अगर हमारी इमेज जो है वो बनी है इरेक्ट तो वो कैसे बनेगी, पॉजिटिव, और अगर हमारी इमेज बनी है इन्वर्टेड तो वो कैसे बनेगी, नेगेटिव, है ना भाई। इरेक्ट बनी है तो पॉजिटिव और इन्वर्टेड बनी है तो नेगेटिव, सिंपल है, बस यही तो चेंज आया है, आप जाके चेक कर लो, बाकी सारे साइन कन्वेंशन सेम है। जल्दी से कनकेव लेंस के लिए करो, एक मिनट देता हूँ, एक मिनट तो मतलब मैं क्यों नहीं, नहीं दूंगा, आप वीडियो को पॉज करो एक मिनट के लिए और जल्दी से कनकेव लेंस के लिए काम करो, नहीं तो फिर आगे बढ़ रहे हैं। ओके ठीक है, आई होप आपने करने के बाद ही वीडियो को प्ले किया होगा। तो हमारे पास u जो है, v जो है, f जो है, एच वन जो है और एच टू जो है। अब वी जो है वो तो नेगेटिव है, हमेशा ऑब्जेक्ट को तो हम इधर ही खड़ा करते हैं तो वो तो नेगेटिव ही आएगा। यू वी की अगर बात करें तो ये हमेशा कौन सी इमेज बनाता है, तो आंसर है ये हमेशा बना रहा है वर्चुअल और इरेक्ट इमेज, लेकिन क्योंकि ये लेंस है और वर्चुअल इमेज, अ, लेफ्ट साइड पे बनती है तो वो भी नेगेटिव हो जाएगा। ल-, और अगर इसकी फोकल लेंथ की बात अगर हम लोग करें तो इसकी फोकल लेंथ कैसी बन रही है, अब क्योंकि कनकेव लेंस की फोकल लेंथ जो है वो इधर है, यानी कि अगेन, अ, लेफ्ट साइड पे है, तो ये भी नेगेटिव आ जाएगा। लेकिन ये हमेशा ऑब्जेक्ट तो ऊपर ही रखते हैं, ये हमेशा इमेज जो बनाता है वो वर्चुअल और इरेक्ट है, इरेक्ट है तो हमेशा पॉजिटिव आएगा। ठीक है जी, तो ये हमारे साइन कन्वेंशन हो गए, डन है। मुझे नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत आपकी होनी चाहिए। ठीक है, अब जैसे ही हमने साइन कन्वेंशन पढ़ा, अब बारी किसकी आएगी, बिल्कुल सही कह रहे हो, मिरर फॉर्मूला की। ठीक है जी, ओ सॉरी, मतलब मिरर फॉर्मूला जैसे ही बिल्कुल सिमिलर चीज़ की, जिसका नाम क्या है, लेंस फॉर्मूला। तो आओ लेंस फॉर्मूला देखते हैं कि वो क्या है बच्चों। ठीक है जी, तो चलिए बात करेंगे अब lens formula. Again lens formula जो है मिरर फॉर्मूला जैसी सेम इसकी परिभाषा है। मिरर फॉर्मूला की डेफिनेशन क्या थी, एक ऐसा फॉर्मूला जो मिरर की फोकल लेंथ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस को आपस में रिलेट करता था। बिल्कुल यहाँ पे भी ऐसे ही, बस जो फॉर्मूला है उसमें क्या चेंज होगा। वहाँ पे अगर आपको याद हो तो फॉर्मूला था one upon focal length is equal to one upon image distance plus था वहाँ पे, यहाँ पे बस क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, ये ध्यान रखना है। यानी बाकी सब सेम है लेकिन प्लस के बजाय यहाँ पे माइनस आ जाएगा। अब वहाँ पे आप one upon object distance plus one upon image distance या one upon image distance plus one upon object distance लिख सकते थे, बट I hope ये तो कॉमन सेंस की बात है, क्योंकि यहाँ पे माइनस आ गया है तो यहाँ पे अब आपको, आप इन्हें आगे पीछे नहीं कर सकते। One upon image distance minus one upon object distance ही फॉर्मूला रहेगा। तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ये हमारे पास आ जाएगा मिरर फॉर्मूला। और जैसे कि लेंस, ओ सॉरी लेंस फॉर्मूला, और जैसे कि मिरर फॉर्मूला के ऊपर न्यूमेरिकल आएंगे बिल्कुल सेम लेंस फॉर्मूला के ऊपर भी आएंगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, बार बार एक बात बोल रहा हूँ कि जो भी फॉर्मूला होता है वो लगाने से पहले आपको जो वैल्यूज़ हैं वो साइन कन्वेंशन के साथ लगानी होती हैं। आपको क्वेश्चन में U, V, F, H one, H two ये सब चीज़ें पॉजिटिव या नॉर्मल फॉर्म में दे रखी होंगी, आपको देखना होगा कि मुझे उन्हें पॉजिटिव में लेना है या नेगेटिव में, जो कि हमने साइन कन्वेंशन में देखा। इसके बाद हमारे पास सेम आता है मैग्नीफिकेशन भी, डेफिनेशन सेम वही है। वहाँ पे मैग्नीफिकेशन की डेफिनेशन क्या थी अगर आपको याद हो तो मैग्नीफिकेशन की डेफिनेशन थी the ratio of height of image to height of object. यहाँ पे भी सेम डेफिनेशन ही है आ, कि जो मैग्नीफिकेशन है वो height of image to height of object, जिसको हम एच I by H naught से शो करते हैं। अब याद करो कि वहाँ पे जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला था वो H two by H one के अलावा और क्या था। जल्दी से याद करो और अपने मन में दोहराओ कि वहाँ पे formula H two by H one के अलावा क्या था। तो आंसर है वहाँ पे फॉर्मूला था माइनस वी बाई यू. लेकिन कमाल की बात यह है कि यहाँ पे जो फॉर्मूला है वो माइनस वी बाई यू के बजाय वी बाई यू है, यानी कि जो हमारे लेंस फॉर्मूला है उसमें से माइनस जो है वो आ गया है, है ना। हमारे लेंस फॉर्म्स की ब्राइटनेस क्यों चेंज हो रही है, हमारा जो लेंस फॉर्मूला है उसकी मैग्निफिकेशन में माइनस आ गया है, लेकिन वहीं पे हमारे जो आ, हमारा जो लेंस फॉर्मूला है सॉरी उसमें प्लस की बजाय माइनस आ गया है, लेकिन हमारी जो मैग्निफिकेशन है उसमें माइनस की बजाय प्लस हो गया है ना। तो दोनों जगह पर साइन ही चेंज हुआ है और मैग्निफिकेशन का जो H two by H one वाला फॉर्मूला है वो तो सेम है। दोबारा बोल रहा हूँ, मैग्निफिकेशन का formula minus V by U के बजाय वी बाई यू हो गया है और lens formula one upon F is equal to one upon V plus की बजाय माइनस वन अपॉन यू हो गया है। बाकी सारी बातें सेम लागू होंगी कि मैग्निफिकेशन एक से बड़ा होगा तो मैग्नीफाइड, एक से छोटा होगा तो डिमिनिश्ड, एक होगा तो सेम साइज प्लस में होगा तो हमारा इमेज इरेक्ट है, माइनस में होगा तो इन्वर्टेड है। बाकी सारी बातें जो हैं वो सेम लागू होती हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग बच्चों बात करते हैं इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक की। बाकी पीछे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला टॉपिक बच रहा है मुझे पता है, लेकिन इस चैप्टर की आखिरी टॉपिक के बारे में which is power of lens. अब अगर आपको याद हो तो पावर हमने नाइन्थ क्लास में पावर का मतलब पढ़ा हुआ है। पावर का मतलब नाइन्थ क्लास में था the rate of doing work, यानी वर्क डन अपॉन टाइम। लेकिन ये जो पावर ऑफ लेंस है वो काफ़ी अलग है, काफ़ी डिफरेंट है पावर ऑफ लेंस। इसकी दो परिभाषाएं होती हैं। पहली परिभाषा दी कैपेबिलिटी टू कन्वर्ज और डाइवर्ज light by a lens. एक लेंस कितनी लाइट को कन्वर्ज या डाइवर्ज करता है, इससे हम पावर निकालते हैं। लेकिन इससे आपके न्यूमेरिकल नहीं होंगे। तो जो न्यूमेरिकली डेफिनेशन है, और फिर हम उस परिभाषा को समझेंगे भी कि power of lens, power of lens is reciprocal of focal length of lens. ये वाली डेफिनेशन को समझना है। ये तो शायद समझ में आती है कि एक लेंस कितनी लाइट को कन्वर्ज या कितना लाइट को डाइवर्ज कर सकता है, कितना लाइट को इकट्ठा कर सकता है और कितना लाइट को फैला सकता है, इससे नापा जाता है पावर।
लेकिन इसकी जो नीचे वाली डेफिनेशन है वो कहती है कि पावर ऑफ लेंस का मतलब वन अपॉन फोकल लेंथ, यानी रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ। इसका फॉर्मूला लिखते हैं, फिर इसको समझेंगे भी कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि जो पावर ऑफ लेंस होता है, जो पावर ऑफ लेंस होता है वो लेंस का ही वन अपॉन फोकल लेंथ होता है। ऐसा क्यों कह रहे हैं? पावर को हम रिप्रेजेंट करने वाले हैं कैपिटल पी से और फोकल लेंथ को तो हम स्मॉल एफ से करते ही हैं, तो पावर का फॉर्मूला वन अपॉन एफ आ जाता है। अब इस हिसाब से अगर बात करें तो S I unit of power, power की एस आई यूनिट क्या है, फोकल लेंथ की एस आई यूनिट क्या होती है, मीटर। वैसे तो हम इसके न्यूमेरिकल्स में ज़्यादातर सेंटीमीटर लेंगे, बट सेंटीमीटर एस आई यूनिट नहीं है, एस आई यूनिट तो मीटर ही है। अब अगर वन अपॉन मीटर है तो मीटर ऊपर जाके क्या हो जाएगा, metre inverse. One upon metre है तो मीटर जो है वो ऊपर जाके क्या हो जाएगा, मीटर इनवर्स। तो हमारी पावर की एक यूनिट तो आ गई मीटर इनवर्स, लेकिन इसकी एक और यूनिट है जिसको डायोप्टर कहा जाता है बच्चों। इसकी एक और यूनिट होती है जिसको डायोप्टर और कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करते हैं, किसी के नाम पे रखी गई है। जो भी एस आई यूनिट्स का सिंबल कैपिटल होता है आप समझ जाओ वो किसी का नाम सरनेम है। तो डायोप्टर किसी के नाम पे रखी गई है, सरनेम पे रखी गई है। तो लेंस की पावर को हम मीटर इनवर्स में भी नाप सकते हैं, बट ज़्यादातर नापेंगे नहीं, हम हमेशा पावर ऑफ लेंस को डायोप्टर में ही नापेंगे। तो जैसे कि आपने, आप में से कुछ बच्चों जो ये वीडियो देख रहे हैं उनको चश्मा लगा होगा, तो चश्मे की पावर जैसे किसी की माइनस टू होगी, माइनस वन पॉइंट फाइव होगी, माइनस जीरो पॉइंट फाइव होगी, तो वो डायोप्टर ही है, वो डायोप्टर ही है, वो कैपिटल डी ही है, है ना, कैपिटल डी। कभी आपने अगर डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन ली हो, आपकी आई चेकअप हुआ हो, तो उसमें उन्होंने जो पावर ऑफ लेंस रिकमेंडेड लिखा होगा उसके साथ ब्रैकेट में जो यूनिट लगाई होगी वो माइनस टू या माइनस जीरो पॉइंट फाइव के आगे डी लगाई होगी। पावर हम पढ़ाएंगे ह्यूमन आई में कि मैं माइनस ही क्यों बोल रहा हूँ, आपकी पावर माइनस ही क्यों होगी वो हम देखेंगे, क्योंकि जनरली आपकी उम्र में सबको एक बीमारी होती है, आंखों की जो होती है वो मायोपिया होती है, हाइपरमेट्रोपिया नहीं पढ़ेंगे ह्यूमन आई में, जिसमें हमें कनकेव लेंस पहनना होता है। और इसी से ही हमारा ये भी टॉपिक आता है कि पहली बात तो अगर पावर नेगेटिव है तो इसका मतलब क्या है, अगर पावर नेगेटिव है तो इसका मतलब है फोकल लेंथ नेगेटिव है, और अगर फोकल लेंथ नेगेटिव है तो इसका मतलब है कि कनकेव लेंस है, क्योंकि कनकेव लेंस की फोकल लेंथ नेगेटिव होती है। वहीं पे अगर पावर जो है वो पॉजिटिव है, पावर जो है वो पॉजिटिव है तो फोकल लेंथ जो है वो भी पॉजिटिव होगी, और इसका मतलब है कि वो कन्वेक्स लेंस है, ठीक है ना, वो कन्वेक्स लेंस है। तो ये भी ध्यान रखना है कि ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं एक नंबर में, एमसीक्यू भी आ सकता है, असर्शन रीजन। पावर आपको प्लस वन डायोप्टर दे रखी है, प्लस वन पॉइंट फाइव डायोप्टर दे रखी है, तो वो लेंस कौन सा है, तो वो कन्वेक्स हो जाएगा ना, ऐसे ऐसे करके। बाकी न्यूमेरिकल करेंगे तो समझेंगे भी, ठीक है। एक और टॉपिक होता है वो है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज। हमारे सिलेबस में तो नहीं है, बट अगर हम बहुत सारे लेंसेज को कॉन्टैक्ट में रख दें, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, तो इसको मैं शॉर्ट में नोट के पॉइंट से लिखवा देता हूँ। फिर ये परिभाषा समझते हैं कि पावर जो है वो वन अपॉन फोकल लेंथ हुआ कैसे।
बट अगर मैं यहाँ पे आपको एक नोट का पॉइंट दूं कि मान लो मैंने कुछ लेंसेज को कंबाइन कर दिया, ये मेरे पास एक कन्वेक्स लेंस है, ये मेरे पास एक दूसरा कन्वेक्स लेंस है, ये मेरे पास एक तीसरा कन, एक लेंस है लेकिन ये कनकेव है, और मेरे पास यहाँ पे एक चौथा लेंस है जो कि कन्वेक्स है, है ना। इन सबको मैंने कांटेक्ट में रखा हुआ है। अब सबकी अलग अलग पावर है, इसकी पावर है P1, इसकी पावर है P2, इसकी पावर है P3, इसकी पावर है P4, किसी की पॉजिटिव किसी की नेगेटिव, लेकिन कुछ तो पावर होगी। तो जब हम किसी को बहुत सारे लेंसेज को कंबाइन करते हैं, कांटेक्ट में लेके आते हैं, तो जो टोटल पावर होती है, यानी जो टोटल पावर होती है जिसको मैं P टोटल कह देता हूँ, वो सब पावर के सम के बराबर होता है, वो सब पावर के सम के बराबर होता है। ये फॉर्मूला आपको अगर यहाँ पे चार लेंस हैं तो चारों की पावर, पाँच हैं तो पाँच, दो हैं तो दो, सबकी पावर अगर आप ऐड कर दो तो इससे हमें टोटल पावर ऑफ लेंस जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर मेरे पास दो कन्वेक्स लेंस हैं, एक कन्वेक्स लेंस ये है, एक कन्वेक्स लेंस ये है, अगर मैं इन दोनों कन्वेक्स लेंस को एक दूसरे के साथ जोड़ दूंगा तो जो पावर ऑफ लेंस है वो बढ़ जाएगा, यानी कि जो लेज़र है वो अब लाइट को ज़्यादा कन्वर्ज करने लग जाएगी। एक लेंस है तो दो लेंस अगर लगाऊंगा और दोनों कन्वेक्स होंगे तो पावर ऐड हो जाएगी और ज़्यादा लाइट को कन्वर्ज करेगी। लेकिन अगर कन्वेक्स के सामने कनकेव लगा दूंगा तो एक की पावर प्लस में होगी, एक की पावर माइनस में होगी, तो कैंसिल होकर पावर कम हो जाएगी। अभी मेरे पास हाथ में एक पतला कन्वेक्स लेंस है जिसकी पावर काफ़ी कम है और उशांक सर के पास एक मोटा कन्वेक्स लेंस है जिसकी पावर काफ़ी ज़्यादा है। हमने अपने अपने हेल्थ के हिसाब से लेंस पकड़ लिए हैं, ठीक है। मतलब अब तो मैं भी मोटा, मोटा हो चुका हूँ बच्चों, लेकिन मेरे पास ये काफ़ी थिन कन्वेक्स लेंस है जिसकी पावर बहुत कम है। तो मैं इसमें से लेज़र लाइट पास कराऊंगा और उशांक सर क्या करेंगे, धीरे धीरे दूसरे लेंस को इसके कांटेक्ट में लेके आएंगे, जिससे कि आपको दिखेगा कि जब पावर, जब लेंसेज कांटेक्ट में आते हैं तो पावर जो है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे मैंने अभी देखो आप लाइट कुछ जो है वो कन्वर्ज हो रही है, लेकिन अगर उशांक सर लेंस को लेके आएंगे तो लाइट ज़्यादा कन्वर्ज होने लग गई। अब सर हटाएंगे तो देखो लाइट कम कन्वर्ज हो रही है, सर वापस से लगाएंगे तो लाइट ज़्यादा कन्वर्ज हो रही है, सर हटाएंगे कम हो रही है, ज़्यादा करेंगे तो बढ़ रही है। इसका मतलब क्या है कि पावर जो है वो ऐड हो जाती है जब भी आ, हम कांटेक्ट में लेंसेज को लेके आते हैं। इसके ऊपर कोई न्यूमेरिकल आपको आ, नहीं मिलेंगे एनसीईआरटी में, क्योंकि हमारे सिलेबस का हिस्सा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग नहीं है। बट सवाल ये उठता है अब कि ये जो पावर ऑफ लेंस है ये वन अपॉन फोकल लेंथ हुआ कैसे, यानी power of lens one upon focal length कैसे हो गया, है ना। आओ ज़रा इसको समझते हैं। हमने ऊपर लिखा है कि जितना ज़्यादा कन्वर्ज और जितना ज़्यादा डाइवर्ज करेगा वो उतनी पावर ज़्यादा होगी। तो मैं यहाँ पे दो डायग्राम की मदद से आपको समझाता हूँ। ये मेरे पास एक कन्वेक्स लेंस है
अच्छा, ये मैं आपको अभी लेज़र से दिखाने भी वाला हूँ कि अगर मैं दो लेंस, एक लेंस से लाइट तो हम देख ही चुके हैं कैसे बेंड होती है, दो से देखेंगे तो ज़्यादा बेंड होगी या कम, तो ऑब्वियस सी बात है लाइट ज़्यादा बेंड होने लग जाएगी क्योंकि पावर जो है वो कंबाइन हो जाएगी, वो तो अभी हम देख ही रहे हैं। बट अगर ये मेरे पास एक लेंस है, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास एक और लेंस है, कंपैरिजन के लिए इसको नीचे रख देते हैं, ये दो लेंस हैं। अब इनमें से मैंने दोनों के अंदर पैरेलल लाइट को पास कराया, इसमें भी पैरेलल लाइट मारी और इसमें भी पैरेलल लाइट मारी। तो जब तीनों, दोनों लेंसेज में हमने पैरेलल लाइट रे को पास कराया तो हमने क्या देखा कि दोनों लेंस में से इस वाले लेंस में लाइट यहाँ जाके मिली, ठीक है, ओके, क्योंकि कन्वेक्स है तो कन्वर्ज करेगा, और इस वाले में लाइट यहाँ जाके मिलती है। अब आपको मुझे एक सिंपल से क्वेश्चन का जवाब देना है कि कौन से वाले लेंस की जो पावर है वो ज़्यादा है। आपको टाइम स्टैम्प के साथ ए और बी, टाइम स्टैम्प देख लो क्या हो रहा है, टाइम स्टैम्प के हिसाब से आपको आंसर देना है कि इनमें से कौन से वाले लेंस की पावर आपके हिसाब से ज़्यादा है, ठीक है ना। ये ए लेंस है, ये बी लेंस है। तो I hope आपने आंसर जो है लिखा होगा कमेंट सेक्शन पे, लेंस बी की पावर जो है वो ज़्यादा है। हमने यहाँ पे किस हिसाब से बोला कि लेंस बी की पावर ज़्यादा है, क्योंकि बी वाला लाइट को ज़्यादा कन्वर्ज कर रहा है, जल्दी कन्वर्ज कर रहा है। जहाँ पे ए वाले लेंस ने बहुत लेट लाइट को कन्वर्ज किया लेंस के बाद, वहीं पे बी ने बहुत जल्दी कन्वर्ज कर दिया, इसलिए बी की पावर ज़्यादा है। आप मोटाई पे मत जाना, मटेरियल भी अलग हो सकता है, कन्वर्जिंग पावर मटेरियल और चौड़ाई मोटाई सब पे डिपेंड करती है, तो मोटाई पे नहीं जाते हुए हमने पैरेलल बीम को मारा, तो इस वाले ने पैरेलल बीम को बहुत पहले कन्वर्ज कर दिया, वहीं पे इसने पैरेलल बीम को थोड़ा लेट कन्वर्ज किया। लेकिन अगर आप नोटिस करें तो इसकी जो फोकल लेंथ है, लाल रंग से मार्क करता हूँ, इसकी जो फोकल लेंथ है वो ये है जो कि काफ़ी बड़ी है, लेकिन वहीं पे इसकी जो फोकल लेंथ है वो ये है, यानी छोटी है। अब इसका मतलब ये भी हुआ जिसकी फोकल लेंथ छोटी होगी मतलब वो लाइट को जल्दी कन्वर्ज करेगा, और जिसकी फोकल लेंथ छोटी होगी उसकी पावर ज़्यादा हो जाएगी। इसका मतलब ये फॉर्मूला ठीक है कि पावर और फोकल लेंथ एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, रेसिप्रोकल है। जिसकी फोकल लेंथ कम होगी उसकी पावर जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। समझ गए? तो यहाँ पे अगर मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अलावा बात करूँ तो हमारा जो चैप्टर है वो ख़त्म हो जाता है। इससे पहले हम कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज को भी देख लेते हैं कि जब हम दो लेंसेज को एक दूसरे के साथ कंबाइन करते हैं तो कैसे हमारी जो पावर है वो ऐड ऑन होती है। आओ एक बार ये देख ले पहले। ठीक है जी, I hope आपने ये देखा कि कैसे लेंसेज को कंबाइन करने में पावर बढ़ जाती है।
अब हमारा इस चैप्टर का आखिरी topic which is refractive index. अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मैंने थोड़ा सा एंड के लिए छोड़ दिया था, ऐसा कोई रीज़न नहीं था, टॉपिक बहुत प्यारा है इसलिए इसको थोड़ा एंड तक छोड़ दिया था, बस और कोई कारण नहीं है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो क्या चीज़ है, है ना। पहली बात तो हमने जो लॉ ऑफ Refraction में स्नेल्स लॉ पढ़ा था, जिसने बोला कि जो sine i by sine r का जो रेशो है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। पहली बात तो इसी कांस्टेंट को हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। पहली बात तो यही जो रेशो है, इसी रेशो को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहा जाता है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, इसकी ऊपर वाली परिभाषा भी मत पढ़ना। एक्चुअली में अगर मैं ऐसा बोलूं कि लाइट रे मेरे पास ये एक वन मीडियम है और ये टू मीडियम है, कोई भी एक रेयरर है, कोई भी एक डेंसर है, और लाइट रे अगर जाती है from one medium to another तो हमने पढ़ा है कि वो बेंड हो जाती है। अब वो टूवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हो या away from the normal bend हो, इट डिपेंड्स कि वो रेयरर से डेंसर जा रही है या डेंसर से रेयरर, ठीक है। तो ये यहाँ पे अगर मैं sine i by sine r का ये जो रेशो निकाल रहा हूँ, और हमने पढ़ा ये रेशो कांस्टेंट रहता है, बस इसी रेशो को हम लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। यही कांस्टेंट रेशो क्या कहलाया जाता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम एन से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो ये sine i by sine r का जो रेशो है ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहलाया जाता है। लेकिन क्या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कभी भी किसी एक मीडियम का होता है या ये हमेशा किसी दो मीडियम का होता है? तो ऑब्वियस सी बात है हमेशा ये दो मीडियम का होता है। जैसे यहाँ पे ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका है, तो आंसर है इसको ऐसे लिखते हैं, जहां पे लाइट जा रही होती है ये उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है विद रिस्पेक्ट टू जहां से लाइट आई है। यानी कि इसको मैं लिखूंगा refractive index of second medium with respect to first medium. मैं इसे कैसे लिखूंगा, मैं इसको लिखूंगा refractive index of second medium with respect to first medium. मैं इसको ऐसे लिखूंगा, यानी कि sine i by sine r को मैं refractive index of second medium with respect to refractive index of first medium लिखूंगा। पहली बात तो ये समझनी है। अब मान लेते हैं लाइट जो है वो एयर से वाटर में जा रही है, पहले तो ये समझो, तो रिफ्रैक्टिव कहाँ जा रही है, वाटर में, तो refractive index of water upon में एयर आएगा पहली बात तो, बिकॉज मैंने आपको क्या बोला, जिस मीडियम में लाइट जाती है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो निकाला जाता है। तो यहाँ पे आ गया refractive index of water upon में एयर, और इसका फॉर्मूला हमारे पास sine i by sine r तो होगा ही। अच्छा, ये सारे फॉर्मूले स्पीड ऑफ लाइट के टर्म्स में भी निकाले जाएंगे, इसलिए हम इसके आगे आगे अभी जगह छोड़ रहे हैं, बट पहले इसको समझते हैं। अब मान लो लाइट रे वाटर से ग्लास में जा रही है, तो कहाँ जा रही है भाई, ग्लास में। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का अपॉन में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का निकाला जाएगा, ध्यान रखना, जिसका वही formula sine i by sine r होगा।
अब ये बात भी आपको जाननी होगी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर या फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वैक्यूम, जिसको मैंने कहा था कि हम इस चैप्टर में एक ही बात मानेंगे, ये अप्रॉक्सीमेटली वन ही होता है। इसकी एक्चुअल वैल्यू, एयर की एक्चुअल वैल्यू 1.0003 होती है, जिसको आप, आप समझ सकते हो कि लगभग लगभग आप वन ही मान सकते हो। अब क्योंकि एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन ही होता है, तो ध्यान रखें क्योंकि एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन ही होता है तो मैं इसको सिर्फ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर भी कह सकता हूँ, लेकिन इसको नहीं कह सकता क्योंकि यहाँ पे एयर नहीं है। क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर का वन ही होता है, तो इसलिए अगर मैंने कहीं पे लिखा हुआ है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर, तो आप समझ जाना कि वो विद रिस्पेक्ट टू एयर ही लिखा हुआ है। कहीं पे लिखा हुआ है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ डायमंड, तो आप समझ जाना कि वो एयर के रिस्पेक्ट में ही है, बिकॉज कभी भी किसी एक मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं हो सकता, इतनी आपको अकल लगानी है। तो अगर कहीं पे लिखा हुआ है refractive index of glass with respect to water, तो आप समझ जाओ लाइट रे वाटर से ग्लास में जा रही है। बट अगर कहीं पे लिखा हुआ है सिर्फ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लिसरीन, तो आपको समझना होगा कि लाइट रे एयर से ग्लिसरीन में जा रही है या वैक्यूम से ग्लिसरीन में जा रही है। ठीक है, अब जैसे कि मान लो कहीं पे लिखा हुआ है, सिर्फ लिखा हुआ है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ डायमंड, है ना, तो आपको समझ जाना होगा कि इसका मतलब यह है कि जो लाइट रे वो एयर से डायमंड में जा रही है, यानी कि ये refractive index of diamond with respect to air ही है, है ना, और इसका formula sine I by sine R तो होगा ही होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, इतना तो आप समझ गए होंगे कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक यूनिटलेस क्वांटिटी होती है। क्यों? क्योंकि ऊपर भी साइन आई है, नीचे भी साइन आर है, मतलब दोनों ही क्वांटिटी यूनिटलेस है, तो अल्टीमेटली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की कोई यूनिट नहीं होती है। बट हम ट्वेल्थ में एक फॉर्मूला डिराइव करेंगे, refractive index sine I by sine R के बराबर तो है ही है, लेकिन ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक और चीज के बराबर भी होता है, और वो है स्पीड ऑफ लाइट के रेशियो के। But speed of light refractive index के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। इसका मतलब है अगर मैंने यहाँ पे refractive index of second upon में फर्स्ट लिखा हुआ है, तो ये speed of light first upon में स्पीड ऑफ लाइट सेकंड होगा, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और स्पीड ऑफ लाइट आपस में इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही अगर ये refractive index of water upon में एयर लिखा हुआ है, तो ये speed of light in air upon में speed of light in water होगा, speed of light in air upon में speed of light in water होगा, उल्टा होगा। बिल्कुल जैसे यहाँ पे आपने refractive index of glass upon में वाटर लिखा है, तो ये speed of light in water upon में ग्लास होगा। इतना आपको समझना है, ये उल्टा चलेगा, ठीक है ना। अब जैसे यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ डायमंड है, जिसका मतलब है डायमंड अपॉन में एयर, तो ये क्या होगा, speed of light in air upon में speed of light in diamond, क्योंकि उल्टा होगा। यानी कि जो स्पीड ऑफ लाइट है और इसके ऊपर बोर्ड के एग्जाम में 90% चांसेस हैं कि एक सवाल बनेगा, चाहे वो न्यूमेरिकल हो चाहे वो थ्योरी हो, है ना। ती-, जैसे एक बहुत कॉमन सवाल है कि तीन चार लोगों के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन होते हैं और आपको बताना होता है कि किसमें स्पीड ज़्यादा है किसमें स्पीड कम है। तो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना कम होगा स्पीड उस मीडियम में उतनी ज़्यादा होगी। जैसे डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2.42 होता है। अगर मैं आपको फैक्ट्स बताऊं तो डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वो 2.4, और ये गलत वैल्यू नहीं है, एग्जैक्ट वैल्यू ही है। वहीं पे वाटर का अगर मैं आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बता दूं तो 1.2 या 1.33 के आसपास होता है, 1.2 या 1.33 मान लो। और वहीं पे ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैसे तो अलग-अलग होता है, 1.4 भी होता है, 1.3 के आसपास वाले ग्लासेस भी हैं, बट अभी के लिए एवरेजली हम 1.5 मान लेते हैं, ठीक है। अब ये तीन हमारे पास मटेरियल है, तो इसमें स्पीड ऑफ लाइट सबसे ज़्यादा किस में होगी? चलो कमेंट सेक्शन में बताओ, इसमें स्पीड ऑफ लाइट सबसे ज़्यादा किसमें होगी? हाँ जी, तो आंसर जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम होगा उसमें स्पीड सबसे ज़्यादा होगी, यानी कि वाटर में। उसके बाद स्पीड किसमें सबसे ज़्यादा होगी? ग्लास में। और सबसे कम स्पीड किसमें होगी? डायमंड में, क्योंकि उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो सबसे ज़्यादा है। बात समझ में आई? अब अगेन हमारी एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन कई किताबों में लिखा होता है, तो मैं आपको जो एनसीईआरटी में नहीं है वो मैं बता तो रहा हूँ, आप चाहो तो कहीं लिख भी सकते हो कि हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को दो पार्ट्स में भी डिवाइड कर रखा है, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। आप चाहो तो कहीं ये लिख सकते हो। अगर लाइट रे एयर या वैक्यूम से, जो कि एक ही बात है, किसी भी मीडियम में जाती है और हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालते हैं, जैसे कि यहाँ निकाला, तो इसको हम एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कहते हैं, भी कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे भी निकाला, यहाँ पे भी एयर से आ रही है, तो ऐसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को एब्सोल्यूट कहते हैं। बट अगर एक लाइट रे किसी एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में जा रही है और वहाँ पे कोई भी एयर नहीं है, या कोई भी मीडियम में से एयर नहीं है, किसी लेट से इस वाले केस में वाटर से ग्लास में गई, तो ऐसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। तो refractive index with respect to air is called absolute refractive index and refractive index of any material with respect to any other medium is called relative refractive index, ठीक है। अब सवाल ये उठता है बच्चों कि पहली बात तो मुबारक हो, हमारा ये वन शॉट खत्म होता है, लेकिन उससे इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये जो वन शॉट है ये वेस्ट हो जाएगा अगर आपने इसको ढंग से पढ़ा नहीं और बिना पढ़े हमारे आगे वाले सेशन लिए। मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ, आप अभी आपको भले लग रहा हो कि मैंने कोई क्वेश्चन नहीं कराया, न्यूमेरिकल नहीं कराया, क्योंकि वन शॉट बहुत बड़ा हो जाएगा फिर। और अभी मैं यहाँ पे कंसेप्ट सिखाने आया हूँ। इसी के अगले लेक्चर में, यानी यहाँ पे टेंथ का जो भी अगला लेक्चर जाएगा, चाहे वो लाइव हो, मंडे को, आज वेनसडे है जब ये लेक्चर डल रहा है, आपने इसे कब देखा ये पता नहीं मुझे, तो मंडे को, कमिंग मंडे को हम लोग एक लेक्चर लेंगे लाइव जाके, जहाँ पे हम लाइट चैप्टर के ही क्वेश्चन कराएंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि तब तक आई होप आपने ये वन शॉट, क्योंकि अगर आप एंड तक पहुंचे हो तो यानी कि आप ये वन शॉट देख चुके हो, तो मंडे, तो अगर कोई आ, बहुत लेट देख रहा है ये वन शॉट तो मंडे को लाइव ले लिया होगा, आप जाके चेक कर लेना, बड़ा कन्फ्यूजन वाला हो रहा है। बट द पॉइंट इज़ कि हम इस वाले चैनल पे बहुत सारे सेशन लाइव लाएंगे या हो सकता है लेके आ चुके हों, जहाँ पे हम लोग लाइट के क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं। तो आई होप आपको ये वन शॉट विद एक्सपेरिमेंट्स काफ़ी अच्छा लगा हो। आप अपने फीडबैक ज़रूर कमेंट सेक्शन पे छोड़ के जाइएगा कि इसमें हम आपको क्या सबसे अच्छा लगा और क्या इसने आपकी हेल्प की किसी भी तरीके से कि नहीं। और बाकी हम इसके ऊपर जब सवाल करेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एंड ऑल के ऊपर तो चीज़ें आपको और ज़्यादा समझ में आने लग जाएंगी। मिरर फार्मूला, लेंस फार्मूला, इनके ऊपर जब और सवाल बनाएंगे तो आपको चीज़ें और समझ में आएंगी। बाकी जो ओसवाल गुरुकुल की बुक्स हैं उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन वगैरह हर जगह पे मिल जाएगा, तो जाके आप बुक्स भी चेक कर सकते हैं। और ऐसे वन शॉट और आते रहेंगे, चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you so much, thank you.